सपने बेचे जा रहे हैं कि पढ़ना कैसे है, पढ़ा कोई नहीं रहा है, पढ़ना आप ही को ही है। कई बार मुझसे लोग पूछते हैं तुम पढ़ाते कैसे हो? मैं कहा पढ़ाता नहीं हूँ, बातें करता हूँ, लोगों को बातें पसंद आती हैं।
अस्सी परसेंट लोग तो अपने माता पिता के लिए ही M B S C doctor वाली चीज बन रहे हैं।
ये गार्जियन इस बात को समझें कि एक टाइम तक ही आप हाथ पकड़ सकते हैं। बहुत से लोगों को पच्चीस तीस साल की उम्र तक ये नहीं पता होता कि क्या करना है। मैं जिन दोस्तों के साथ रह के पढ़ा लिखा, उनकी प्राथमिकताओं में गवर्नमेंट जॉब था। सराउंडिंग का लाइफ में बहुत फर्क पड़ता है। हम गोल्ड मेडलिस्ट हैं, टॉपर हैं, तो आईएएस तो ये निकाल देंगे। टॉपर को ना एक ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है। जो दोस्त मेरे साथ में उस समय किसी प्लेसमेंट में बैठे थे और मैं नहीं बैठा था, उन्होंने इस बात का स्टेटस मैसेज लगाया कि देखो अवस्थी प्लेसमेंट में नहीं बैठा था लेकिन प्लेसमेंट देने आया है।
हम्म। हम्म। देने आया है। कोटा फैक्ट्री।
कोटा फैक्ट्री रियल में है और वो मेंटेन करते हैं सर। वहाँ बच्चों को बिल्कुल मुर्गी फॉर्म की तरह रखा जाता है। भाई टीचर जब पढ़ा नहीं पाता है ना तो क्राउड वर्क करता है। आज कंटेंट नहीं है गुरुजी के पास तो गुरुजी क्या करेंगे? हाँ बेटे मजा आ रहा है, दो लोगों को उस बात में मजा आ रहा है।
हाँ।
फिर गुरुजी <laughs> गुरुजी क्लास आधा घंटा उसमें निकाल दी है। और दुर्भाग्य ये है कि हमारे समाज में भ्रष्टाचार को बहुत प्रमोट किया जाता है। पहले तो कुछ भी नहीं था इनके पास, जब से आबकारी में लगे हैं ना, ट्रक की ट्रक आ रहे हैं।
हाँ।
अरे भाई साहब, मैं बोल रहा हूं कि लोग आके कई बार तो ये पूछते हैं कि मशीन कहाँ रखी है।
चार आदमी रखे नोट गिनने के लिए।
समाज किस नजरिए से देख रहा है। मेरी पूरी मेहनत को उन्होंने मेरी नौकरी से नाप दिया।
नमस्कार, राम राम भाई सारियानु। आज आपका स्वागत है हमारे लेटेस्ट पॉडकास्ट पे और आज हमारे साथ है मिस्टर अंकित अवस्थी। यह है यूट्यूब की जानी मानी हस्ती, जहां पे इनके लाखों नहीं करोड़ों फैंस हैं। यूट्यूब पे चाहे मुद्दा आपका देश की पॉलिटिक्स का हो या विदेश की पॉलिटिक्स का, बात चाहे इकोनॉमी की हो, स्टॉक मार्केट की, चाहे व्यापारी की हो या स्टूडेंट की, हर मुद्दे पे सटीकता से राय रखते हैं, वो भी फैक्ट के साथ, वो भी एक आम आदमी के लिए। इनके यूट्यूब पे एक नहीं, दो नहीं, चार चैनल्स हैं जिसपे इन्होंने 50 से ज़्यादा video अपलोड की है और 75 घंटे से भी ज़्यादा का भी कंटेंट इन्होंने आपके सामने रखा है। तो अगर आपको लग रहा है कि अरे ये तो बहुत ज़बरदस्त वाले यूट्यूबर हैं, तो उनको यूट्यूबर समझने की सिर्फ गलती मत कर देना कि यूट्यूबर के अलावा ये यूपीएससी से रिलेटेड और गवर्नमेंट एग्जाम से रिलेटेड बहुत सारे कोर्सेज भी इन्होंने बना रखे हैं और लाखों से ज़्यादा स्टूडेंट को इन्होंने पढ़ाने में और सिलेक्शन में मदद की है। और ये अब तक का मेरे चैनल का सबसे स्पेशल पॉडकास्ट लिए है क्योंकि अंकित अवस्थी जी का अपना पहला पॉडकास्ट है। तो आज आपको उनके बारे में बहुत सारी ऐसी बातें पता चलेगी जो आपने सिर्फ इधर उधर से कहीं सुनी होगी। आज हम उस पर पूरी बात करेंगे, इनके बचपन के बारे में, गांव के बारे में, इनके यूट्यूब चैनल के बारे में, उसकी जर्नी के बारे में, और साथ में जो अलग-अलग मुद्दे हैं, चाहे वो मोदी जी का हो या मेलोनी जी का हो या अंबानी जी का हो या अडानी जी का हो, चाहे गठबंधन की बात हो या नीट की, सभी बातों में डीप में डिस्कशन करेंगे। तो स्वागत करते हैं अंकित अवस्थी जी का।
Thank you so much sir. इतना ज़बरदस्त इंट्रो देख करके मैं खुद हैरान था, लेकिन कुछ चीज़ें मैं और आपको ऐड कर देता हूँ इस चीज़ में। पहली चीज़ तो यही सर कि मैं 50 नहीं, मैं 150 video अपलोड करता हूँ पर पर मंथ।
ये इन्होंने गलत काउंटिंग की है, ये इन्होंने गलत काउंटिंग की है, कौन है ये?
ये मेरा एक चैनल काउंट किया आपने, मेरे चैनल चार गिनाए लेकिन video नहीं गिनाए, तो इनको ऐड करवाइए।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ,
महीने के अंदर हम लोग 150 video बनाते हैं और साथ में ये प्रयास करते हैं कि video तथ्यपरक हो और ऐसा प्रयास हो कि किसी भी सुनने वाले को पहली बार में ये लग जाए कि अगर मैं इस विषय को नहीं जानता था और इसका video देख लिया तो अब यहाँ से आगे मुझे कभी और किसी को सुनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यानी कि प्रयास शून्य से शिखर तक का एक सेशन में रहता है।
क्या बात।
हर बार यही सोचकर video बनाया जाता है कि अगर कोई भी पहली बार देख रहा होगा ना तो इसका आखिरी video होना चाहिए।
हम्म, 360 डिग्री एंगल होना चाहिए, क्या था, क्या है, क्या हो सकता है।
हाँ। हम्म।
ग्रेट। हमारे एक महान लीडर अमित शाह जी कहते हैं क्रोनोलॉजी को समझिए, तो क्रोनोलॉजी में चलेंगे।
हाँ। चलते हैं।
तो शुरुआत से शुरू करते हैं।
हाँ।
तो शुरुआत करते हैं आपके बचपन से, गांव से, कि भाई साहब आप कब, आ, क्या गांव था, कब पैदा हुए, मम्मी पापा, सब बारे में बताइए।
हाँ। हाँ। हाँ, ठीक है। अ, जैसा अपन अपन बैठ करके थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि इस बात का बहुत फ़र्क पड़ता है कि आप किस तरह की सराउंडिंग में रहते हैं, किस तरह के लोगों से मिलते हैं और वही थॉट प्रोसेस आप जो हैं उसको बनाने में बहुत मैटर करती है। मैंने आपको ये भी बताया कि सरकारी नौकरी का क्रेज़ मुझे कैसे आया था, अपने ऑडियंस को भी हम ये वाली किस्सा सुनाएंगे और इस बात को ऐसे भी ऐड करेंगे कि इसीलिए सर्कल बदलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अगर आपको वाकई में ग्रो करना है, है ना।
हंड्रेड परसेंट।
तो इसका थीम तो ये है। अब मैं आपको मेरे बचपन से लेके आता हूँ। मेरे पिताजी तृतीय श्रेणी शिक्षक थे, एक गांव के अंदर उनकी नौकरी थी, हम लोग उन्हीं के साथ रहा करते थे। और मैं इस लाइन को इस तरह से कहूँ कि मैं उस गांव से जब टेंथ करके निकला तब जाके उस गांव में इलेक्ट्रिसिटी आई थी। तो मैं लालटेन से पढ़ा हुआ, सरकारी विद्यालय में पढ़ा हुआ विद्यार्थी हूँ।
अच्छा, गांव कौन सा था सर आपका?
अलवर जिले में था।
अलवर जिले।
हाँ, अलवर जिले में, अलवर जिले से लगभग 50 किलोमीटर दूर लक्ष्मणगढ़ के अंदर, लक्ष्मणगढ़ में एक जटवाड़ा करके गांव था, पिताजी की पोस्टिंग थी, वहाँ पे पढ़ा था, जो मेरे नेटिव गांव से 20 किलोमीटर दूर था, लेकिन पिताजी ने हमेशा अपने साथ रखा। तो उस तरीके से एकदम पिताजी अपने साथ ही एज ए टीचर मुझे साथ रखते गए कि बच्चे को मैं पढ़ाने के ऊपर थोड़ा ध्यान दूंगा। तो इस तरह से बेसिक अध्ययन शुरू हुआ। पिताजी ने टीचिंग को बहुत मान्यता दी, इसलिए कम उम्र में ज़्यादा पढ़ने का मौका मिला। माताजी भी पढ़ी लिखी थी, तो उन्होंने घर में इतना पढ़ाया कि मैं बहुत कम उम्र में बहुत कुछ पढ़ता चला गया। तो मगर मैं ये कहूँ कि शायद साढ़े पंद्रह साल की एज में और भी शायद साढ़े चौदह पंद्रह साल की एज में मैंने ट्वेल्थ पास कर ली थी। तो इसके पीछे का कारण ये था कि सरकारी स्कूलों में थे, पिताजी की वीटो पावर चलती थी कि बेटा देखो सौ तक पहाड़ जानता है तो इसको अगली क्लास में डाल दो।
हम्म, हम्म,
तो उस तरीके से हम एडवांटेज लेकर आगे बढ़ते चले गए। तो दूसरा मैं अपनी एजुकेशन पे एक लाइन ऐड करता हूँ और वो ये है कि from class first till last, यानी कि एम टेक करने तक और इवन सरकारी नौकरी की ट्रेनिंग लेने तक मैंने सरकारी संस्थानों में ही पढ़ाई की है।
हम्म।
तो ये मेरे लिए एक अपने आप में उन बच्चों के लिए मैसेज है, उन ऑडियंस के लिए मैसेज है जो ये मानते हैं कि बिना कोचिंग कुछ नहीं हो सकता, बिना प्राइवेट स्कूल कुछ नहीं हो सकता।
तो मैं ये मानता हूँ कि सरकारी स्कूल में अगर गाइडेंस सही मिल रही है ना, तो मैं एक प्रोडक्ट हूँ। अगर मैं कुछ कुछ ठीक कर रहा हूँ लाइफ में, तो पूरा सरकार का क्रेडिट है इसमें, ठीक है। मैं ये भी ऐड करता हूँ कि मैं तो स्कॉलरशिप लेके पढ़ा हूँ, मतलब सरकारी स्कॉलरशिप मिली है मुझे और मैं उससे पढ़ा हुआ हूँ, ठीक है।
हम्म।
अब तीसरा पॉइंट भी एजुकेशन में ऐड कर देता हूँ और वो ये है कि एनवायरनमेंट जिस तरह का होता है, बच्चा उस तरह से ग्रूम करता है।
हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा कि मेरी गवर्नमेंट एजुकेशन थी इसलिए मैंने अच्छा किया, मैं और अच्छा कर सकता था जब मैं दुनिया को और अच्छे से देखता हूँ। फॉर एन एग्जाम्पल, मैं जिन दोस्तों के साथ रह के पढ़ा लिखा, उनकी प्राथमिकताओं में गवर्नमेंट जॉब था, उनकी प्राथमिकताओं में अपने शहर का बड़ा बनना था।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर मेरा ये तालाब बदल गया होता, मैं आज इस विषय को जब दुनिया घूमता हूँ तब महसूस करता हूँ, दुनिया के कुछ देश जाके देखता हूँ, जैसे हाल ही में परिवार के साथ दुबई गया तो वहाँ जाकर गरीबी का एहसास हुआ कि यार अमीरी इतनी भी होती है क्या, लोग गोल्ड गोल्ड खाते भी हैं क्या, मतलब यहाँ तो सुना था गोल्ड पहनते हैं। तो वो वाली जो फीलिंग वहाँ जाके जुड़ी, इसका मतलब ये था सराउंडिंग का लाइफ में बहुत फर्क पड़ता है। तो आप जहाँ पैदा हुए हैं उस पर आपका कंट्रोल नहीं हो सकता, लेकिन आप जिएंगे कहाँ इस पर आपका बहुत कंट्रोल है। तो अपनी क्लास सेलेक्ट करते समय कि आप किन लोगों के बीच उठेंगे बैठेंगे, वहां बड़ा कॉन्शियस रहना चाहिए सर।
तो सर ये आपने बात बताई स्कूलिंग की, आपकी पूरी स्कूलिंग कॉलेज वो सब हुई। कॉलेज में आपने क्या क्या किया, एजुकेशन क्या है आपकी?
हाँ।
मतलब ट्वेल्थ के बाद मतलब साइंस स्टूडेंट थे, कॉमर्स स्टूडेंट थे?
हाँ। हाँ, बीइंग ए साइंस स्टूडेंट मैंने बीएससी किया।
ओके।
उसकी भी कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है सर। अ, मेरे पास बायोलॉजी था ट्वेल्थ तक, और बायोलॉजी के साथ में फोर्टीन एंड हाफ में मैंने ट्वेल्थ कर लिया।
हम्म।
तो बायोलॉजी के साथ क्राइटेरिया ये है कि आपको मेडिकल एग्जाम देना है तो शायद सेवनटीन का होना आवश्यक होता है, कुछ इस तरह का आज भी ये क्राइटेरिया है। तो पिताजी ने कहा कि अगर तुझे एम, मतलब एमबीबीएस करना है तो एक काम कर, ग्रेजुएशन में एडमिशन ले ले, ग्रेजुएशन होती जाएगी एटलीस्ट, और कुछ नहीं हुआ तो तेरे पास बीएससी की डिग्री तो होगी। मैंने कहा चलो ठीक है ये कर लेते हैं।
हम्म।
तो बीएससी में एडमिशन ले लिया। बीएससी में एडमिशन लिया तो बीएससी करते करते जब मैं साढ़े सत्रह साल का हुआ, जब मैं पीएमटी के लिए एलिजिबल हुआ, तब तक मैं बीएससी में टॉप कर चुका था। टॉप कर चुका था तब एक लालच और आया, और वो ये था, पिताजी चूंकि टीचर थे तो इन चीज़ों का ध्यान रखते थे कि यार एक काम कर, मैथ भी पढ़ ही ले साथ साथ।
हम्म।
तो वो साथ साथ मैथ का स्टडी भी साथ साथ चलना शुरू हो चुका था। पढ़ते पढ़ते अब साढ़े सत्रह साल की एज में बीएससी हो चुकी। अब मैं एमबीबीएस में एडमिशन लेकर के अपने अगले पाँच साल निकालूं या फिर दो साल बाद किसी आईआईटी में एंट्री कर लूं। किसी समझदार ने मुझे रास्ता दिखाया। मैंने आपसे कहा ना सर्कल मैटर करती है, तो किसी समझदार ने रास्ता दिखाया कि दो साल बाद एमएससी के आप गेट का एग्जाम दे करके आईआईटी जा सकते हो।
सर्कल मैटर करता है।
तो मुझे ये और अच्छा लगा। आईआईटी में एमटेक करने जा सकते हो, ये रास्ता दिखा। मैंने कहा यार ये तो और अच्छा हो गया, बीटेक के चार साल बचेंगे, आईआईटी का ठप्पा लग जाएगा तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। ये सोच करके सर मैंने फिर बीएससी तो टॉप किया ही था, तो एमएससी भी टॉप किया, उसमें गोल्ड मेडल मिला और गेट का एग्जाम साथ में ही दिया, तो ऑल इंडिया रैंक 41 आई और मैं आईआईटी कानपुर से एमटेक करने चला गया। तो at the age of अब साल जोड़ देना सर। <laughs> साढ़े सत्रह, साढ़े उन्नीस, साढ़े उन्नीस, हाँ इक्कीस साल की एज में मैं एम टेक कर चुका था। दो मास्टर्स की डिग्री मेरी पूरी हो चुकी थी और ये अपने आप में मैं अपने आप को मानता हूँ कि बड़ा हाँ रिकॉर्ड तो मैं नहीं जानता, मतलब हाँ।
रिकॉर्ड हुआ इंडिया में मुश्किल ही ऐसे लोग होंगे। मतलब ऐसे कुछ देखो ऐसे कुछ ही लोग होंगे, ये तो नहीं कह सकते, रेयर है।
मतलब देश हमारा प्रतिभाओं से भरा हुआ है। मैं मानता हूँ कि हाँ, मैं अपॉर्चुनिस्ट था, परिवार में सराउंडिंग अच्छी थी तो फ़ायदा इस चीज़ का मिला।
हाँ हाँ।
और इसीलिए मैं बहुत बार कुछ लोग जो आरक्षण को लेकर डिबेट करते हैं ना, तो उनसे मैं एक ही लाइन बोलता हूँ कि यार देख, मेरा परिवार ऐसा था कि वो पढ़ाने को लेके बहुत कॉन्शियस था और यही मेरा एडवांटेज है ना, वो बाकी एडवांटेज से बहुत ऊपर है।
हम्म, हम्म।
उन्हें महत्व पता था कि एजुकेशन क्या है और हमारी इस देश की बहुत बड़ी चैलेंज जो है ना, वो यही है कि बहुत से लोगों को पच्चीस तीस साल की उम्र तक ये नहीं पता होता कि क्या करना है। और वहीं आज जब मैं अपनी बेटी को देखता हूं और डे वन से जब उसको ये बताता चल रहा हूं कि देख इस चीज़ को ढंग से पढ़ना काम आएगी, तो मैं ये समझता हूं कि पेरेंटिंग और कितनी खास हो सकती है। तो it is all about surrounding sir.
वो जब आप कहते जैसे वो मतलब आपकी कहानी में वो लाइन दिखती है, कहते ना कि माँ बाप ही प्रथम शिक्षक होते हैं, वो जैसा गाइड करेंगे वैसे पहुंचेंगे, और आपके पिताजी का गाइडेंस रहा, इस वजह से आपने ये इतना जो अचीवमेंट था वो चीज़ आपने करी।
हाँ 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 बिल्कुल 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 सर, बिल्कुल बिल्कुल।
और सलाहकार के ही सब कुछ गेम में पूरा वो अगेन मुझे बहुत बहुत बातें याद आ रही है आपसे बात कर करके कि वो सलाहकार में ना कि कृष्ण सलाहकार थे तो पांडव जीत गए, उधर सलाहकार शकुनी थे, तो आपके सलाहकार अगर ठीक है तो आपको बहुत कुछ इम्प्रूवमेंट हो जाएगा।
हम्म हम्म। हाँ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली। वो महाभारत का जिस सीन का आप जिक्र कर रहे हो ना, उसमें बहुत अच्छा एक मैसेज भी था कि जब दुर्योधन और अर्जुन दोनों भगवान श्री कृष्ण के पास पहुंचे कि मुझे क्या चाहिए, एक तरफ सेना है और एक तरफ भगवान श्री कृष्ण है, तो वाइज पर्सन ने विजडम चुनी, अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण चुने कि भगवान सलाह दे देना, मारने को तो मैं सुई से भी मार दूंगा।
हम्म। बाकी मैं देख लूंगा। हाँ।
तो समझदारी है, मैंने मतलब अपना थीम आज का होना ही चाहिए कि मतलब आदमी को सिलेक्शन जिनके साथ उठना बैठना है ना, इस पर ही सारा दिमाग लगाना चाहिए और बहुत फर्क दिखता है सर इसका।
तो जिनके साथ बैठोगे वही तो चीज आपके दिमाग में इनवाइब होगी।
मैं इसी में ऐड करता हूँ। हुआ ये कि जब मैं आईआईटी पहुंचा तो आईआईटी पहुंचने के बाद मुझे ये समझ में आने लगा कि मैं एजुकेशन में तो ठीक हूँ, लेकिन आगे क्या करना है इसको लेके क्लैरिटी ऑफ थॉट नहीं थी।
हम्म।
आईआईटी जब पहुंचा तो वहां जाकर के एक अलग ही प्लेसमेंट की दौड़ शुरू हो जाती है, तो सब लोग फर्स्ट ईयर के बाद से ही प्लेसमेंट की तैयारी में लग गए। तो मुझे इस बात को लेकर बड़ा कंफ्यूजन रहता था कि मैं कंपनी में जॉब कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। अच्छा, मुझे सिटिंग में प्रॉब्लम है, मतलब फिजिकल प्रॉब्लम नहीं है, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है। मैं बैठ नहीं सकता, मतलब कि अगर आप मुझे ऐसे बिठा के छोड़ दोगे मैं कर ही नहीं सकता, मैं पढ़ता भी खड़े होके हूँ।
हम्म।
तो मैंने कहा यार कि मुझे अगर किसी ने नाइन टू फाइव की जॉब में बिठा दिया ना तो ये मेरे लिए बनेगा नहीं बॉस। इसके पीछे एक बड़ा कारण भी हो सकता है, अपन बैठते हैं ना तो पेट बीच में आता है, अपन ने तकिए से छुपा रखा है, है ना।
हाँ, हाँ, हाँ।
<laughs> तो ये ये
ये आइडिया अच्छा लगा मुझे।
तो ये कुर्सी वाली जॉब में बड़ी दिक्कत थी और मैं हमेशा फोर बाई फोर था।
हाँ।
तो मुझे हमेशा वो बैठने वाले जॉब से इरिटेशन ही थी कि नहीं।
हम्म।
और यही कारण है कि मैं कभी सेडान कार नहीं लेता।
हम्म।
मतलब मेरे पास हर कार ऐसी है और इसके पीछे का रीजन हाँ, मैं मैं ये समझ गया था, मैंने कहा मोटे लोगों के लिए बनी है एसयूवी।
मतलब एसयूवी का बूम आने से पहले अपन ने उसकी तरफ चले गए थे।
मतलब ये लोग कहते हैं कि स्पोर्ट्स का शौक है, नहीं भाई पेट अड़ता है। <laughs> सेडान में फंस जाता है, उठते समय लगता है आदमी गड्ढे से निकल रहा है। <laughs> तो मैं कहा, ये अपन से नहीं हो पाएगा, इसलिए एसयूवी का प्रेफरेंस है। तो मैं बता रहा हूँ आपको साइकोलॉजिकल अपब्रिंगिंग कैसे हुई।
हाँ, हाँ।
तो while in pursuing MTech IIT Kanpur, तो फिर थॉट ये आने लगा कि यार अपन से करेंगे क्या। तो बातें करने में आप ही की तरह था मैं भी, और लोगों को बातें करने में उलझाता था कि आओ गप्पे मारेंगे। गप्पे मारते मारते हॉस्टल्स के हॉस्टल की नेतागिरी में एंट्री कर गए, हॉस्टल के सेक्रेटरी बन गए, दो चार हॉस्टल्स में जानकारी हो गई। तो शाम के समय ऐसा होता था कि टाइम निकला, उसके बाद चाय पार्टी के नाम पर रात दो दो बजे तक बीस बीस लोगों की महफिल अलग अलग हॉस्टल्स में बिठाते थे। आठ से दस तक हॉल सेवन में बैठेंगे, दस से बारह हॉल फोर में बैठेंगे, इस तरह से हॉस्टल्स में पंचायत लगती थी।
तो सर आपने तो पढ़ाई कर ली थी आईआईटी में, बाकी को नहीं करने दे रहे थे।
हाँ। नहीं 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 सर, वहाँ पढ़ाई करके ही पहुँचते हैं। मतलब उस इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है आईआईटी में जाने का, और मैं ये कहता हूँ कि जितने भी बच्चे इस समय ग्रेजुएशन की जाने की तैयारी कर रहे हैं ना, जी जान लगा करके इंडिया के जो टॉप इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ जाने का प्रयास करिए। वहाँ सर अलग ही ज़िंदगी है। मैं ये मतलब कहना चाहूँगा, मुझे दो ही साल का मौका मिला, लेकिन उसके बाद भी मैं कई साल तक जाता रहा, क्योंकि वो सर्कल मुझे मिस करती रही। मुझे लगा कि नहीं, मैंने कुछ पाया था। वहाँ के लोगों में एक सबसे बड़ा जो भाव है ना, वो इस बात का है कि अब सक्सेसफुल तो हम हो चुके, तो फेलियर का डर नहीं है सर।
हम्म।
तो बातें बड़ी अच्छी होती हैं। आज आप और मैं अच्छी बात इसलिए कर रहे हैं, ना तो आपको डर है ना मुझे डर है, लेकिन मैं यहीं बैठा करके किसी ऐसे आदमी से जो कंपटीशन में है और ये बातें करने लगूं कि यार सुनना जिंदगी के ये तजुर्बे हैं, तो कहेंगे महाराज ये बता एग्जाम कैसे निकलेगा, है ना।
सही बात। हाँ।
तो प्राथमिकताएं बदल जाती हैं। वहां सभी लोग सक्सेसफुल पहुंचे हैं।
अच्छा, वो प्राथमिकता वाला आपसे सवाल पूछेगा तो मुझे ऐसी बात कर जो मेरे एग्जाम में काम आए।
हाँ।
तूने कर ऐसी बात कर दी, अरे अब वो चाणक्य ने ऐसा बोला, वो चाणक्य वाला मत बता, तू तो बता वो उस चैप्टर में वो वाला आदमी क्या बोला।
हाँ। वो क्या बोला है ना। तो आईआईटी में जो पंचायती होती थी ना, वो पढ़ने ना देने की नहीं थी, वो ऑलरेडी सब सक्सेसफुल थे। मैं 41 पे था तो रैंक 1 भी मेरे साथ बैठ के गप्पे मारता था।
हम्म, हम्म, हम्म।
ही is much confident कि उसको पता था कि आगे कैसे पढ़ना है। लेकिन सही मायने में यहीं से मुझे एक पॉजिटिविटी आने लगी कि मैं शायद ऑरेटरी स्किल में कुछ कर सकता हूँ। लेकिन फिर वही बात कि मुझे ये एक्सपोजर नहीं था कि मैं ऑरेटर बन के कर क्या सकता हूँ। धीरे धीरे लोगों से मिलना जुलना जारी रहा। आखिरी दिन आया एमटेक में थीसिस डिफेंस होने का। थीसिस डिफेंड करनी थी तो जनरली ऐसा होता है कि एमटेक की थीसिस में तीन चार लोग आपकी लैब से होते हैं, दो चार दोस्त आ जाते हैं समोसा खाने के लिए। तो इस तरह से आठ दस लोग आपका थीसिस डिफेंस देखने पहुंचते हैं कि हाँ भाई आप कुछ बताओगे, एग्जामिनर आएगा, आपका खुद का गाइड होगा, दो फैकल्टी और होंगे, और वो आपको देखेंगे कि हाँ आपने रिसर्च किया तो ठीक से किया है या नहीं किया है। कोई बात नहीं सर, मेरा थीसिस डिफेंस था तो उसमें 120 बच्चों का कमरा था, वो पूरा फुल था। हम बाद में पहुंचे, लोग पहले बैठे हुए थे।
तो गाइड देख करके पूछे कि अपन ने थीसिस इसी रूम में रखी थी डिफेंस? मैंने कहा हाँ सर। बोले ये? मैंने कहा समोसे वाले हैं। मैंने कहा ये केवल समोसा खाने के लिए दोस्त आए हुए हैं। बोले ठीक है। अब जो एग्जामिनर आया था उसमें और मेरे गाइड में अंदर से बेचारों में ये आने लग गया कि गलती से हमने कुछ गलत पूछ लिया, पीछे हुटिंग ना हो जाए। कॉलेज का सा माहौल बन गया।
अरे नेताजी हैं, उनके कार्यकर्ता हैं पीछे, वो छोड़ेंगे थोड़ी यार।
हाँ, वो कार्यकर्ता टाइप से लोग हैं। हाँ, गलत आंसर भी दे रहा हूँ तो तालियाँ बज रही हैं। मतलब वहाँ पर थीसिस का डिफेंस चल रहा है, मैं आंसर दे रहा हूँ कि गाइड पूछ रहा है कि बताओ भाई इसका ये कैसे किया, मैंने कहा ये ऐसे किया, इतनी देर में तालियाँ। तो फिर मेरा गाइड पलट के कह रहा है गलत आंसर था। तो ये गलत आंसर था।
हाँ।
बोले सर सॉरी सॉरी सॉरी। अंततोगत्वा मेरी थीसिस जैसे तैसे करके डिफेंड हो गई। बाहर निकाल करके सब स्टूडेंट्स को गाइड ने और एग्जामिनर ने मुझे रोका और कहा कि बेटा तू तेरे जीवन में कुछ भी करना, कुछ भी करना, पर तू रिसर्च मत करना। मैं कहा सर ये आशीर्वाद क्यों? बोले गुण ही नहीं है तेरे अंदर रिसर्च के। रिसर्चर तालियों पे काम करता है क्या कि ताली बजेगी तो जवाब दूँगा, ताली बजेगी तो ये काम होगा।
ताली वो ऐसा होता है जिस जवाब पे ज़्यादा ताली है वो वाले जवाब देना है, सही गलत से मतलब नहीं है।
हाँ हाँ। अब सर सोचो, नेतागिरी करते करते ये थॉट तो डेवलप हो गई थी कि नाइन टू फाइव की नौकरी नहीं करनी है, रिसर्च गाइड ने मना कर दी है, अब करेंगे क्या? हम हो गए बेरोजगार। प्लेसमेंट के लिए कंपनियाँ आई, कंपनियों में बैठना नहीं, एक एटीट्यूड ना ना बैठे नहीं, एटीट्यूड आ गया ना कि तो 95 लेके जाएँगी, और वो एटीट्यूड प्लेसमेंट में नहीं बैठा रहा है, और दोस्त चढ़ा करके चाय पी रहे हैं, यार अवस्थी तू है हमारा हीरो, और सब जगह इंट्रो ऐसे दिया जाए कि आदमी बने तो ऐसा, प्लेसमेंट में ही नहीं बैठ रहा, और वो किसी ने शाबाशी दे दी सर, जबकि फटी पीछे से पड़ी है सर।
अच्छा, आप बैठे ही नहीं थे। हाँ। शाबाशी। हम्म,
मतलब हालत ये है कि नौकरी के बिना घर गए तो घर वाले कहेंगे हाँ हाँ हाँ, हालत हालत खराब है कि घर जाएँगे तो घर वाले तो नौकरी पूछेंगे, अब करें क्या, करें क्या?
सर नेताजी तालियों पे चल रहे हैं ना, तालियाँ मिल रही, देखो ऐसा प्लेसमेंट में नहीं बैठा, अच्छा दो दिन और बैठ जाते हैं।
तो फिर किसी ने जमा दिया कि यार तुम आईएएस बन जाओ यार। हमने कहा गुरु ये बहुत सही सलाह है, आईएएस बनेंगे। ठीक है सर। आईएएस बनने के लिए लोग जब भी पूछते कि क्या करोगे, हमने कहा आईएएस बनेंगे।
हम्म।
आईएएस बनेंगे तो बोले कैसे बनोगे? हमने कहा सुनो यार, हम गोल्ड मेडलिस्ट हैं, टॉपर हैं, तो आईएएस तो ये निकाल देंगे। अच्छा उस समय था क्या कि यूपीएससी प्रीलिम्स में सब्जेक्ट आया करता था।
हम्म।
अभी जैसे यूपीएससी का प्रीलिम्स है, जीएस है प्लस सीसेट है, पहले एक सब्जेक्ट आता था, सब्जेक्ट आता था और साथ में फिर जीएस का एक पेपर और होता था। वो लोग हवा में उड़ा के कर देते थे, अपने सब्जेक्ट से प्री क्वालिफाई करते थे लोग, और मेंस में दो ऑप्शनल आते थे। मैं इतना श्योर था कि प्री तो जिस दिन लिखेंगे निकाल देंगे, और इंडिया टॉपर हैं।
उसी दिन
ओवर कॉन्फिडेंस था सर, कॉन्फिडेंस गलत चीज होती है, ये ओवर कॉन्फिडेंस था। हमने बकायदा बहुत अच्छे से फेयरवेल करके डिग्री पूरी की, दिल्ली पहुँचे एक मित्र के पास कि यार सुनो आईएएस बनने आए, इज्जत हमें आईएएस वाली चाहिए। <laughs> तो, तो, तो उसने कहा कि आओ साहब, कलेक्टर साहब बैठो।
बैठो सर।
बोले कलेक्टर साहब क्या पढ़ोगे? हमने कहा सुनो यार केमिस्ट्री तैयार है, बाकी सब चीज़ें बताओ। बोले नहीं यार केमिस्ट्री से रिलेटेड एक जानकारी तुम तक पहुंची कि नहीं? हमने कहा क्या? बोले नोटिफिकेशन ये है कि इस बार ऑप्शनल हट गया है प्रीलिम्स में से। <laughs> हमने कहा यार गुरु ये मत बताओ। बोले हुआ यही है सर।
काम की चीज़ बताओ तुम तो यार देखो।
हाँ, बोले तुम जिस चीज को सोच के आए थे ना कि सब्जेक्ट आएगा प्री में, वो हट गया है। अब सब्जेक्ट प्री से हट गया, होश फाकते हो गए। हमने कहा वहां प्लेसमेंट में नहीं बैठे, यहाँ पे आईएएस नहीं बने, अब घर किस मुंह से जाएं। अच्छा एक चीज जो यहाँ पर हुई, मैं मजाक के साथ साथ एक सीरियस पॉइंट यहाँ पर रेज करना चाहूंगा।
हाँ, हाँ।
टॉपर को ना एक ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं बहुत बड़ा टॉपर था, लेकिन सक्सेसफुल आदमी में उसका अपना सक्सेस एक डर बन के बैठ जाता है।
हम्म।
चाहे छोटा सा ही सक्सेस हो, अगर किसी के अंडे की ठेली भी चल रही है ना, गोलगप्पे भी बेच रहा है ना, और उसको लग रहा है कि रोज लाइन लग रही है, एक दिन लाइन कम होगी ना तो उसकी लाइन कम होने पर उसके हालत खराब होने लगती है। ये फैक्ट है, ये सबसे बड़ा डर है हर सक्सेसफुल आदमी का। चाहे आप किसी भी, अभी रिसेंटली हनी सिंह ने बताया कि उसको कोई बीमारी हो गई थी, वो उससे बाहर निकल के आया। ये है ही सर, जिसने सफलता के सोपान चखे हैं ना, और उसको बीच में हल्का सा भी झटका आता है, वो नहीं झेल पाता है।
वो नहीं झेल पाता है।
आशिकी टू करके एक फिल्म बनी थी जिसमें एक सिंगर को दिखाया था, ये बहुत जर्नलाइज्ड वो है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो अंदर का डर इतना हावी हो गया कि यार अगर मैं एक अटेम्प्ट भी प्री दिया और प्री नहीं निकला, क्योंकि अब तक कॉन्फिडेंस सब्जेक्ट पे था, अब जो आएगा वो एकदम नया आएगा, पढ़ाई नहीं। घर वालों से पूछा, हमने कहा कि हमको रुक के पढ़ना पड़ेगा यहाँ पे। उन्होंने कहा सुनो पैसा नहीं है हमारे पास, सरकारी में पढ़ाएं तुम्हें इतना ही पैसा था पढ़ा दिए, अब अपने आ जाओ, खुद कमाओ, कमा के चले जाना, तब जाके तैयारी करना। हमने कहा यार एक साल की फीस दे दोगे अगर आप हमें, तो अब होते हैं ना रिश्तेदार भी अपने, तो एक तो अंदर का डर कि यार फेल हो गए तो क्या होगा, साथ में रिश्तेदारों का ताना, आईआईटी गए थे बेरोजगार लौट आए, ये ये ताना भी बहुत बड़ा ताना। अब ऐसे में हमारे परिवार में कुछ दिग्गज काफ़ी बड़ी ऊंचाइयों पर रहे, उनसे सलाह ले ली घर वालों ने, तो उनने ताना और मार दिया कि यूपीएससी तो चार चार साल में नहीं निकलता है, तो ये तो बेरोजगार ही रह जाएगा। हो गया सोने पे सुहागा। माता जी का फोन आया कि सुनो बेटा, बहन की शादी भी करनी है और तुम्हारे से उम्मीद थी कि पैसा कमाओगे, अब तुम ही हमसे मांगोगे तो क्या करेंगे। हमने कहा इशारा समझ गए माते, आते हैं कमाने <laughs> जो आ गया माते, तो अब करें क्या गुरुजी, तो यहाँ पे बड़ी दिक्कत।
जो आज्ञा माते कमा के आते।
तो हमने कहा यार क्या कर सकते हैं, दो चार दोस्तों से सलाह मशविरा किया। अच्छा कॉलेज के जो दोस्त होते हैं ना वो ट्रू फ्रेंड्स होते हैं सर, क्योंकि वो आपको उस स्थिति में जानते हैं कि ये क्या रिएक्ट करता है, किस तरह रिएक्ट करता है। उनको ये नहीं पता होता ना फ्यूचर आपका क्या है, सब बराबर पेज पे हो, कहाँ कौन जाएगा किसी को नहीं पता है। तो वो आपको सलाह हमेशा आपके पुराने से देते हैं, आपके आज से नहीं देते हैं, है ना, पास्ट से देते हैं। उन्होंने कहा यार आदमी तो तुम बहुत अच्छे हो, बातें भी बढ़िया कर लेते हो, बातें करने के जहाँ पैसे मिलते हैं वहाँ जाओ यार।
हमने कहा ये कौन देगा? बोले यार टीचिंग में जाओ गुरु यार। हमने कहा टीचिंग हमसे नहीं हो पाएगी, हमसे मतलब अब पिताजी की तरह स्कूल में जाके हम टीचर नहीं बनेंगे। बोले बोले नहीं कोचिंग में जाओ। तो हमने कहा कोचिंग कहाँ जाए? बोले कोचिंग का गढ़ कोटा है।
हम्म।
अच्छा इंटरेस्टिंग फैक्ट ये कि हम अपनी पूरी प्रिपरेशन में कभी कोटा गए ही नहीं। कोइंसिडेंशियली ना मेडिकल का फॉर्म भरा ना जेई का फॉर्म भरा, एक ही फॉर्म भरा, उससे सेलेक्ट होकर आईआईटी पहुंच गए।
हम्म।
कोटा के दर्शन ही नहीं किए कभी। तो हमने कहा फिर जाएं वहीं? बोले हाँ वहां जाओ। तो सर हम कोटा पहुंचे। कोटा पहुंचे तो बंसल का नाम था बहुत ज़बरदस्त सर, बंसल सर हुआ करते थे, the legend Bansal sir, मतलब मानना पड़ेगा सर। तो कोटा को कोटा बनाने वाले, मतलब उनका नाम जब भी लिया जाए तो मतलब आगे सम्मान मिलना जरूरी है।
कोटा को कोटा बनाने वाले बंसल जी हैं।
पहुंचे सर तो अंदर डर था ज़बरदस्त कि यार यहाँ पढ़ाने के लिए कहेंगे कैसे कि हम पढ़ाना चाहते हैं, ये तो यही कहेंगे कि तुमको प्लेसमेंट नहीं मिला, बेरोजगार हो। अब इनको स्टोरी कौन सुनाए कि हमारे साथ बेरोजगारी एटीट्यूड में आ गई, नेतागिरी कर रहे थे, <laughs> नेतागिरी चली नहीं, उधर आईएएस ने मार दिया।
बोले वो तो नेतागिरी का नेतागिरी का फल है बेरोजगारी और ये ऐच्छिक बेरोजगारी है।
हाँ हाँ हाँ, बेरोजगार <laughs> बेरोजगारी है। हमने कहा अब क्या करें, फिर भी सर जैसे तैसे करके पहुंचे। वहां पर इंटरव्यू रखा गया हमारा। बोले किस में करोगे? तो हमने कहा कि सर सब्जेक्ट ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है हमारा, हमको टीचिंग इसी में पसंद है, मतलब पढ़ा हमने यही है। तो बोले जाओ ऑर्गेनिक के टीचर के सामने डेमो दो। तो ऑर्गेनिक के एचओडी के सामने हमें भेज दिया। अब सर हम एमएससी किए थे, वहाँ से दो साल पहले एमटेक में भूल गए, कुछ और पढ़े थे। वहाँ टीचर ने जैसे हमसे सवाल पूछा कि बताओ भाई, मतलब एचओडी ने हमसे डेमो लिया, तो हम कुछ और ही जवाब दे रहे हैं, उसने हमें फेल कर दिया। हम फेल होके बेइज्जत होके बाहर आ गए। हमने कहा अब किसी को ये भी नहीं बता पाएंगे कि बंसल में भी फेल हो गए। फिर एक बाहर किस्मत से काउंसलर मिल गई, उनने कहा सर कैसे घूम रहे हैं आप? हमने कहा हम वो देने आए थे डेमो अपना।
हम्म।
बोले दे दिए क्या? हमने कहा हाँ दिए हैं, लेकिन अभी रिजल्ट के इंतज़ार में है। अंदर से पता पता था कि फेल हो गए हैं, पर हमने कहा ठीक है, क्या पता किस्मत बदल जाए। बोले सर इधर भी डेमो चल रहे हैं, आप इसमें भी चले जाइए। वहाँ घूमे सर तो वहाँ एक टीचर मिले, उनने कहा कि आ, क्या करने आए हो? हमने कहा सर पढ़ाने आए हैं। अच्छा दिखने में हम ठीक थे, अब थोड़ा ज़्यादा मोटे हो गए, तब थोड़ा प्रेजेंटेबल टाइप से थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
बोले बोर्ड पे खड़े हो जाओ। हम खड़े हो गए। पढ़ाई क्या की हो? हमने कहा ये पढ़े। बोर्ड पे हाथ यूं रखो, हमने रख लिया। बोले देखो हमें नहीं पता है कि तुमको आता है कि नहीं, टीचर जमोगे गुरु तुम। <laughs> हमने कहा गुरु जी बस यही चाहिए।
बस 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 तुम यही चाहिए था।
<laughs> तो हमने कहा गुरु जी बस यही चाहिए, आप बस कैमरे का एंगल लगा लो कि हम ठीक लग रहे हैं ना।
हाँ।
बोला एकदम ठीक लग रहे हो।
और अब सर जिंदगी कैमरे वाले एंगल पे ही चल रही है।
वो एंगल पे ही चल रही है सर।
वहां कैमरे में वहां से सिलेक्शन हुआ था, अब तक चल रहा है गेम।
अरे सर मैं आज भी उनको नियमित रूप से जब जब मुझे कोई अप्रिशिएट करता है कि तुम बढ़िया टीचर हो, बाई चांस कर देता है, तो धन्यवाद उनको भी प्रेषित करता हूँ कि सर एंगल आप ही का था।
हम्म। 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 हाँ, वो आपने कहा एंगल कैमरे पे अच्छे लगोगे, मैं कैमरे पे ही चल रहा हूँ सर।
तो उनने हाँ। <laughs>
सर अभी आपका क्या देखते हुए मेरे को एक कहानी याद आई, एकदम मेरे लाइफ की डिट्टो सेम चीज है, इसलिए डिट्टो।
हम्म, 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 हम्म,
तो मैं वहाँ पे जैसे बॉम्बे जब मैं गया था मैनेजमेंट कंसल्टिंग के लिए, तो वहाँ इंटरव्यूज चल रहे थे बहुत सारे। तो मैं कहीं से वो गया कैसे था वो एक अलग कहानी है, पर आप मान लो मैं पहुँच गया वहाँ पे और एक कमरे में गया, वहाँ मेरा इंटरव्यू हुआ।
हम्म।
मैं राजस्थान के व्यक्ति हैं, हिंदी मीडियम में पढ़े हैं ज़िंदगी भर, वहाँ इंग्लिश में इंटरव्यू होता है तो टूटी फूटी इंग्लिश में अपन दे रहे थे। तो वहाँ अंदर गए, दस मिनट में ही रिजेक्ट हुआ के वापस आ गए।
हम्म।
उधर एच आर राउंड मेरा बहुत अच्छा गया, उधर पहले राउंड से वापस आ गया तो एच आर बोली कैसे वापस आ गए?
हम्म हम्म।
मैंने कहा यार मेरा थोड़ा सा शायद हुआ नहीं, ऐसे ही हो गया। तो उसने कहा कि यार ये जो व्यक्ति है ना जिसने तुम्हें रिजेक्ट किया है, ये बदनाम है, इसका थोड़ा बायस है, ये हिंदी वालों को लेता नहीं है, एक ये बॉयज़ को बहुत कम सेलेक्ट करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
<laughs> ये ये मैं, मैं हमारे बदनाम है हमारे इंटरनली।
हम्म हम्म हम्म।
तो यार अब तो यहाँ से रिजेक्ट होके आया है तो हो सकता है बायस का शिकार हो, तो चुपचाप किसी को बताए बगैर उस कमरे में और चले जा, तो वहां से भी रिजेक्ट होके आ गया तो बाहर ही भाग जाइए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर वहां से रिजेक्ट होके नहीं आया ना, फिर तेरे में दम था तो, तो शिकार हुआ बायस का।
सेम हुआ है फिर।
फिर मैं उसमें गया तो वो आदमी थोड़ा अच्छा था, बढ़िया था।
हाँ।
मैंने हिंदी में बात करी, उसने हिंदी में करी, खुल के सवाल पूछा।
हाँ।
हिंदी में आने के बाद तो फिर अपन अपन है, तो हिंदी में इंटरव्यू कर लिया तो अपन पास हो गए।
हाँ। हाँ।
फिर उसने कहा सिलेक्टेड। तो वो एचआर अगर मुझे उस कमरे से निकल के दूसरे कमरे में नहीं भेजती ना, तो जिंदगी वो नहीं होती।
Birds of same feather flocks together शायद हम इसी वजह से साथ टेबल पे भी बैठे हुए हैं।
हाँ, क्योंकि अगेन देखो सर, वो नहीं होता तो आप टीचर नहीं होते, और वो नहीं होता तो मैनेजमेंट कंसल्टिंग नहीं होती, कंसल्टिंग नहीं होती तो फिर कुछ नहीं होता, फिर मैं सी होता।
हाँ, हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल जी।
<laughs> तो वो जो भी है ना, वो उस इंटरव्यू की कहानी है, आपने बताई तो याद आई मुझे।
तो हाँ, इसमें ना फिर बड़ा इंटरेस्टिंग वाकया ये हुआ कि वो जो टीचर थे सेलेक्ट करने वाले वो इनऑर्गेनिक के थे।
हम्म।
उन्होंने कहा कि तुम इनऑर्गेनिक के टीचर सेलेक्ट हो गए। हमने कहा गुरुजी ये बिल्कुल नहीं आती है। बोले मैंने लिख दिया इनऑर्गेनिक, जाओ अब सेलेक्ट हो। हम बंसल सर के पास पहुंचे, उन्होंने कहा दिखाओ किस में सेलेक्ट होके आए हो। हमने कहा सर इनऑर्गेनिक में। तुम्हारी डिग्री तो ऑर्गेनिक में है। यार ये मास्टर लोग भी कम समझदार होते हैं, ये इन काहे लगा दिया इसमें, काटो सर। हमने कहा काटो सर, इसमें गलत लगा दिया इन्होंने। <laughs> तो इनऑर्गेनिक में से इन कटा, हम ऑर्गेनिक में आ गए। ऑर्गेनिक वाले जिसने हमको रिजेक्ट किया था, हम उसके पास वापस गए, हम उनसे सेलेक्ट हो गए। अब तरीका जो रहा है वो बाद में बताएंगे।
वो तरीका बाद में बताएंगे।
फिर सर भगवान ने हाथ ठीक से पकड़ा और बंसल में जो काम लोग दस-दस साल में करते हैं वो हमने एक-एक दो-दो साल में कर लिया। लोगों का प्यार मिला, बातें लोगों को, मैं कई बार मुझसे लोग पूछते हैं तुम पढ़ाते कैसे हो? मैं कहा पढ़ाता नहीं हूँ, बातें करता हूँ। लोगों को बातें पसंद आती हैं और बातों में सब्जेक्ट होता है तो लोग उसमें से निकाल लेते हैं। तो यही मेरे सेशंस में भी होता है।
हम्म।
मैं सेशंस करते समय लोगों से एक ही लाइन बोलता हूँ कि भाई मैं बता रहा हूँ, कंटेंट छान लेना है इसमें से, क्योंकि कंटेंट आ गया इसमें, ग्लैंड होके आ चुका है। मैं कहानी सुना, हाँ छानना तुमको पड़ेगा।
छानना तुमको पड़ेगा बस।
तो वो चीज़ बहुत पसंद आई बाय गॉड ग्रेस, और बहुत ही कम समय में मैंने उपलब्धियों के वो सोपान छुए जो कोचिंग फील्ड में काफ़ी अच्छे अच्छे माने जाते हैं। मतलब सीनियर फैकल्टी होना, एचओडी होना, ये जो पद कहे जाते हैं, काफ़ी अच्छी सैलरी होना, 7 डिजिट्स में टैक्स पे करना, घर के अंदर गाड़ी बंगला सब होना। इस बीच में शादी भी हो गई और सब कुछ जब हो गया, सब तरह से निवृत्त हो गया, तो बचपन का प्यार तो लोगों ने समझाया था कि आईएएस बनना है, तो हमने कहा यार सपना तो देखे थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
ऐसे में ही एक वाकया घटा कि पिताजी हमें एक बार अपने साथ गाँव ले गए।
सर इसमें बस मैं आपको एक पॉज दे रहा हूँ हल्का सा, क्योंकि आपने बातों बातों में एक बड़ी बात कह दी।
हम्म हम्म हम्म
उस समय कोटा में, कोटा के भगवान बंसल जी, जो कुछ है कोटा आज की डेट में उनके पीछे सबसे बढ़िया इंस्टीट्यूशन, उसमें सबसे बढ़िया पोस्ट एचओडी, वहां पे आप चार साल में पहुंच गए।
हम्म ट्रू ट्रू हम्म हम्म।
अब इतनी बड़ी इन्फॉर्मेशन इतनी कैजुअली निकाल दी, तो मैं ऑडियंस को रोक के बता रहा हूँ कि सर मात्र चार साल में एचओडी की पोजीशन वो भी बंसल जैसे इंस्टीट्यूट में सर ने कर ली थी। उसके बाद अब गाँव पहुंचे, अब बताइए गाँव का किस्सा, मतलब वो सफलता का पीक था कोटा में उस समय।
सर लाइफ में ना
शायद आपसे सफल, मतलब बंसल जी के बाद अगर बात करेंगे कुछ सफल लोगों की तो कोटा के टॉप टेन में थे आप।
हाँ हाँ मतलब इसको ऐसे नाप सकते हैं सर क्योंकि कोटा ऑल फुल ऑफ सफल लोग हैं, मतलब उसमें मेरे जैसे बहुत लोग हैं। मैंने बहुत कम समय में बहुत कुछ पाया था, इस पैमाने पर मैं अपने आप को ठीक जगह रखता हूँ।
हम्म।
कोटा मतलब बहुत ही अच्छे डायनामिक टीचर से भरा हुआ है, बहुत सारे आईआईटीएंस, डॉक्टर्स आज वहाँ टीचर हैं और मुझे मौका मिला सर खुद आईआईटीज़ में जाके रिक्रूटमेंट देने का। ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाकया है। एक बार ऐसे ही हुआ कि मुझे ऑफर दिया गया कि यार हमें अच्छे फैकल्टीज़ चाहिए। तो मैंने कहा अच्छे फैकल्टी तो मेरी तरह आपको आईआईटी से ही मिलेंगे।
हाँ।
तो बोले यार आईआईटी में कोचिंग्स का जाना अलाउड नहीं है। तो मैंने कहा कोचिंग्स का अलाउड नहीं है तो मेरी सैलरी स्लिप दो, मैं अपने गाइड को फ़ोन करता हूँ। मैंने मेरे गाइड को फ़ोन किया, मैंने कहा सर मेल चेक करिए, एक मेल आ रही है। तो उन्होंने मेल चेक किया, मेल चेक किया तो मैंने मेरी सैलरी स्लिप वहाँ लागी लगाई हुई थी। बोले अवस्थी तुम क्या कर रहे हो? मैंने कहा सर टीचर बन गया हूँ मैं।
हम्म।
बोले इतनी सैलरी, क्या मतलब वीसी वगैरह बन गए हो, क्या क्या हो क्या गया है? मैंने कहा सर बस टीचर हूँ मैं। बोले कहाँ पढ़ा रहे हो? मैंने कहा कोटा में। कोइंसिडेंशियली मेरे गाइड उस समय प्रमोट होकर के डीन बन चुके थे। तो डीन स्टूडेंट अफेयर्स में ठीक पोस्ट होती है आईआईटीज़ में। मैंने कहा सर बस अगर आप इजाज़त दें तो मेरी तरह कुछ और लोगों को भी मौका मिल सकता है। बोले यार अवस्थी लेकिन तुझे पता है कि कोचिंग्स को अलाउ नहीं करते आईआईटी। मैंने कहा सर अलाउ नहीं करते, लेकिन आप अगर अपने स्टूडेंट को मौका दोगे तो वो ट्रेनिंग देगा, प्रॉपर कंसल्टेशन देगा और आप लोगों को जॉब सिक्योरिटी। असल में सर आईआईटीज़ में कोचिंग बदनाम क्यों है? कोचिंग वाले ले जाते हैं, परफॉर्मेंस के आधार पर फायर कर देते हैं
हम्म।
होता। और आईआईटीज़ के अपने बच्चों को इस तरह से नहीं रिक्रूट होने देना चाहती कि कोई गया और दो महीने में फायर हो गया, आईआईटी बदनाम हो जाएगी। आईआईटीज़ के बारे में लोग कहते हैं ना कि साठ परसेंट प्लेसमेंट हुआ, सत्तर परसेंट प्लेसमेंट हुआ। नहीं sir, they are very much choosy. वो छोटी मोटी कोचिंग को आने, कोचिंग छोड़ो, कंपनी को नहीं आने देते कि ना भाई ना, तू मत आ, तेरे नाम में अगर जुड़ गया कि तू आईआईटी में रिक्रूटमेंट देने आया था, तू अपने आप को बेच देगा, फिर हमारा कम हो जाएगा कि ऐसे ऐसे लोग आ जाते हैं।
तुम था हमारा डाउन हो जाएगा कि यार ऐसे ऐसे आने लग गई।
<laughs> तो आईआईटी इस मामले में बड़े सेलेक्टिव होते हैं और वहाँ के बच्चे भी बड़े सेलेक्टिव होते हैं सर।
प्लेसमेंट में वो खुद चूज़ करते हैं कौन सी कंपनी में जाना है। उनके सामने ऑप्शंस आएँगे, वो सेलेक्ट करेंगे मुझे इसमें जाना है। और जो 60-70 परसेंट का मार्केटिंग करते हैं ना, कुछ लोग न्यूज़ चैनल्स में लिखते हैं कि आईआईटी से 70 परसेंट प्लेसमेंट हुआ।
हम्म, हम्म,
सर वो इसलिए हुआ क्योंकि वहाँ के बाकी बच्चे अब्रॉड पढ़ने के लिए जगह छान लेते हैं। वो पहले से ही बाहर पढ़ने की जगह ट्राई मार चुके होते हैं।
हम्म।
कुछ लोग पीजी करने के लिए जा चुके होते हैं, कुछ स्टेट, कुछ यूपीएससी के लिए निकल निकल लिए होते हैं, कुछ अपने ही आर्ट को फॉलो कर रहे होते हैं। बड़ा ही विचित्र दुनिया है सर वो।
मतलब वो जो तीस परसेंट नहीं हुआ है वो स्वेच्छा से है, ऐसा नहीं कि हुआ नहीं है।
स्वेच्छा वाले हैं वो। ना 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 सर, आईआईटी टैग इतना है ना कि सर हम उसके आई कार्ड से ट्रेन में फ्री में सफ़र करते थे। आप <laughs> इससे ज़्यादा क्या बताओगे? कानपुर से अलवर आना होता था, फंडिंग मिल जाती है सर।
सर आईआईटी के टैक्स से फंडिंग मिल जाती है, आम आदमी को दस करोड़ ना मिल रहे, आईआईटी सौ करोड़ उठा रहा है।
बिल्कुल, अरे सर सर लोग इज़्ज़त देते हैं आपको, बिठाते हैं साथ में कि यार ठीक है, कुछ समझदार आदमी रहे होगे। तो ऐसी स्थिति में मैं आईआईटी गया और मैंने वहाँ पे अश्योरेंस दिया मेरे एम्प्लॉयर से कहलवा के कि सर मैं ये अश्योर करता हूँ आपको कि हम बच्चों को जिनको भी लेके जाएँगे उन्हें एक साल तक छुएँगे भी नहीं। मतलब अगर परफॉर्मेंस बेकार से बेकार भी रहा तो हम उन्हें साथ रखेंगे। हमने किया सर, मैंने आईआईटी कानपुर में प्लेसमेंट दिया, आईआईटी जोधपुर में प्लेसमेंट दिया और अपने एनआईटी जयपुर में प्लेसमेंट दिया।
हम्म।
और ये मेरी लाइफ के उन चार पाँच सालों में सबसे बड़ी उपलब्धियों में से था। जो दोस्त मेरे साथ में उस समय किसी प्लेसमेंट में बैठे थे और मैं नहीं बैठा था, उन्होंने इस बात का स्टेटस मैसेज लगाया कि देखो अवस्थी इस प्लेसमेंट में नहीं बैठा था लेकिन प्लेसमेंट देने आया है।
हम्म। हम्म। देने आया है।
और ये एक प्राउड मोमेंट था। आईआईटी में आप इतने कम उम्र में लोगों को नौकरी पर लेने के लिए पहुँच गए, तो ये एक समय रहा। तो लेकिन ठीक था सर, बहुत कुछ सही चल रहा था। लाइफ में कुछ ऐसी चीज़ें आई जिसकी वजह से एक सैचुरेशन सा भी आया। अ, ऐसी स्थितियाँ बनी कि जिसकी वजह से ये समझ में आने लगा कि समाज में पैसे के साथ साथ पावर भी एक अपने आप में इमेज रखती है।
अभी आपका गुस्सा था पापा वाला, हाँ वहीं पे।
हाँ, वही वही उसी पे आ रहा हूँ मैं। तो पैसा हो गया था ठीक ठाक से, घर की ज़रूरतें पूरी होने लगी थी, अ, सब कुछ ठीक चल रहा था, शादी भी हो चुकी थी, सिस्टर की शादी भी हो गई थी, ज़रूरतों से मैं पूरी तरह फुल हो चुका था। उम्र कम होने का फ़ायदा भी मिल रहा था कि मुझे अपॉर्चुनिटी दिख रही थी कि मैं लाइफ में कुछ और भी कर सकता हूँ। ऐसे ही समय पे मैं एक बार अपने गाँव आया। गाँव में हर महीने जाता हूँ और अभी मैंने मेरे ही गाँव के अंदर एक अ, मतलब भगवान के मंदिर में धर्मशाला और कुछ सुविधाएँ वहाँ डेवलप भी की हैं। तो मैं वहाँ पहुँचा सर, तो वहाँ पे किसी गाँव वाले ने पिताजी से पूछा कि अजी लल्लू काई करे, हम अलवर भरतपुर साइड के लोग हैं।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि कोचिंग पढ़ावे। तो फिर उन्होंने कहा कि कोचिंग तो वो छोरा भी पढ़ावे, मतलब कोई वो दूसरा लड़का भी पढ़ाता है और वाकन भी पचास साठ लोग आवे पढ़वा, या सुख होना कि अगर पढ़वा में ठीक ठाक है तो सरकारी मास्टर की नौकरी देख ले।
हाँ, हाँ।
तो तो बोले अगर ये पढ़ने में ठीक है तो सरकारी नौकर क्यों नहीं बन जाता, टीचर बन जाए, इससे कहिए। पिताजी ने हमारी तरफ भाव से देखा, जैसे उनके अंदर से यही भाव था कि यार देख ले अगर हो जाए तो, <laughs> मतलब तूने कमा लिया ठीक है, समाज की एक्सेप्टेबिलिटी है कि ये सरकारी टीचर पसंद कर रहे हैं बजाय इसके कि तूने मतलब हमारे लाइफ स्टैंडर्ड को ही चेंज कर दिया है, सरकारी टीचर बन जाएगा तो अच्छा होगा।
हम्म।
अब यहीं पे मैं सर एक बहुत अच्छा मैसेज लोगों को देना चाहूँगा, क्योंकि मेरी लाइफ में यही बहुत बड़ा पॉइंट है। ये वो मैसेज था जिसको मैंने गलत कंसीव किया। कहने वाले ने अपनी समझ से कहा था। उसकी समझ थी कि एक तृतीय श्रेणी शिक्षक सरकारी स्कूल में भी ज़्यादा अच्छा है रादर देन एक आदमी के जो ना जाने कितने लोगों का फ्यूचर बना सकता है। मैं उस समय आईआईटी पढ़ाने की तैयारी कर रहा था, लोगों को पढ़ाता था, आईआईटीएंस बनाता था। जो बच्चे पढ़ते थे वो अच्छे आईआईटीज़ में जा रहे थे, अच्छे एनआईटीज़ में जा रहे थे, लेकिन मुझे एक व्यक्ति के कहने से कहीं ना कहीं वो मेरे अंदर का डर था, कहीं ना कहीं मेरे अंदर की वो कमी थी जिस कमी ने मुझे और ज़्यादा इंस्टिगेट कर दिया और मुझे उसकी बात में सच्चाई लगने लगी।
हम्म।
इसीलिए यहाँ पर ये पॉइंट बहुत ज़्यादा मार्क करता है, जहाँ से अपनी थीम शुरू हुई थी कि सेलेक्ट योर सर्कल वाइजली।
हम्म।
मैं अगर उस समय उस आदमी की बात को ये सोचकर इग्नोर कर देता कि अभी छोड़, कुछ भी नहीं है तो यार, तो तुझको पता क्या है यार, तेरी दुनिया में इस गांव में टीचर ही सबसे बड़ी हस्ती है, इसलिए तू सोचता है कि टीचर बन जा।
इसको क्या पता? हाँ। तो तू अपनी जगह सही है यार, मैं समझदार हो गया तेरी बातों में क्यों आ गया?
बस। एग्जैक्टली, मैंने वो गलती की, पर ठीक है सर, उस गलती का रियलाइजेशन आज हुआ है, इसलिए मैं ऑडियंस को ये बात बताना चाहता हूँ कि आप अपने सपनों को किसी और के नज़रिए से ना नापें। आप अगर अपने आप में कल जहां थे उससे आगे बढ़ा हुआ पाते हैं खुद को, तो समझिए कि आप सक्सेसफुल हैं। आपके पिताजी जहां थे आज उनसे आगे आप अपने आप को पाते हैं तो समझिए सक्सेसफुल हैं। पैमाने दुनिया को मत सेट करने दीजिए, अदरवाइज दुनिया को खुश करते करते ही मर जाएंगे। ये मतलब अब का तजुर्बा है सर, जब मैं सारे एग्जाम क्रैक कर दिया तो मन में ये फीलिंग आई कि हाँ यार, बात तो भाई ने सही बोली है।
हम्म
<clears throat> पिताजी इस बात को और हवा दे दिए। अच्छा, पिताजी के हवा देने में एक और कहानी है, मैं वो भी सुनाता हूँ कि आईआईटीज़ में बच्चों को नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर के द्वारा सेलेक्ट होने का ऑप्शन आया करता था जब हम आईआईटी में थे। चूंकि मेरा गाइड मुझको मना कर चुका था कि भाई तू रिसर्च मत करना, लेकिन विदेश जाने का सपना मन में बहुत बड़ा होता है जब आप एक गांव से निकले हों, ऐसे गांव से निकले हों जहां लाइट आपके टेंथ करने के बाद पहुंची हो, तो कहानी थोड़ी सी दम दमदार होती है।
हम्म।
जब मैं आईआईटी के फाइनल में था तब नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर ने पीएचडी के लिए एप्लीकेशंस निकाले और उसमें डायरेक्ट इंटरव्यू से ही आईआईटीएंस को एडमिशन दे रहे थे, और उस समय वो लोग एक लाख पिचहत्तर हज़ार रुपये इंडियन करेंसी में स्कॉलरशिप दे रहे थे पर मंथ। हमने कहा यार पीएचडी तो चल ठीक है, होती है तो ठीक है, लेकिन ये जो स्कॉलरशिप मिलेगी सिंगापुर के अंदर दुनिया की टॉप टेन यूनिवर्सिटी में पढ़ने का मौका मिलेगा, ये एक्सपोजर कम नहीं होगा। आईआईटी आए थे उसका एक्सपोजर इतना मिला तो सोच सिंगापुर जाने के बाद कितना मिलेगा।
सही बात।
ये एक थॉट आने लगी।
इक्कीस लाख की स्कॉलरशिप है एनुअल।
हाँ, मतलब बहुत बड़ी चीज़ थी सर, और डेफिनेटली मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। उसमें सिलेक्शन हो भी गया सर, सिलेक्शन का वो आ गया, लेटर आ गया।
मैं बड़े खुश होकर के पिताजी के पास पहुँचा। अब यहाँ से भी एक दूसरी स्टोरी मतलब थॉट निकल के आएगी।
हाँ, आराम से।
पिताजी के पास पहुँचा और बहुत खुशी खुशी होकर के जब सरप्राइज में कहता ना कि पापा देखो मैं क्या लाया टाइप से, तो मैं गया बहुत नॉर्मल तरीके से था, मैंने खुश होकर के पिताजी के हाथ में रखा, मैंने कहा ये देखिए। बोले क्या है ये? मैंने कहा आपका बेटा विदेश जा रहा है, इक्कीस लाख रुपए जो आपकी लैंग्वेज में हुआ है, इतने का पैकेज लगा है, पीएचडी में स्कॉलरशिप मिलेगी।
हुँ।
अच्छा दिखा, देखा, कहाँ जाएगा? सिंगापुर, बहुत बढ़िया, फाड़ दिया। दूसरा टुकड़ा, तीसरा टुकड़ा करके डस्टबिन में डाल दिया। हम पापा का रिएक्शन समझ ही नहीं पाए।
हुँ।
बोले अगर तू विदेश गया तो फिर हमारा मरा मुंह देखेगा। हम तो रिएक्शन समझ नहीं पाए। उनके रिएक्शन में ये था कि हम इकलौती संतान हैं, अगर ये चले गए तो हमारा ध्यान कौन रखेगा।
हुँ।
उनकी स्टोरीज में इस तरह की कहानियां ऑलरेडी थी कि जो बच्चे विदेश गए वो पेरेंट्स के पास लौटते नहीं हैं, वहीं शादी कर लेते हैं, वहीं परिवार बसा लेते हैं, यहाँ तो ये वापस आएगा नहीं।
लौटते नहीं, वहीं शादी कर ली, वहीं सेटल हो गए।
उन्होंने सहर्ष इस रिश्ते को नामंजूर कर ही दिया। <laughs> मैंने कहा ठीक है। ये चीज़ उनकी उस इनसिक्योरिटी को दर्शा रही थी जिससे मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि अगर मेरे पिताजी उस समय मुझे स्पेस दिए होते तो संभवतया मैं कुछ और भी अच्छा एक्सपोज करता, लाइफ में कुछ चीज़ें ऐसी निकल के आती। यहाँ एक दूसरा मैसेज आता है सर, बच्चों को ना अपने चश्मे से देखना बंद करिए।
हुँ।
मेरे पिताजी ने मेरे लिए अच्छा किया, बुरा किया, मेरे पिताजी ने जो फैसले लिए वो मुझे तो कबूल हैं, लेकिन अगर आप एक अच्छे गार्जियन हैं तो अब पूरी दुनिया एक सिटी बन चुकी है। अगर बेंगलोर पहुंचने में जयपुर से तीन घंटे लगते हैं तो दुबई पहुंचने में भी तीन घंटे लगते हैं। अगर जैसलमेर से जयपुर कोई व्यक्ति आएगा तो बारह घंटे में आके पहुंचेगा, इतनी देर में लंदन से दो बार आ जाएगा। इतना ज़्यादा वर्ल्ड कनेक्टेड हो गया है। और इस इनसिक्योरिटी को कि हमने अपने बच्चे को अपनी बुढ़ापे के सहारे के लिए बनाया है, बुढ़ापे के लिए बनाया है, इस थॉट से इंडियंस ने अपनी प्रोग्रेस को रोका हुआ है सर।
हुँ।
अगर पेरेंट्स इस थॉट में आ जाएं कि मेरा बच्चा जहां भी है वो मेरे पास ही है, just a call away. Sir ऐसे बहुत बार इंसिडेंट होते हैं कि आपके पेरेंट्स को आपकी ज़रूरत है, आप सेम कंट्री में हैं, आप नहीं जा पाते टाइम पे, बहुत बार हुआ ऐसा। आपको ट्रैवल टाइम तो लगेगा ही ना, वो वर्ल्ड में आप कहीं भी हो तो भी ट्रैवल टाइम लगेगा।
सही बात है।
तो इस तरह से अपने बच्चे को जज करना बंद करें और उन्हें थोड़ा उड़ने दें। अगर बच्चे में पोटेंशियल है तो उसे उड़ने दें, लेकिन इस मैसेज को इस सेंस में ना लें कि मैं मेरे पिताजी को कर्ज कर रहा हूँ, उन्होंने जो मेरे लिए डायमेंशंस दी आज मैं उसकी वजह से जो कर रहा हूँ वो उन्हीं की वजह से, बट बनाया हुआ है।
सही बात है। वो बेस नहीं उन्हीं का बनाया हुआ है ना?
लेकिन ये एक एंगल है कि आज जिस तरह से मैं सोचता हूँ उन चीज़ों को आपके साथ साझा कर रहा हूँ। तो ये स्टोरी I. अब उसके बाद में पिताजी के मन में ये था कि मेरे आसपास रहे, और आसपास रहने का बेस्ट तरीका क्या है?
कि सरकारी नौकरी कर लेगा तो यहीं रहेगा।
सरकारी आदमी हो जाए, सरकारी नौकरी रहेगी तो ये आसपास रहेगा।
हाँ।
और सबसे आसान तो यह है कि इसको टीचर बना देता हूँ।
तो पिताजी हमारे लिए बीएड का फॉर्म ले आए।
और टीचर तो यही, प्राइवेट तो यही टीचर, इसको सरकारी बनाना है।
अब हाँ, अब बीएड का फॉर्म ले आए कि ये सुन, ये बीएड का फॉर्म है, बीएड कर ले और टीचर बन जा।
हम्म।
हमारे पिताजी ये नहीं हो पाएगा बस। मतलब दुनिया भर के सपने, दुनिया भर की इज्जत, अब ये काम करवाओगे आप हमसे तो हमारी तो घनघोर बेइज्जती हो जाएगी। हम अब उन दोस्तों में कैसे उठेंगे बैठेंगे जो इस समय बढ़िया कंपनियों में नौकरी कर रहे हैं। हमने कहा ये नहीं हो पाएगा। तो ठीक है साहब, इस बात से तो हम निकल लिए, लेकिन पिताजी की आंखों में उस ज़रूरत को हम समझ गए थे कि इन्हें सरकारी नौकरी चाहिए। अब सरकारी नौकरी चाहिए, ये चीज़ जब हमें भी समझ में आई तो सर ऐसे ही किसी दोस्त ने कहा कि स्टेट पीसीएस का फॉर्म निकला हुआ है, भर दो।
सर इसमें मैं एक आपको थोड़ा पॉज देता हूँ कि जैसा भी आपने कहा ना कि सरकारी नौकरी आपको नहीं चाहिए थी, पिताजी को चाहिए थी, आप तो उनके लिए कर रहे थे।
हम्म, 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 हम्म,
तो आपको ऐसा नहीं लगता आज की डेट में जितने भी व्यक्- बच्चे, कोई आईआईटी की तैयारी कर रहा है, कोई पीएमटी की तैयारी कर रहा है, कोई डॉक्टर बन रहा है, कोई इंजीनियर, सीए बन रहा है, उसमें से शायद 10-20% लोग हैं जिनको खुद के लिए डॉक्टर, सीए या सरकारी नौकरी बननी है।
हम्म, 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 हम्म।
80% लोग तो अपने माता पिता के लिए ही एमबीए, सीए, डॉक्टर वाली चीज़ बन रहे हैं।
एक बहुत अच्छी लाइन बताता हूँ मैं आपको इसमें।
मतलब अपन अपने हमारे पेरेंट्स के जो सपने हैं ना, जो उनके अधूरे सपने हैं, उसको पूरे कर रहे हैं, उनके सपने नहीं है।
हम्म, एक बहुत अच्छी लाइन बताता हूँ मैं आपको ना। अ, आमिर खान की दो फिल्में आई, एक फिल्म का नाम था दंगल और एक का नाम था थ्री इडियट। दंगल में आमिर खान अपने बच्चियों को दौड़ाता है, रेसलर बनाता है, सक्सेसफुल रेसलर बना देता है। वहीं दूसरी ओर थ्री इडियट मूवी के अंदर आमिर खान एक नोशन सेट करता है कि do whatever you like. बताओ दोनों में से सही कौन सा था?
अपनी अपनी जगह दोनों ही ठीक थे। मेरे को थ्री इडियट वाला एंगल ज़्यादा बेटर लगता है मुझे तो।
ये आपने सेलेक्टिव किया कि मुझे थ्री इडियट पसंद था क्योंकि उसने मुझे ऑप्शन दिया। लोगों ने तो तालियां दंगल में भी बजाई थी और लोगों ने इंस्पिरेशन उससे भी लिया था।
हाईएस्ट हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी थी वो।
हाँ, दोनों ही जगह आमिर खान सही था, दोनों ही जगह स्टोरी सही थी। क्यों? एक फिल्म में आमिर खान उन बच्चों को गाइडेंस दे रहा है जिन्हें फ्यूचर के बारे में नहीं पता है, और एक फिल्म में जो बच्चे ग्रेजुएशन कर चुके हैं उन्हें गाइडेंस दी जानी है।
हम्म हम्म।
अर्थात एज के साथ पेरेंटिंग की जाती है। अगर एज 18 से कम है तो पेरेंट्स की थॉट माननी चाहिए। ये दंगल का वो था, सेंस था।
बापू जा कितना हानिकारक हो, लेकिन बापू बापू है।
हाँ, वो आपको मानना चाहिए। और 18 के बाद चूंकि आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं, आपने अब उस कॉलेज से वो शिक्षा प्राप्त कर ली है जिस कॉलेज से पिताजी नहीं पढ़ पाए थे। आपको 4 साल का वो एक्सपोजर मिल गया है जिनको, जिनका उनको आइडिया नहीं था। अब आप अपनी राय भी रख सकते हैं। ये थ्री इडियट थी।
हम्म
तो बोथ साइड्स वर करेक्ट। तो अब मैं मेरे केस में अगर आता हूं तो पिताजी ने जो मुझ तक किया, क्योंकि 18 साल तक मैं एमएससी वगैरह कर चुका था, तो पिताजी यहां तक सही थे।
हम्म।
अब जो उनके डिसीजन थे, ये जो ट्रांजिशन फेज होता है ना सर, पिताजी जब ये सेलेक्ट कर रहे होते हैं आगे की लाइफ के फैसले भी, वो पिताजी को भी दुख दे रहे होते हैं कि मेरा बच्चा मेरी क्यों नहीं सुन रहा है। अक्सर आप देखना पेरेंट्स सबसे ज्यादा फ्रस्ट्रेट कब मिलते हैं, बेटा मेरी सुनता नहीं है।
बच्चा मेरी नहीं सुनता है।
अक्सर जब शादी होती है तो बहू के नाम पर शिकायत क्या होती है, बहू आई है तो उसके बाद सुन ही नहीं रहा मेरी।
सही है, सही बात है।
अरे भाई उसकी लाइफ में एक नया एक्सपोजर आ गया है।
अब वो एक्सपोजर में आप आप उसको आगे निकलने दो। ये गार्जियन इस बात को समझें कि एक टाइम तक ही आप हाथ पकड़ सकते हैं, उसके बाद अब आप उसको कंधे पे हाथ रख के समझाएं कि मेरे तजुर्बे ये हैं, तेरे तजुर्बे जो भी हैं, इनको ग्लैंड कर लेना, कुछ निकलता है तो देख लेना। तो मेरी पीसीएस की जर्नी को मैं कट शॉर्ट करके समझा सुनाऊंगा फटाफट कि फॉर्म भरा और छः महीने के अंदर प्री पास था, अगले तीन महीने में मेंस पास था और फर्स्ट गो में सिलेक्शन था।
कौन सा एग्जाम दिया था आपने?
आरएएस का। हाँ, और उसमें जो रैंक मिली उसको दोबारा जब रैंक मिली वो अच्छी नहीं थी, उसमें अलाइड सर्विसेज के अराउंड कुछ मिल रहा था, बॉर्डर लाइन केस था।
आरएएस का एग्जाम दिया था।
तो मैंने कहा यार ये ठीक नहीं बैठ रहा है मेरे साथ।
अच्छा, इन बिटवीन एक चीज मेरी है छोटी सी, ये जब भी आपने नौ महीने दिए, सिक्स महीने प्लस, उस समय बंसल में थे, बंसल छूट गया था?
हाँ, हम्म, हम्म, छूट दिया था।
बंसल छूट गया था।
यहाँ पे एक लाइन और भी है सर कि दो नाव पे पांव रख के कोई काम नहीं होता है।
हाँ। हाँ।
अगर मैं नौकरी कर रहा था और दुनिया को दिखाने के लिए मैं तैयारी करने लगता कि नहीं मेरे पेरेंट्स खुश होंगे, तो ना तो मैं तैयारी अच्छे से कर पाता, ना मैं मेरी नौकरी को हंड्रेड परसेंट दे पाता।
हम्म।
एक बहुत टफ डिसीजन था। मैंने माताजी के पास बैठ करके लिया, माताजी के पास गया, मैंने कहा माताजी अब समय हो गया है कि मैं जहाँ प्राइवेट नौकरी में पहुँच सकता हूँ वहाँ पर मैं पहुँच चुका हूँ। यहाँ से आगे ज़्यादा से ज़्यादा दो कोचिंग मैं अपनी बना लूँगा, पैसे के नाम पर मेरे पास आज एक प्लॉट है तो दो और हो जाएंगे, बैंक बैलेंस में एक दो जीरो और जुड़ जाएंगी।
हम्म।
लेकिन अगर वाकई में आप सबकी मंशा ये है और मुझे भी कहीं ना कहीं से अब ये लग रहा है कि मुझे तैयारी करनी चाहिए, तो मैं कर लेता हूँ। माता जी ने कहा हाँ ठीक है करो। शादी हो चुकी थी तो वाइफ का कंसेंट लिया। मैंने कहा मैडम कितने समय की इजाज़त मिलेगी? तो वाइफ इस मामले में बहुत कोऑपरेटिव रही सर। अ, मेरी शादी मैं जब कोटा में था तभी हो चुकी थी, तो मेरी वाइफ को मेरी प्राइवेट नौकरी से पहले कोई दिक्कत नहीं थी और वो मुझसे ज़्यादा एलिजिबल है, मतलब she is very much nice to me. तो उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर आप ये कॉल लेना चाहते हो, आपकी खुशी है, मैं आपकी खुशी में खुश हूँ। आप एक काम करिए कि अच्छा मैंने ठीक ठाक कमा के भी रख लिया था, तो उन्होंने कहा कि एक अटैम्प्ट का समय मैं दे सकती हूँ, मैं आपके पोटेंशियल को जानती हूँ, आपको पता चल जाएगा कि अटैम्प्ट एक आपके लिए है या नहीं है। अगर आपका नहीं होता है तो वापस बैक टू पवेलियन तो है ही, आपको पता ही है कि स्किल है आपकी, आप निकाल ही लोगे। इस तरह से परिवार से सलाह मशविरा करके, जो लाइफ के स्टेक होल्डर्स हैं उनसे डिस्कशन करके मैं तैयारी में निकला।
हम्म।
मैं तैयारी करने के लिए गया दिल्ली सर, झोला उठा करके यूपीएससी की तैयारी करने गया। पुराना सपना था, पूरा अब करना था, लेकिन इस समय सारी सर्कमस्टांसेस बदल चुके थे। एक बेटी थी, वाइफ थी, माताजी पिताजी सब थे, जॉब कर रहा था, बच्चों को पढ़ाता था। अब टेंशन ये थी कि क्लास में मेरे ही स्टूडेंट कहीं कोचिंग करते हुए ना मिल जाएं जो यूपीएससी की कर रहे हो, है ना। तो बड़ा ही मतलब अलग ही प्रकार का सिस्टम हो गया। कोचिंग में जब मैं पहुंचा तो एडमिशन लिया प्रतिष्ठित संस्थान में दिल्ली में जाके, राजेंद्र नगर में।
एडमिशन लिया तो सर वहाँ जाके पता चला कि इनकी कोचिंग तो पूरा डेढ़ साल का कार्यक्रम लेके चल रही है। प्रतिदिन दो घंटे क्लास है, सपने बेचे जा रहे हैं कि पढ़ना कैसे है, पढ़ा कोई नहीं रहा है, पढ़ना आप ही को ही है। बातें हो रही हैं और अंग्रेजी में बातें छांटी जा रही हैं। मतलब आपको लग रहा है कोई प्रवक्ता बोल के चला गया, कंटेंट के नाम पर तुम अपने खुद
और वो मतलब पढ़ाने के टाइम पे ये बताया जा रहा है कि आईएएस बनोगे तो लाल बत्ती गाड़ी होगी, दो लोग पीछे खड़े हो जाएँगे।
हाँ, हाँ, मतलब हाँ, तो वो जो सपने बेचे जा रहे हैं ना और उसमें जो बच्चे आ रहे हैं, वो इस ख्वाब के साथ आ रहे हैं कि वो तो आईएएस ही हैं। बस वो तो इस समय ट्रेनिंग में चल रहे हैं। उन बच्चों को ये भाव है कि त हाँ, वो वो ओआरएन नहीं है वो।
वो लबासना है और वो आर एन थोड़ी है। और
और सर ओआरएन में आज की समय तो स्थिति इतनी खराब है, ये जो रील वाले लोग हैं ना, इन्होंने ओआरएन को ऐसा बना दिया ओल्ड राजेंद्र नगर हाँ।
ओ आर एन मतलब ओल्ड राजेंद्र नगर है ना, old Rajendra Nagar Delhi, O R N.
old Rajendra Nagar को लेकर के जो फ ये मूवीज़ बनी, वो बनी, एस्पिरेंट्स बनी, ये सब जितनी भी वेब सीरीज़ बनी, इसने क्या किया ना बच्चों को इतना मोटिवेट कर दिया कि पता नहीं ओआरएन जा करके ही आईएएस बनते हैं।
Aspirant आया, क्या हो जाएगा सही।
वास्तविकता में ये था नहीं असल में। पहले जब हम ओआरएन गए थे ना, तब किसी को जो पता नहीं था कि होता क्या है ओआरएन। उस समय असल में सर जितना भी देश का एलीट क्राउड था ना, आईआईटीएंस, डॉक्टर्स, सीएज, बेहतरीन प्रोफेशनल्स, वो नौकरी छोड़ करके तैयारी करने ओआरएन आते थे। और वो जब क्लास आती थी तो उसको देख करके आपको लगता था कि यार ये तो फर्स्ट गो में निकालेंगे गुरु।
हम्म।
मतलब वहाँ रूम ऐसे उठते थे कि यहाँ से ये रैंक निकली है, यहाँ से ये रैंक निकली है। मूवी वालों ने वो चीज़ तो पकड़ ली, उनको देखकर लोगों को लगा कि इन रूम में रह के सिलेक्शन होता है। अरे नहीं भाई, वो एम्बियंस था, वो माहौल था।
हम्म।
और ये एलिट क्लास जो है ना सर, ये बहुत जल्दी गायब होती है, ये पब्लिकली दिखती नहीं है।
हम्म।
अब जो ये रील कल्चर वाले लोग पहुंचे हैं, वो निकल लिए, वो अपने अपने घर चले गए, वो दूसरा सेंटर ढूंढ लिए, वो अपने तरीका बदल लिए, ऑनलाइन पढ़ लिए।
जब भीड़ आई तो फिर वो निकल गए।
आज मुझसे और मेरी तरह ना जाने कितने लोगों से ऑनलाइन बहुत अच्छा टैलेंट पढ़ रहा है और वो अपनी पढ़ाई से सिलेक्शंस भी निकाल रहा है। आप आजकल के सिलेक्शंस उठा के देखोगे, आपको पता चलेगा उनमें से बहुत सारे लोग ऑनलाइन पढ़े हुए हैं, क्योंकि वो जानते हैं ना कि
हम्म, हम्म, हम्म। वो वो जो यहाँ पे मैं रिकनेक्ट करता हूँ पहली बात को, वो सर्किल को जानते हैं, वो उनको लगा कि पहले ओ आर एन में जाएंगे, सर्किल अच्छा मिलता था, उनको मजा आता था, वहां रह के रैंकें निकालते थे।
हम्म हम्म सर्कल को जानते हैं। हम्म हम्म हाँ, एग्जैक्टली।
जैसे उनको लगा सर्किल बदल गया, क्वालिटी बदल गई, अब भैया खुद की खुद की सर्किल में बैठ जाओ, ऑनलाइन करके काम चला लो।
हम्म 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 हम्म
और इसमें सर मैं एक चीज़ कनेक्ट कर देता हूँ, अभी आपने कहा जैसे ओ आर एन जो यूपीएससी के लिए करता है, ओल्ड राजेंद्र नगर, वही चीज़ कोटा बच्चों के लिए करता है।
हम्म हम्म
तो शायद कोटा में भी क्या वही वाले मामला है क्या कि पहले वहां पे एक अलग क्राउड था जो निकलता था, अब कम निकलता है?
हम्म। नहीं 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 सर, कोटा कोटा वर्सेस ओआरएन में वही आमिर खान वाला डिफरेंस है सर।
अच्छा।
कोटा बच्चा 18 से कम वाला जा रहा है और ओआरएन 18 के बाद वाला जा रहा है।
अच्छा, अच्छा, अच्छा। परफेक्ट।
18 से कम वाले को गाइडेंस चाहिए ही चाहिए सर।
हम्म, हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा कि कोचिंग करने उसे कोटा जाना ही चाहिए, बट इट्स नेसेसरी कि कोई उसे ये बताए कि तेरा हित किसमें है।
हाँ, हाँ, हाँ। नहीं, मैं ये एक मेरा सवाल ये था कि जैसे ओ आर एन की क्वालिटी पहले वर्सेस अब में डिफरेंस आपने बताया कि पहले कम लोग आते थे, एलिट लोग आते थे, रैंक निकालते थे।
हाँ। हम्म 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 हम्म
अब ये रील कल्चर आ गया, भीड़ आ गई, तो एलिट चला गया, रैंक अब कम आने लग गई।
हम्म
तो वो कोटा में कोटा then Kota now में फ़र्क है क्या कुछ अभी?
नहीं, कोई फ़र्क नहीं है सर। पता नहीं ईश्वर का आशीर्वाद है कोटा को सर कि आज भी वो अपनी वही सैंक्टिटी, वही पवित्रता बरकरार रखे हुए है सर। हाँ, बदनामी उसको इन दिनों सुसाइड्स के कारण मिली है, क्योंकि बहुत सारे परिवारों का आशाएँ जो है ना वो बच्चों के ऊपर लाद दी गई हैं कि बेटा तुम्हें भी उसकी तरह आईएएस बनना, तुम्हें भी उसकी तरह आईआईटीएन बनना है, उसकी तरह एमबीबीएस बनना करना है, डॉक्टर बनना है।
हम्म।
लेकिन सर मैं बहुत सम्मान करता हूँ कोटा के उन सभी कोचिंग संस्थानों का, बहुत सारे फैकल्टीज़ का जो रियल में बच्चों के लिए उतना ही कॉन्शियस होकर के अध्ययन कराते हैं और ध्यान देते हैं सर। कोटा वर्सेस ओआरएन में बहुत बड़ा अंतर है। ओआरएन आपको अपने आप से बिल्ट होने के लिए छोड़ता है, वहाँ तो आपको कोचिंग जाके भी ये लगता है कि क्यों ही आए थे, लेकिन यहाँ प्रॉपर मॉनिटरिंग होती है कि बेटा तुम कब आए थे, कौन से टेस्ट में क्या दिया था, आपकी मैथ्स में क्या बना है, आपने मैथ्स में कितने दिन से आप हॉस्टल से नहीं निकले हो, उनके पास सारा डेटा है सर।
हम्म। ग्रेट।
वहाँ बच्चों को बिल्कुल मुर्गी फॉर्म की तरह रखा जाता है। <laughs> कोटा पोल्ट्री फॉर्म है।
फुल कोटा फैक्ट्री।
हाँ, कोटा फैक्ट्री रियल में है और वो मेंटेन करते हैं सर, मतलब कोटा है। अच्छा, ओ आर एन आ गया।
तो सर इधर आ गए थे अपन ओआरएन आ गए छह महीने में प्री तीन महीने में वो।
हम्म, हम्म। मैं आपके मित्र से बाहर बैठ के बात कर रहा था, उन्होंने मुझसे सवाल पूछा कि आप अभी भी टीचिंग क्यों करते हैं, तो मेरा आंसर था कि बंदर गुलाटी मारना नहीं छोड़ता। तो मैं गुलाटी मारना क्यों नहीं छोड़ा, उसकी कहानी सुनाता हूं अब मैं आपको। मैं कोटा वो दिल्ली आके पहुंचा, अब मन में पढ़ाने को लेकर के बहुत तेज भाव भंगिमाएं उठती कि यार भाई बढ़िया पढ़ाते थे और अब अपन जो है पढ़ने में कैसे बैठे।
पढ़ रहे हैं।
कोई भी टीचर पढ़ाने आता तो उसकी कमियां बैठ के निकाल लेता मैं, अरे मास्टर जी पढ़ाओ यार, ये बहुत किया है हमने, ये क्राउड वर्क है ये।
हाँ।
पर टीचर जब पढ़ा नहीं पाता है ना तो क्राउड वर्क करता है। आज कंटेंट नहीं है गुरुजी के पास तो गुरुजी क्या करेंगे, हाँ बेटे मजा आ रहा है, दो लोगों को उस बात में मजा आ रहा है।
हाँ।
फिर गुरुजी <laughs> गुरुजी क्लास आधा घंटा उसमें निकाल दिए। फिर कोई लूज जोक मार दिए, लड़के लड़की की बात कर दिए, तो आधा घंटा उसमें निकल गया।
हाँ।
अब मैं गुरुजी ये तो बहुत किया है, निकालो ना इसको, आईएएस बनने आए, बीवी इंतजार कर रही है, हमको लड़का लड़की में इंटरेस्ट नहीं है, घर जाना है वापस।
हाँ।
हमने कहा हमसे ना हो पाएगा भाई। अंदर से ये भावना आ गई कि ये तो नहीं करवा पाएंगे हमारा, क्योंकि डेढ़ साल तो ये अपना वन टाइम कोर्स कंप्लीट कराने में लगाएंगे, हम कैसे निकालेंगे इसमें। हम थोड़ा सा कंफ्यूज रहे। एक मित्र से मिले, हमने कहा यार गुरु दिक्कत आ रही है बहुत। तो बोले यार एक सब्सटीट्यूट है इसका। हमने कहा बताओ। बोले देखो ये जितने भी सब्जेक्ट है ना, इनको पूरा साल भर पढ़ाएंगे, डेढ़ साल पढ़ाएंगे, तुम बाद में पढ़ोगे अगली साल, इस तरह से समझो अट्ठारह महीने का कोर्स है इनका।
हम्म।
एक काम कर सकते हो, इंडिविजुअल सब्जेक्ट के टीचर की क्लास लगा लो, history, geography, polity, economy, science, technology, current affairs, सुबह से लेकर के शाम तक दो दो घंटे टीचर्स की क्लास लगा लो। हमने कहा आइडिया में दम है गुरु। हम टीचर खोजे, ओआरएन में ऐसे टीचर भी मिल जाते हैं और सर अल्टीमेट टीचर, मैं ये मानता हूँ सर कि मैं अपने से अपने आप को मानता था कि मुझे टीचिंग आती है, लेकिन नॉलेज के साथ टीचिंग इसको कहते हैं ना, वो ओआरएन में है सर।
हम्म।
ऐसे ऐसे टीचर्स हैं जिनको आज भी मैं याद करके पढ़ाने बैठता हूँ कि हाँ आपने ये स्टैंडर्ड सेट किया था, अब मुझे इस स्टैंडर्ड पे पढ़ाना है। मैं जब इंडियन पॉलिटी पढ़ाने बैठता हूँ तो मेरे वो टीचर्स दिमाग में चल रहे होते हैं जिन्होंने मुझे पॉलिटी पढ़ाई है। वो सर बेयर जो कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब बेयर एक्ट्स जो हैं इंडिया के, वो खोल के पढ़ाते थे। इस एक्ट में ये कॉमा क्यों लगा है ना, इसका मतलब है यहाँ टू पहले क्यों लगा है, यहाँ कैपिटल एस क्यों है या स्मॉल एस क्यों नहीं है। एक एक चीज का सेंस डिराइव करते थे। बहुत मजा आया सर, वो जर्नी अल्टीमेट थी। और मैं सुबह निकलता था छह बजे, शाम आठ बजे कमरे में एंट्री करता था।
कितने टाइम के कोर्सेज होते हैं लगभग?
डेढ़ साल का होता है कोचिंग में, यहाँ ढाई महीने का था पर सब्जेक्ट।
हाँ।
अब आप छह सब्जेक्ट को ढाई महीने के अंदर खत्म कर रहे हो।
हम्म, हम्म,
अब आप ये सोचो, सेंस ड्राइव कर रहे हो आप, जो काम डेढ़ साल में होना था वो मैंने ढाई महीने में करना।
हम्म, हम्म, Got it. वो ढाई महीने में हो रहा है, पर वो जो दो घंटे की जगह लेकिन लग रहे हैं आपके आ, पूरा आठ घंटे लग रहे हैं।
अब पूरे आठ घंटे लग रहे हैं, आठ घंटे क्या और दस बारह घंटे लग जा रहे हैं।
हम्म,
सुबह छह से लेकर रात आठ बज रही है, कमर पूरी तरह दुख रही है, पर मुझे ये समझ में आ गया था कि अगर समय के साथ कुछ करना है तो यही करना है। और सर भगवान ने सुना, जनवरी से लेकर मार्च के बीच में मैंने मेरा कोर्स खत्म, जो डेढ़ साल में होता है वो मैंने इतने में खत्म कर दिया।
हम्म,
इसमें भी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी ये है, मैंने कहा ना बंदर गुलाटी मारना नहीं छोड़ता, केमिस्ट्री पढ़ी हुई थी। एक मित्र मेरा कोचिंग चलाता था दिल्ली में, नेट जे आर एफ की केमिस्ट्री की। हमने कहा यार सुनो, थोड़ा खर्चा पानी के लिए पढ़ाने आ जाते हैं तुम्हारे पास। बोले हाँ आ जाओ यार, तुम्हारे नाम से बैच बना देंगे, कोटा से टीचर आ रहा है तो बहुत अच्छा नाम रहेगा। सर मैं नेट को की कोचिंग में पढ़ाने लग गया दिल्ली में, संडे की संडे पढ़ाने जाता, बढ़िया पैसा लेके आता और बढ़िया फैन फॉलोइंग होगी सर कि बढ़िया टीचर पढ़ाते हैं, अपनी कमाई भी शुरू हो गई।
हम्म,
तो पढ़ाना मैंने तब भी नहीं छोड़ा, मैं वीकेंड पढ़ाता रहा, पॉकेट मनी आती रही, क्योंकि अंदर से एक निराशा रहती है ना सर कि आपने बैंक में बैलेंस तो बना दिया, निकालने में ऐसा लगता है कि आ, वो डर लगता है, दुखता है।
हाँ, पर वो यूं यूं जा रहा है नीचे, दुखता है थोड़ा। वो जो आपने टॉपर वाली बात की, टॉपर एक बार नीचे नहीं, जिसकी आदत है यार दस दस लाख महीना कमाने की, वो क्या इस महीने आया नहीं कुछ, क्या बात है।
हाँ हाँ हाँ, वो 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 फिर दुखता है सर। तो हाँ, तो वो चीज़ मैंने वहां से डिराइव कर ली। तो बहुत मेहनत की सर। फिर आखिरी के दो महीने कमरे में लॉक करके खुद को पढ़ाई करना शुरू किया, लेकिन अंदर से एक एंजाइटी जन्म ले रही थी कि यार इस बार अगर यूपीएससी का प्री नहीं निकला, एकदम आम उम्र के आखिरी पड़ाव पे तो तैयारी करने आया है, बच्चे ही गिनती के दो चांस हैं, अगर तेरा नहीं हुआ तो खत्म हो जाएगा।
हम्म, हम्म,
दोस्त से मैंने फिर बात की, मैंने कहा यार भाई टेंशन हो रही है। बोले टेंशन मत कर, स्टेट पीसीएस का फॉर्म भी आया हुआ है, लगभग सेम सिलेबस है, उसको भी भर दे, और एग्जाम यूपीएससी का, वो यूपीएससी के पंद्रह दिन बाद उसका है, बस उसके लिए स्टेट का जीके अलग से पढ़ना होता है, बाकी सब सेम है।
हमने कहा ठीक है। यूपीएससी का प्री दिया, नंबर जोड़े, 108 नंबर बैठे। हमने कहा गुरु अब ये कितने होते हैं 108? बोले भाई बिल्कुल बॉर्डर पे है तू, पता नहीं है कि पास है कि फेल है। <laughs> मैंने कहा यार ये कोई सिलेक्शन है क्या? हमने कहा यार गुरु मर गए। अब बोले एक काम कर, दिमाग मत लगा, पंद्रह दिन बाद स्टेट पीसीएस है उसको दे ले।
15 दिन बाद।
मैंने कहा भाई उसका सिलेबस कहाँ से आएगा, कंटेंट कहाँ मिलेगा?
हम्म।
तो बोले कंटेंट मैं उपलब्ध कराता हूँ, कहीं से कंटेंट आया। पंद्रह दिन के लिए मैं अपने घर वापस आया। मैं अलवर का रहने वाला हूँ। अलवर आया, कमरे में लॉक किया खुद को, अपनी वाइफ को अंदर बुलाया। मैंने कहा बीवी जी ये कंटेंट है, मैं पढ़ूंगा और आपको सुनना है, रटना है मुझे इसको। सर लिटरेरी जब तैयारी में उतरा था उस समय मुझे ये नहीं पता था कौन से डिस्ट्रिक्ट के बगल में कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। ये तो पता था कि राजस्थान में कितने जिले हैं, पड़ोस में कौन किसके आता है नहीं पता था। आज मैं आपसे भी पूछूं आपको भी नहीं पता होगा कौन सा डिस्ट्रिक्ट किससे कनेक्ट होता है।
नहीं पता होगा।
सब रटा सर, पंद्रह दिन के अंदर बाय गॉड ग्रेस उसमें नंबर आए प्रीलिम्स में 78.54। ये नंबर मैं इसलिए मेंशन कर रहा हूँ, नहीं प्रीलिम्स में, आरएएस प्री में, यूपीएससी प्री का नंबर अलग है, वो दे चुका हूँ।
यूपीएससी में प्रीलिम्स।
इसका नंबर 78.54 ये हम जोड़ते थे, मतलब आंसर की आती थी उससे हम नंबर जोड़ते थे। फिर पूछा कोचिंगों में फोन कर करके कि भैया कितनी कट ऑफ जा रही है इस बार?
हम्म।
बोल भाई साहब पिछहत्तर से अस्सी के बीच में जाएगी। <laughs> मैंने कहा यार ये तो हमें भी पता है, हम बीच में अटके हुए हैं, बताओगे कि हमारा इतने पे होगा कि नहीं? नहीं भाई साहब आपको यूपीएस मतलब मेंस की तैयारी कर लेनी चाहिए, लग रहा है कि प्री पास हो रहा है। हमने कहा यार तुमने अटका दिया गुरु बीच में। खैर मैंने उस दौर में अपने आप को बिल्कुल शून्य में छोड़ा। मैंने कहा दोनों ही स्थिति में बॉर्डर लाइन केस आ गया, मेरा कुछ नहीं होने वाला है। मैंने कहा अब बैठ के इंतजार करना चाहिए, एग्जाम निकलता है तो ठीक है, अदरवाइज फिर मास्टर वापस मास्टर बन जाएंगे, चलेंगे वापस लौट के। एक बार अटेम्प्ट देना था, दे लिया। सर बीस दिन का इंतजार था, बीस दिन बाद रिजल्ट आता है, दोस्त का फोन आता है कि यार अवस्थी रिजल्ट आ गया है आरएएस का। उस दिन उस बार कोइंसिडेंशियली ललित के पवार साहब वो, वो हुआ करते थे सर, उन्होंने रिकॉर्ड समय में आरएएस प्री का रिजल्ट दिया था, 21 डेज में शायद रिजल्ट दिया था। तो मैंने कहा कितनी कट ऑफ गई है ये बता। बोले 78.54।
हम्म।
अब सर हुकुड़ दुकुड़ इस बात की कि मैंने कहीं गलत आंसर ना जोड़ लिया हो। <laughs> मैंने कहा यार जोड़ा था 78.54 ही, <clears throat> लेकिन गलत नहीं जोड़ लिया, जोड़ लिया होगा तो बहुत इंसल्ट होगी यार। सर जैसे होता है ना कि मतलब आप आंसर देख तो रहे हो लेकिन बस ये डरते हुए कि कहीं मेरा हुआ कि नहीं हुआ।
हम्म, हम्म।
बाय गॉड ग्रेस मेरा उस समय हो गया सर। वो प्री जैसे ही निकला, 2016 का था वो, वो मेरे लिए बहुत मायने इसलिए रखता है क्योंकि इस जगह फिर एक स्टोरी आएगी सर, मतलब एक मोटिवेशन है इस जगह, पंच है।
आराम से आराम। आज बहने दो स्टोरियों को।
<laughs> लाइफ में समटाइम्स ना लो लाइंग फ्रूट हमको अपनी ओर आकर्षित करने के लिए इस तरह के शहद फेंकते हैं कि हमें लगता है कि यही डेस्टिनी थी और वही गलती थी।
हम्म।
मुझे वो प्रीलिम्स के मार्क्स प्लस में मेरा सिलेक्शन वो दिखा ऐसे कि यार ये तो किस्मत कह रही है कि आओ और अधिकारी बनो।
बीस दिन में रिज़ल्ट आ गया, किसने सोचा था तेरा आरएएस होगा? अब मैं डॉट जोड़ रहा हूँ मतलब वो कौन सा है ना, स्टीव जॉब्स की एक connectors dot connect the dot, मैं डॉट्स जोड़ रहा हूँ।
कनेक्ट the dots.
मैं कहा देखा अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो भाई साहब मेरा तो ये निकलता ही नहीं, मेरा तो प्री नहीं निकलता, मेरा ये नहीं होता।
तो वो नहीं होता।
अब मैं वो सारी चीज़ें सोचने लग रहा हूँ। अब उन सारी चीज़ों में डॉट जोड़ते हुए खुश हो रहा हूँ। इसका मतलब है गुरु अपना आरएएस तो निकल रहा है।
ये तो पर ये तो माँ प्रकृति कह रही है कि आजा।
एक प्रकृति कह रही है यार नंबर उतने ही आए तेरे। हमने कहा ठीक है। तीन महीने बाद मेंस था, लेकिन हमको राजस्थान का ए भी नहीं आता था। लेकिन अब तरीका सीख चुके थे हम कि ढाई महीने में पूरा सिलेबस कैसे करते हैं।
हम्म।
यहाँ आया, गाड़ी में किताबें भरी, दिल्ली से जयपुर शिफ्ट हुआ और शिफ्ट होकर के टीचर्स के पास यहाँ पर भी गया। यहाँ पे ये कल्चर ही नहीं था इंडिविजुअल सब्जेक्ट वाला, यहाँ टीचर कोचिंगों में पढ़ाते थे। वहाँ गया, पाँच बच्चों की फीस टीचर के सामने रखता, गुरुजी शरण में ले लो, पाँच की फीस मैं दे रहा हूँ, बाकी और जो आपके हित से आ जाए उनको ले लेना, मेरा सिलेबस करा दो। बोले हमारे यहाँ होता ही नहीं है। मैंने कहा आज से शुरू कर लो। सर मैंने ढाई महीने में आर ए एस मेंस का भी सारा सिलेबस कर दिया। अब देखो किस्मत कितना खुश होती है अपने से, मैंने सिलेबस तो कर लिया। जिस समय मेंस होना था, मेंस पोस्टपोन हो गया। मेंस पोस्टपोन हुआ, हमने कहा देखो प्रकृति कह रही है कि तेरा सिलेक्शन होगा,
हाँ हाँ तेरे को एक घंटा तेरे को एक महीना और दे रहा है।
समय और मिल गया, रिवीजन का समय मिल गया। सर रिवीजन का समय मिल गया। रिवीजन के समय में मार्च आ गया।
हम्म।
यूपीएससी का इस बीच में मेरा प्री क्वालिफाई हो गया, यूपीएससी का प्री क्वालिफाई हो गया।
हम्म, अच्छा।
लेकिन मैं कहाँ अटका हुआ हूँ कि अब तो मैं मेंस में इतनी दूर निकल चुका हूँ कि अब तो आरएएस पहले बनेंगे तब जाके देखेंगे।
फिर यूपीएससी देखेंगे।
यूपीएससी देखेंगे, छोड़ यार ये तो पहले एसडीएम तो बन लें उसके बाद देखेंगे। ठीक है साहब, हम सब इस जर्नी में आगे निकल ही रहे थे। मार्च का होता होता पेपर और पोस्टपोन हो गया। उधर यूपीएससी के दूसरे प्री का टाइम भी आ गया, अटक गए। हमने कहा कोई बात नहीं, भगवान को शायद यही मंजूर है कि तू पहले गो में, तू कसम खा के निकला है, फर्स्ट गो में निकलेगा, पहले गो में निकलेगा। फाइनली सर आरएएस का मेंस हुआ और मेंस क्वालिफाई हो गया। तो पहले ही गो में प्री भी क्वालिफाई हो गया, मेंस भी क्वालिफाई हो गया। और फिर मैं कनेक्ट कर रहा हूँ डॉट्स। ईश्वर चाहता था, हम हर चीज में धन्यवाद तो देते ही हैं, थैंक यू भगवान, आपने तो मेरी सुन ली।
ईश्वर चाहता
ईश्वर चाहता था, ईश्वर ने सिलेक्शन करा दिया, ईश्वर ने सिलेक्शन करा दिया। अब तो मैं सपने देखने लग गया कि अधिकारी बन गया मैं तो, अधिकारी बन गया। अधिकारी के नाम
अभी वैसे ऑफिशियली इंटरव्यू बाकी था अभी आपका ना?
इंटरव्यू बाकी था। इंटरव्यू में तो मास्टर आदमी अपन लेते हैं, तो इंटरव्यू में तो सर मतलब वास्तविकता में जब पैनल इंटरव्यू के सामने मैं बैठा तो पैनल ने कहा कि आपके पास्ट से लगता है कि आप टीचर रहे हैं, आप इंटरव्यू देने आए हैं, लेने नहीं, हम करेक्ट करें या समझ गए?
अपना मास्टर आदमी बन लेते हैं।
हमने कहा सर समझ गए, मैं केवल दूंगा।
बहुत बार जब मॉक देने जाते थे ना तो वो इसी चीज़ को याद दिलाते थे, आप देने आए हैं, लेने नहीं।
हम्म।
मैंने कहा समझ गया। एनीवे सर, मैंने इंटरव्यू में बहुत अच्छे नंबर पाए, लेकिन मैं बॉर्डर लाइन केस बना, यानी कि मुझे फाइनल मेरिट में वो चीज़ नहीं मिली जो मैं चाहता था। मैंने कहा अब हो गया, अब हमने कहा टीचिंग करेंगे।
और यूपीएससी भी मिस हो गया था उधर।
वो मिस हो गया, वो दो ही चांस थे मेरे पास, वो खत्म हो गया। मैं लास्ट समय पे निकला था, आरएएस में भी कुछ नहीं हुआ और यहाँ पे भी कुछ नहीं हुआ। अब अंकित अवस्थी का 2.0 निकला, मतलब कि अब तक हम पढ़ा रहे थे केमिस्ट्री, अब हम इतना जीके पढ़ लिए कि हम जीके पढ़ाएंगे।
कि हम जी के ही पढ़ाएँगे। पढ़ाएँगे तो हम सब्जेक्ट बदलेंगे, हम नहीं बदलेंगे।
मैंने कहा ना बंदर गुलाटी मारना नहीं छोड़ता भाई। हमने कहा अब हम टीचिंग करेंगे। सर हमने फिर जीके पढ़ाना शुरू कर दिया। अब जीके पढ़ा रहे हैं, वही पढ़ना है, वही देना है पेपर में।
नहीं वैसे एक छोटा सा एक सवाल इसमें, भाई वहां पे आपका पाँच छह साल का एक्सपीरियंस, जमी जमाई नौकरी का अलग पैकेज, ये जो कह रहा है तो यहाँ पे क्या वो पैकेज सेम तो नहीं होगा बना?
हम्म, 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 हम्म। नहीं सर, यहाँ तो बड़ा इंटरेस्टिंग वाकया हुआ।
तो भाई क्यों, मतलब एक आदमी चलो एक साल का इस चैप्टर को छोड़ो, चलो पुरानी जिंदगी में
हाँ हाँ हाँ, मैं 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 बताता हूँ, मैं बताता हूँ क्या हुआ ना सर, वहां से जब निकले थे ना आईआईटी की तरह टशन में निकले थे कोटा से कि अब तो बत्ती वाली गाड़ी में ही आएंगे।
तो अब कैसे जाए?
आदमी मरता टशन में है सर, आदमी इस चीज में नहीं मरता है भाई। कोटा आईआईटी से जब निकले थे तब दोस्तों से क्या कह के निकले थे कि सुनो अपन तो एकदम बढ़िया आदमी बनने जा रहे हैं, वहां नहीं बन पाए।
हाँ कि
कोटा आ गए, कोटा दोस्तों से कह के निकले कि बत्ती वाली गाड़ी में वापस आएंगे, कोटा पोस्टिंग ही नहीं लेंगे भाई जब तक जब तक बत्ती वाली गाड़ी में नहीं आएंगे।
हाँ
अब वहां वापस कोई कैसे जाए सर, जाने में बेइज्जती फील हो, अब वचन दे के आए तो।
सही बात है। वो ना वो तो वचन दे के आए उधर, तो वचन कोटा के सीमा में जाने नहीं दे रहा।
हाँ, और सबसे बड़ी बात क्या ना, हम जैसे ऑरेटर्स की बातें याद रखी जाती हैं कि जब तो बहुत कह के निकले थे गुरु।
हाँ
अच्छा, और हमारी बातें ही हमारा कॉन्फिडेंस होती हैं। हम अपनी बातों में अगर पलट गए तो फिर लोग इज्जत नहीं देंगे। अब भाई को चाहिए फुल इज्जत, तो <laughs> उसमें निकल लिए सर। तो हमने कहा जी के पढ़ाएंगे। अब हम एक दोस्त के पास गए, हमने कहा सुनो यार जी के पढ़ानी है। तो बोले हाँ पढ़ाओ यार। तो हमने कहा यार कितना रुपया मिलेगा? बोले यार अपने जयपुर में पाँच सौ रुपया घंटा है। भाई साहब खोपड़ी खा, मैंने कहा क्या बात कर रहा है? बोले पाँच सौ रुपया घंटा मिलता है। अच्छा मैं उस समय भी सर दस दस हज़ार रुपये घंटे लेता था पढ़ाने के, उस दौर में भी। अब सर जी के पढ़ाऊँ कि केमिस्ट्री पढ़ाऊँ ये समझ नहीं आ रहा है। एक लालच जुड़ गया, एक लालच जुड़ गया कि जी के पढ़ाने से मेरा कंटेंट डेवलप हो जाएगा दोबारा मेंस देने के लिए, दोबारा आरएएस जब भी होगा।
बीस गुना का फर्क है। यहाँ तो चांस बचे थे क्या?
इसमें तो सर चालीस साल तक है, आप भी दे सकते हो।
अच्छा।
हाँ, तो इसमें सर चांस रहते हैं एनी टाइम। तो फिर मैंने कहा ठीक है, हमने कहा जी के पढ़ाते हैं, इससे थोड़ा सा नॉलेज डेवलप होता जाएगा। फिर एक दो कोचिंगों में अच्छे से जब बातें हुई तो पता चला कि हम अच्छे टीचर हैं, पुरानी तरह से पढ़ाने का मौका मिला और जी के पढ़ाते पढ़ाते दूसरा अटैम्प्ट दिया, और दूसरा अटैम्प्ट दिया तो इस बार हम गजेटेड नौकरी पर सेलेक्ट हुए। अब इस जीके में इतना नाम कमा लिया सर हमने कि हम यूट्यूब पर यूट्यूब पर ट्रेंड गुरु रहने लगे।
हम्म।
ट्रेंड गुरु का मतलब समझिए कि उस समय यूट्यूब पर एक फीचर आया था ट्रेंडिंग का, और हमारी कैटेगरी में लगभग 30 दिन में से 25 दिन मेरा सेशन ट्रेंडिंग में रहता था
अच्छा, यूट्यूब पे पढ़ाने लगे थे क्या तब आप?
यूट्यूब पे। हाँ,
आप फिजिकल पढ़ा रहे थे, यूट्यूब पे थे?
यूट्यूब पर क्लासेस ली किसी कोचिंग में जाकर, उनके लिए, अपने लिए नहीं, किसी और कोचिंग के लिए।
ठीक है, ठीक।
तो जब संस्थान के लिए काम करना शुरू किया, नाम बढ़िया बनना शुरू हुआ, और इसी दौर में सर ये आरएएस का दोबारा से एग्जाम आ गया, तो इसमें सिलेक्शन हो गया।
हम्म।
पैरेलली यूट्यूब पर नाम बनना शुरू हो गया। यूट्यूब सर एक नशा है, वहां पर हर दिन एक ही एल्गोरिदम रहती है कि यार बच्चों का क्या फीडबैक रहा है। यहाँ सेम डे फीडबैक मिलता है, मतलब आप बिजनेस कोच हो, सारा खेल फीडबैक का है, डोपामाइन है।
डोपामीन मिलता तुरंत।
आप जाकर जैसे नीचे फीडबैक देखते हो, बच्चों ने कहा वाह, अरे भाई साहब, इतने में तो मतलब नौकरी का अप्रेजल फीलिंग नहीं देता।
एक्सेलेंट, गजब, छा गए, गर्दा उड़ा दिया। अरे बोले खत्म। अरे सर वो नेता है, वो तालियां ढूंढ रहा है, याद है ना?
हाँ, और ताल बस वही नेता अभी तक जिंदा है ना।
वो नेता वहां से तालियां ढूंढ रहा है।
हाँ हाँ हाँ, वही वही रहा।
वो 120 लोगों की तालियां 120 के व्यू में बदल गई।
हाँ, वही तालियां अभी तक जीवन में चल रही हैं सर।
उस समय पाँच सौ रुपये घंटा आपको मिल रहा था, मतलब बात चल रही थी पाँच सौ रुपये घंटा मिलेगा और वहाँ दस हजार थे।
हम्म।
तो आपने फिर कोई प्राइवेट इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया? कौन सा ज्वाइन किया?
हाँ, तो इसकी स्टोरी बड़ी रोचक है।
ठीक है।
रोचक यूं है कि 2016 में जब इंटरव्यू की तैयारी हम कर रहे थे, तो राजस्थान में एक संस्थान है, नाम है उसका उत्कर्ष।
हम्म। हम्म।
ये इंटरव्यू की तैयारी कराया करते थे और इंटरव्यू की तैयारी कराते थे तो बच्चों को जोधपुर बुलाते थे।
हम्म। हम्म।
तो हमें भी नया-नया शौक था कि यार हम भी देखेंगे इंटरव्यू कैसे होते हैं। पहुंच गए हम जोधपुर। वहाँ पहुंचे तो निर्मल गहलोत सर से मुलाकात हुई और मैं अपनी लाइफ में बहुत लोगों से मिला हूँ, लेकिन निर्मल गहलोत सर के बारे में ये कहना चाहूँगा कि उनसे अच्छा मैनेजर मैंने नहीं देखा। मतलब बहुत लोगों से मिला हूँ, है ना। मैनेजमेंट स्किल उनकी ये अच्छी है कि वो कमिटमेंट के बहुत पक्के हैं। अगर उन्होंने आपसे ये कहा कि ये होगा तो वो होगा, अब चाहे उस काम को करने के लिए उन्हें कुछ भी करना पड़े।
हम्म, हम्म।
उनसे मुलाकात हुई तो हालांकि जाते तो बहुत से लोग हैं, लेकिन मुझसे मुलाकात थोड़ी सी खास हो गई थी क्योंकि अ, मेरा जो इंटरव्यू पैनल था, उस पैनल ने मेरा फीडबैक बहुत अच्छा दे दिया था कि इसका इंटरव्यू औरों को दिखाया जा सकता है। तो मेरा इंटरव्यू वहाँ पर प्रॉपर तरीके से औरों को लर्निंग के लिए सिखाने के लिए पब्लिक किया गया कि और भी सीखें कि इंटरव्यू कैसे देते हैं। तो गहलोत सर से बात हुई तो उनसे मैंने कहा कि मैंने कहा सर मैं ऐसे ऐसे अ, काम करता हूँ कोचिंग फील्ड में, और सर ने कहा कि अंकित जी अगर फुर्सत मिले कभी तो याद करना, साथ काम करेंगे। तो जब मैंने जीएस पढ़ाने का सोचा अटेम्प्ट अगले में, तो मैंने उन्हीं को कॉल किया, एक मैसेज ड्रॉप किया असल में कि सर मैं अंकित अवस्थी हूँ, अगर आप मुझे याद रखते हो तो मैं आपके साथ काम करने का इच्छुक था। और उनकी उस चीज़ ने मेरा आज तक मुझे उनका ऋणी बनाया हुआ है कि उन्होंने मुझे तुरंत प्रभाव से कॉल किया और कॉल में उनकी लाइन थी कि मैं शिवजी के सामने बैठा था और आज भगवान से दुआ कर रहा था कि किसी अच्छे आदमी से मिलाना, और आपका मैसेज आ गया। तो किसी आपसे सफल व्यक्ति का आपके प्रति ये भाव होना, ये मन में तो एक इज्जत बढ़ाया ही, और मन में ये भावना भी लाया कि यार लोग अच्छे वाले जो होते हैं ना वो अच्छे ही होते हैं, बड़े लोग अच्छे होते हैं यार।
सही बात है। हम्म।
तो उन्होंने कहा अंकित जी मैं टिकट भेज रहा हूँ, आप तुरंत जोधपुर की ट्रेन पकड़ लो। मैंने कहा ठीक है सर।
और सर आपकी बात से इसलिए इत्तेफाक भी रखता हूँ, उनसे एक बार दिल्ली में मुलाकात हुई थी मेरी, कोई फंक्शन था, गवर्नमेंट की कोई चीज़ थी, तो वहाँ पे जब हमारी मुलाकात हुई तो वो बोले कि मेरे लाखों स्टूडेंट है पर राहुल जी मैं आपका स्टूडेंट हूँ, आपके थोड़े थोड़े वीडियोस मैं भी देखता हूँ।
हम्म। हम्म। हाँ नहीं वो
तो मैंने कहा अरे सर आप मेरे video देखते हो, धन्य हो गया भाई साहब मैं तो।
नहीं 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 वो बहुत अच्छे अच्छे लर्नर भी हैं वो। मतलब वो खुद जब मैं अ, कोटा गया ना तो जोधपुर जब उनके पास गया तो उन्होंने खुद ने इस चीज़ को एडमिट किया कि मैं खुद सीखता हूँ, पूरे टाइम सीखता हूँ और अच्छे टैलेंट की तलाश में रहता हूँ कि कुछ अच्छे लोग आएँ जिनसे मैं भी कुछ सीखूँ।
हम्म।
और वो बहुत सारी ऐसी सेमिनार्स में जाते हैं सीखने के लिए जहाँ से उन्हें कुछ सीखने को मिले, तो ये उनके अंदर है। तो मैं वहाँ पहुँचा तो उन्होंने कहा यार अंकित जी आप क्लासेस पढ़ाओ और हमने आईएएस का एग्ज़ाम शुरू किया, मतलब कोचिंग शुरू किया है, आप यहाँ पढ़ाओ। मैंने पढ़ाना शुरू किया तो मैं पढ़ाने के लिए खूब पढ़ता और पढ़ा के आता। तो पढ़ना और पढ़ाना, पढ़ाना मेरी स्किल थी जो मुझे आती थी। कंटेंट चूंकि अब तैयार हो चुका था तो वो कंटेंट मुझे डिलीवर करना होता था। बढ़िया से ये सब काम चल रहा था। धीरे धीरे सर ने कहा कि अपन यूट्यूब पर भी चलते हैं क्योंकि यूट्यूब अब नया मार्केट है। अब सोचो कि वो इतने विजनरी कि वो उस टाइम में भी समझ रहे थे कि यूट्यूब आने वाला है।
हम्म, हम्म, हम्म।
मैं इसलिए कह रहा हूँ सफल लोग दूर का सपना बहुत अच्छे से देखते हैं। मैंने कहा ठीक है सर चलो। तो यूट्यूब पर करंट अफेयर्स का जो सिलसिला था, पहले कुछ कोचिंग वाले थे जो करंट अफेयर लेते थे पंद्रह मिनट के लिए। तो उन्होंने कहा कि अंकित जी अपन को पंद्रह मिनट का कोई सेशन लेना है, पर डे लेना है, पंद्रह मिनट का सेशन लेना है। मैंने कहा सर पंद्रह मिनट में तो मेरी कहानी शुरू नहीं होती, इंजन गर्म नहीं होता, <laughs> तो वार्म अप में ही समय लग जाता है।
वार्म अप में टाइम लगता है।
मैंने कहा ये नहीं हो पाएगा। तो बोले यार फिर भी कोशिश करना। मैंने कहा सर मैं ट्राई करूंगा लेकिन पंद्रह मिनट में नहीं हो पाएगा क्योंकि इतना पढ़ लिया मैंने। तो सर मैं क्लास में गया सोचकर पंद्रह मिनट के लिए, पहली क्लास भी एक घंटे पंद्रह मिनट की हुई। तो उन्होंने कहा यार कोई नहीं देखेगा इसको। मैं कहा ठीक है सर। अगले दिन देखते हैं तो यूट्यूब के एल्गोरिदम में वो ट्रेंड कर रही थी।
हम्म।
उनका यूट्यूब स्टाफ दौड़ के उनके पास आया कि सर अपना यूट्यूब video ट्रेंडिंग में चल रहा है। तो बोले क्या बात कर रहा है? बोले हाँ। उन्होंने मुझे बुलाया, अंकित जी क्या किया है आपने? मैंने कहा सर मैं अगर एल्गोरिदम समझने का प्रयास करता हूँ तो मैंने वो किया है जो कोई नहीं कर रहा है। अच्छा यूट्यूब का एल्गोरिदम यही है, मतलब अगर आपको वाकई में यूट्यूब पर अगर अलग से दिखना है तो जो कोई नहीं कर रहा है वो आप कर रहे हो, तो यूट्यूब उसके लिए अलग कैटेगरी ड्राइव कर देता है कि अरे भाई ये नया नया आ गया। सर मैं प्राउडली कह सकता हूँ कि I am the one pioneer one जिसने यूट्यूब पर एक घंटे से ऊपर के करंट अफेयर्स के सेशंस शुरू किए और उसके बाद आ, और डेढ़ सौ से ज़्यादा इस समय यूट्यूब चैनल्स ऐसे हैं जहां रोजाना सुबह एक घंटे का करंट अफेयर चलता है एग्जैक्टली उसी चीज को कॉपी पेस्ट करने के लिए।
हम्म। और ट्रेंड भी रहे। क्या बात, ग्रेट।
तो था कुछ ऐसा, तो हम ट्राई कर अच्छा ये अच्छा होता क्यों चला गया? क्योंकि मैंने जो पढ़ाई की थी ना सर
उसी को निकाल रहे थे आप तो अल्टीमेटली वही है।
और मैं मतलब हर चीज़ की बाल की खाल में मैंने कहा ना पढ़ाता नहीं हूँ मैं, मैं कहानी सुनाता हूँ। आपको पढ़ना है तो आप निकाल लो इसमें से। तो वो चीज़ चलती चली गई और 30 में से 25-25 दिन मेरे यूट्यूब video ट्रेंडिंग में रहने लगे। तो एक नया नाम बन गया वहाँ ट्रेंड गुरु। तो निर्मल सर कहते ही ये थे कि तुम यार ट्रेंड गुरु सेट हो गए हो। पर मेरे साथ एक बहुत बड़ी दिक्कत वहाँ आने लगी सर जोधपुर में। एक तो पानी चेंज हो चुका था, अलवर का और जोधपुर के पानी में बड़ा डिफरेंस। और मेरी तब दूसरी बेटी हुई थी, छोटी थी वो, तो एक होम सिकनेस बहुत ज़्यादा वो होने लगी। मैंने कहा मैं परिवार के बिना रह नहीं पा रहा हूँ और मैंने सर से कहा, मैंने कहा सर मेरा हो नहीं पा रहा है, मुझे जाना पड़ेगा। बोले यार तुम्हारे लिए तो सारा सेटअप सेट किया था, अब तुम जाओगे। तो मेरे लिए मैं जिस समय काम कर रहा था उसी समय एक डाउट बताने वाले फैकल्टी हुआ करते थे। तो सर ने कहा कि मैं उनको तुम्हारी क्लासेस दे देता हूँ। मैंने कहा हाँ सर, वो आप काम कर सकते हो। तो सर के ही एक और स्टूडेंट रहे वहाँ पर, कुमार गौरव जिनका नाम है, वो उस समय जब मैं वहाँ पढ़ा रहा था तब वो डाउट लिया करते थे।
हम्म।
तो सर ने कहा कि मैं तुम जा रहे हो तो मैं इनको क्लास में उतार देता हूँ। मैंने कहा आप उतारिए। फिर मैं जयपुर आया और जयपुर क्योंकि मैं बॉर्न एंड बॉटअप, भले ही मैं गांव में रहा हूँ लेकिन मेरा ननिहाल और मेरा जन्म भी इवन जयपुर में ही हुआ था।
ओके।
तो यहाँ आकर के सर फिर तब तक अनअकैडमी आ चुका था, तो मैंने अनअकैडमी ज्वाइन किया। अनअकैडमी ज्वाइन किया तो अनअकैडमी की जर्नी बहुत अच्छी रही और मैंने लगभग चार साल उसके साथ काम किया। और अनअकैडमी में जब काम किया तो उनके यहाँ पे भी फिर मैंने करंट अफेयर्स पे बहुत काम किया और एक चैनल बनाया वाईफाई स्टडी 2.0 करके, लगभग छः मिलियन सब्सक्राइबर मैंने वहाँ पे डेवलप किए और पैरेलली जो और छोटे-छोटे यूट्यूब चैनल्स होते हैं वो डेवलप किए।
क्या बात।
लगभग दस मिलियन का डिस्ट्रीब्यूशन मैंने अनअकैडमी पे डिराइव किया।
मतलब एक करोड़ लोग उस समय फॉलो करते हैं आपको अलग अलग चैनल्स पे।
हाँ, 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 चैनल्स पे फॉलो कर रहे थे। तो फिर ये हुआ सर, और इस बीच में गवर्नमेंट जॉब का रिजल्ट आ गया। रिजल्ट आ गया तो सिलेक्शन हो गया। सिलेक्शन हो गया तो इधर ट्रेनिंग चलना शुरू हो गई, तो मेरे से फिर वो अनअकैडमी संभल नहीं पा रहा था।
हम्म।
तो मैंने उनको विदा किया। मैंने कहा सर सॉरी अब मैं कर नहीं पा रहा हूँ, तो मैं अपना करूँगा, मतलब मैं निकलता हूँ। तो फिर मैंने ट्रेनिंग की। ट्रेनिंग के बाद में फिर सर अपना करने का मन कर गया कि अपना करते हैं, क्योंकि अब ज़रूरत के लिए नहीं कर रहा था, मन के लिए कर रहा था कि हाँ बंदर की गुलाटी है ना, मतलब मेरे से चुप नहीं रहा जा रहा है।
तो मन है कि भाई बंदर की गुलाटी मारने की आदत है, किधर मारे?
तो मेरे से जब चुप नहीं रहा जा रहा है तो फिर मैंने कहा कहाँ कुछ तो निकालेंगे ना। अच्छा, उनकी भी प्रोटोकॉल्स हैं अनअकैडमी के कि भाई किसी सर्विंग व्यक्ति को साथ में नहीं ले सकते। अच्छा, मेरे साथ भी केस यही था सर कि मतलब मुझे बोलना है, अब मुझे प्लेटफॉर्म चाहिए। मेरी आदत पड़ गई, मैं इतने साल से पढ़ा रहा हूँ, पंद्रह साल से, तो वो मेरी आदत में शुमार हो गया।
हम्म।
तो वो करते करते आज भी मैं वही काम कर रहा हूँ सर।
ग्रेट।
सर बस मेरा एक नॉर्मल जॉब से रिलेटेड एक सवाल था कि एक जो होता है ना कि तैयारी करते टाइम जैसे वो जो यूपीएससी में बताया ना, सपने दिखाते हैं ऐसा होगा, ये होगा, ये होगा, वो होगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो वो तो क्या सपने के साथ तो आए और जब जॉइन किया तो लगा वो वाले सपने हैं, नहीं है, क्या है इसका मतलब वो ना expectation versus reality of government job जिसको आप पहले तो चाहते भी नहीं थे, लेकिन जब घर वालों ने किया एंड इसमें सेकंड क्वेश्चन जोड़ देता हूँ, जब वो गवर्नमेंट जॉब मिल गई और जब गाँव में गए, तो फिर गाँव में कैसा क्या सम्मान, कैसा क्या प्यार, वो वाली चीज़।
हम्म। hmm hmm. हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म। हाँ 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 ये ये बात बहुत ये बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जानना हाँ। सर मुझे गवर्नमेंट जॉब मिली आबकारी अधिकारी। अब ये क्या होता है मैं थोड़ा सा समझाता हूँ आपको। राजस्थान के अंदर शराब को नियंत्रित करने की ज़िम्मेदारी आबकारी की है कि अवैध रूप से शराब वितरित ना हो, बिके तो सरकार की लाइसेंस वाली दुकान से बिके।
ठीक है।
अब ये आबकारी किन्हीं और कारणों से समाज में बहुत ज़्यादा बेइज्जत है। मतलब लोग ये मानते हैं कि इसके लोग भ्रष्टाचारी होते हैं, क्योंकि हर दूसरे महीने एक आदमी आबकारी का ट्रैप होता है रिश्वत लेते हुए, और और करप्शन का काफ़ी अच्छा स्तर है इसके अंदर।
हुँ, हुँ।
समाज के अंदर इसकी अगर बात की जाए तो ये भ्रष्टतम डिपार्टमेंट्स में से एक काउंट किया जाता है। एक दुर्भाग्य है, और दुर्भाग्य ये है कि हमारे समाज में भ्रष्टाचार को बहुत प्रमोट किया जाता है। मैं मैं इस चीज़ पर ना एक बहुत अच्छी लाइन बोलता हूँ सर, हमारे समाज में भ्रष्टाचार एग्जिस्ट ही ना करे अगर लोग भ्रष्टाचार को ढिंडोरे की तरह प्रचारित ना करें। क्यों सर? मैंने अपनी मेहनत से जयपुर में एक बहुत बढ़िया घर बनाया, अपनी श्रद्धा अनुसार जो मैं अच्छा कर सकता था मैंने वो किया। उसमें मेरी नौकरी का कोई भी कंट्रोल नहीं था, मतलब मैं नौकरी मुश्किल से ज्वाइन किए छः सात महीने हुए होंगे। मैंने मतलब काफ़ी पैसा खर्च किया अपने हिसाब से। मेरे रिश्तेदार आए, रिश्तेदार आकर के घर देखे, आपस में बैठ के महिलाएँ बातें कर रही हैं, और महिलाओं की जो बातें हैं ना वो सुनने लायक हैं। महिलाओं की बातें ये हैं, महिलाओं की बातें हैं।
वो होती है।
और मुझे कैसे पता चला, मेरी स्टाफ की एक महिला अपने बच्चे को वहीं पे सुला रही थी, तो उन्हें ये नहीं पता था कि ये महिला है कौन।
हाँ।
उनको लगा कि और कोई रिलेटिव होगा, तो महिलाएँ बातें कर रही हैं। पहले तो कुछ भी नहीं था इनके पास, जब से आबकारी में लगे हैं ना, ट्रक की ट्रक आ रहे हैं।
हाँ।
अब अच्छा, हाँ, अरे भाई साहब मैं बोल रहा हूँ कि लोग आके कई बार तो ये पूछते हैं कि मशीन कहाँ रखी है, नोट गिनने की मशीन कहाँ रखी।
4 आदमी रखे नोट गिनने के लिए। हाँ। अब उसको बोलो मशीनें के लिए अलग जगह है। वो ब 20 कमरे की फैक्ट्री अलग है।
तो मैं आपसे कह रहा हूँ सर कि आप सोचिए कि जिस मैं सर आप ईमानदारी मानेंगे कि मैं अपने सरकारी ऑफिस में भी पानी की बोतल खुद की लेके जाता हूँ। मतलब एक अंदर मैंने ये भाव विकसित किया कि यार ठीक है, अंदर से अंतरात्मा तो पवित्र रख लो, ठीक है, मतलब जो चीज़ें हैं अपनी, लेकिन समाज किस नज़रिए से देख रहा है, मेरी पूरी मेहनत को उन्होंने मेरी नौकरी से नाप दिया।
हुँ। हुँ।
मैंने अभी कुछ दिनों पहले हमारे, हमारी कंपनी बहुत अच्छा काम आज सर मेरे पास नब्बे लोग काम करते हैं और थर्टी फाइव टीचर्स पढ़ाते हैं हमारे संस्थान में। मेरी वाइफ बहुत अच्छे से मेरी कंपनी रन कर रही है। वही वाइफ जिसने मेरे को बैक किया था कभी, आज वो मेरी इतनी बड़ी ताकत है कि आप तो बस अपना फ्रस्ट्रेशन निकालते रहो यूट्यूब पे, बच्चों को तो हम संभाल लेंगे।
हम्म, हम्म,
तो आज सर मतलब हम लोग बहुत अच्छे से अपनी कंपनी चलाते हैं और लोग पढ़ते हैं, हम पे ट्रस्ट करते हैं। हम बहुत मतलब आप यकीन माने कि अफोर्डेबल एजुकेशन के नाम पर कम पैसे में बेहतरीन कंटेंट कैसे दिया जा सकता है। और यूट्यूब के साथ एक बहुत बड़ी चोट क्या रही ना एडटेक के केस में सर, प्रोमिसेस तो बहुत हुए लोगों के द्वारा, कभी पूरे नहीं किए गए।
हम्म, हम्म, हम्म।
हमने प्रोमिसेस में कहा कि एक साल में कोर्स करा देंगे, हमने एक साल में दो बार कोर्स कराया, प्रॉमिस नहीं, ओवर प्रॉमिस पूरा किया। और उसका फीडबैक इतना अल्टीमेट है कि माउथ पब्लिसिटी है लोगों के पास। कोर्सेज दुनिया निकालती है इस तरह से कि एडमिशन ले लो, हम निकालते हैं कि सात दिन ही एडमिशन ओपन है बस, इसके बाद एडमिशन नहीं होगा। फिर कॉल इस बात के होते हैं कि महाराज थोड़े दिन और खोल दो, हमारे पास पैसे की व्यवस्था नहीं है। मतलब आप इस तरह से सोचिए कि हम लोगों ने एक अलग तरह का सिस्टम क्रिएट किया। एनीवे, तो हमारी अभी थोड़े दिन पहले आपने गांव की बात की, तो हमारी अपनी पाठशाला जो हमारा एक और यूट्यूब चैनल है और हमारा एप्लीकेशन है उस नाम से, उसकी एनिवर्सरी थी। तो उस पर मैंने गांव के अंदर एक मतलब सामाजिक कार्य के लिए धर्मशाला का निर्माण करवाया। उस पर भी लोगों का क्या तर्क था, ये दूसरा ट्रक था।
ये दूसरा ट्रिक था। वो सर मैं इसमें एक चीज़ बताता हूँ आपको इसमें मेरा तो गवर्नमेंट जॉब को कोई लेना देना भी नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा सा धार्मिक ज़्यादा हूँ।
हम्म, हम्म,
तो मैं हर महीने कुछ ना कुछ फंक्शन की, अरे अभी फाक कर लो, चलो अब सहस्त्रघट कर लो, अब भगवान का अभिषेक कर लेते हैं, अभी अब पोष बड़े कर लेते हैं, अन्नकूट कर लेते हैं, करते रहते हैं।
हम्म, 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 बिल्कुल चलते हैं सर ये। हम्म।
तो लोग कहते हैं कि क्या होता है कि जो दो नंबर का पैसा होता है ना, वो बीच-बीच में धर्म करना जरूरी है।
हाँ, इसलिए धर्म करते हैं ये। बिल्कुल, बिल्कुल,
तो लोग कहते हैं कि इधर पाप कर रहे हैं तो फिर बीच-बीच में पापियों को थोड़ा धर्म करते रहते हैं ये पापी लोग, ताकि इनका बैलेंस बना रहे।
बिल्कुल। यही, यही एग्जैक्ट, एग्जैक्टली।
तो मैं पैसे इसलिए खर्च करता हूँ धर्म में ताकि मेरे पाप का बैलेंस बन जाए।
<laughs> अब वही है, मतलब परसेप्शन की कहानी है सर, अब इसको कैसे तोड़ सकते हैं आप?
ये कहा जा रहा है जनता की तरफ। बढ़िया।
तो खैर फिलहाल के लिए तो यही है सर।
तो अब जब गांव गए तो अब बन, मिल गई नौकरी, पिताजी का रिएक्शन, गांव का रिएक्शन क्या रहा?
हम्म, हम्म।
फिर तो सम्मान सम्मान साफे आफे खूब पहनाए गए होंगे।
हाँ, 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 बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। इसमें सर एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है और वो स्टोरी ना मतलब सबको इसलिए सुननी चाहिए क्योंकि समाज को भी अपना दायित्व पता होना चाहिए कि वो अल्टीमेटली प्रोड्यूस क्या कर रहा है। अब मैं क्यों बोलता हूँ इस कहानी को, ऐसे सुनो। मुझे किसी ने कभी कहा था कि तुम सरकारी आदमी होते तो बढ़िया होते हैं। अब सब हम गजेटेड आदमी बन गए। अब गजेटेड आदमी के सम्मान के लिए गांव में बुलाया गया। गांव में बुलाया गया तो गांव में बड़ी सी सभा इकट्ठी की गई। उसमें गांव के बहुत सारे लोग, महिलाएं, पुरुष सब, और उसमें हमें मंच पर बिठाया गया और हमारा सम्मान वहाँ के जो परिवार के काफ़ी गांव, गांव के गणमान्य लोग हैं उनके माध्यम से करवाया गया। मेरे जैसे कुछ और लोग भी थे जिनका सिलेक्शन हुआ था।
मुझसे कहा गया कि आप मंच पे आके कुछ बातें कहिए। हमने कहा कि टीचर को मंच दे दिया आपने। हमने कहा कहते हैं। <laughs> हमने कहा साहब बात यह है कि आज जो ये सम्मान आप मुझे दे रहे हैं, ये सम्मान लग रहा है आपको कि आप मुझे दे रहे हैं, असल मायने में मैं मेरी इस फ्रस्ट्रेशन को आपको मंच के माध्यम से निकाल रहा हूं कि आपने मेरी जिंदगी खराब कर दी। लोग हैरान, जिंदगी खराब कर दी? बोले कैसे खराब कर दी? मैंने कहा आपने जो ये साफा पहनाया है ना, इस साफे की चाह में मैं वो नहीं कर पाया जो मैं खुद से करना चाहता था। मैं एक बहुत सफल एंटरप्रेन्योर हो सकता था, एक मैं बहुत अच्छा यूट्यूब क्रिएटर हो सकता था, मान लो यूट्यूब ना भी आया होता मैं एक बहुत अच्छा टीचर हो सकता था, मैं बहुत से लोगों की जिंदगी बना रहा होता, पर इस समाज ने मुझसे सरकारी नौकरी की जो अपेक्षा रखी ना, मैं उसके पीछे अपनी जिंदगी का एक बहुत बड़ा टाइम देता चला गया। परिणाम क्या निकला कि मैंने अपनी एनर्जी कहीं और मोड़ दी और वो एनर्जी मुझे आज एक फिक्स सैलरी वाली जॉब में लाकर छोड़ दी।
हम्म।
मैं तो सफल हो गया इस काम में, चलो मेरे अंदर थोड़ा सा चुन्नू भर टैलेंट था, लेकिन अब जो मुझको देखकर और जो बर्बाद होने वाले हैं ना इस भीड़ में, उनके लिए अब मेरा ये मैसेज है। बोले सब बर्बाद कैसे होंगे? मैंने कहा बर्बाद इसलिए क्योंकि इनको भी आपसे समाज में यही इज्जत चाहिए।
नहीं, ये बोलेंगे कि देखो ये भैया सापा पहने ना, ऐसा तुमको बनना है, ऐसा तुमको, तो अभी सौ बच्चों के सपने और गए।
हाँ, तुमको बनना है, हाँ, सौ के सपने और चलेगा। मैंने कहा उनमें से भी हो सकता है कि कोई बहुत अच्छा हल्दीराम बनता, हो सकता है कोई बहुत अच्छा बीकाजी भुजिया बना के बेच रहा होता। अजय साहब मैं कह रहा हूं अपने शहर में ही सर कितनी मिठाइयों की दुकानें हैं, अरबोपति हैं, मतलब आप जैसे कई सीए लगते होंगे उनका सिस्टम संभालने में, फर्म लगती हैं।
हैं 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 लगते होंगे।
अब जब वो फर्म संभाल रही है सारे सिस्टम को, वो भी तो बिजनेसमैन बने होंगे ना सर, उनको भी तो किसी ने कहा होगा कि भाई धंधा कर। सर एक बहुत बड़ी आयरनी है, हमारे देश में जो बेरोजगारी है ना, उसमें से 80 से नब्बे पर, अस्सी से पिचासी परसेंट के आसपास की आबादी वो है जो केवल सरकारी नौकरी की तैयारी या उसके ख्वाब देखने के कारण बेरोजगार है।
मतलब वो कुछ चाहे तो अभी आज नौकरी लग जाए, चाहे तो आज दुकान खोल के दस को रोजगार दे दे, पर वो करा नहीं तैयारी।
आराम से। सर इंटरेस्टिंग बात देखो, एक बार प्रधानमंत्री का बयान आया, नरेंद्र मोदी जी का, कि पकौड़े बेच लो उसमें भी रोजगार है।
हम्म।
हमारी जनता उसको बहुत नेगेटिव सेंस में ले गई।
हम्म।
नेगेटिव सेंस में क्या ले गई? प्रधानमंत्री होकर पकौड़े बिकवा रहे हैं, यों नहीं कि कुछ स्किल डेवलप करें। सत्य है, प्रधानमंत्री से अपेक्षाएं भी होनी चाहिए, स्किल की बात की जानी चाहिए, बहुत सी बातें की जानी चाहिए। अब उसमें से वो तथ्य हटा दो, अब उसको दूसरे तरीके से लेते हैं। प्रधानमंत्री कम से कम उनको तो राह दिखा रहे हैं ना जो 80 परसेंट, एक परसेंट से भी कम के इंतजार में बैठे हुए हैं। सर 25 से 30 साल तक की उम्र का बच्चा एवरेज इंडिया में कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा है।
मतलब वो देखा जाए तो वो दुनिया कह रही है एक तो कि भारत में डेमोग्राफिक डिविडेंड है, देखो कितनी युवा जनता कितनी, अरे वो युवा कर क्या रहा आके तो देख लो एक बार कि वो युवा ने आके कर क्या लिया।
हम्म। हाँ।
अगर वो युवा मान लो कि अच्छी कोडिंग कर रहा है, अच्छी सेल्स कर रहा है, एक बिजनेस बिल्ड कर रहा है, एंटरप्रेन्योर बन रहा है, तो तो फिर भैया देश को आगे लेके जा रहा है।
हम्म। सर मैं छोटा सा उदाहरण देता हूं आपको।
लेकिन हाँ, वो तो तैयारी कर रहा है।
मेरा शहर अलवर है, मेरे अलवर में टूरिज्म की इतनी अपॉर्चुनिटी है ना सर, कि अगर 100 बच्चे भी इकट्ठे होकर के एक ट्रैकिंग का ग्रुप बना लें और एक वेबसाइट लॉन्च कर दें।
हम्म।
गेटिंग my point?
Got it.
कि अलवर के दिल्ली से मात्र सवा सौ किलोमीटर की दूरी पर है। सवा सौ किलोमीटर की दूरी पर किसी को भी ट्रैकिंग चलनी है तो अरावलीज की ट्रैकिंग कराएंगे, ट्रैक करते ही आप सरिस्का में एंट्री कर जाएंगे। इतनी प्राइम लोकेशन है हमारी। अगर 100 लड़के मिलकर के ट्रैकिंग का ग्रुप चलाने लगे, आपको क्या क्या लगता है सर, ट्रैकिंग के लिए लोग नहीं मिलेंगे?
भर भर के मिलेंगे, ढूंढ रहे हैं लोग, कहाँ करें।
भर भर के लोग मिलेंगे सर। ट्रैकिंग प्लस कैंपिंग, मैं कह रहा हूं सर, हमारे देश में इतनी डाइवर्सिटी है ना, हर आदमी के पास अपॉर्चुनिटीज ही अपॉर्चुनिटीज हैं कमाने के लिए। मैं अभी सर बीएचयू गया था, बनारस गया था, वहाँ बीएचयू के बच्चों के साथ में संवाद हुआ। वो बच्चे पूछने लगे कि सर हम अपने लिए भविष्य में क्या करें। मैंने कहा यार ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज जैसे यूनिवर्सिटीज़ को घुमाने के लिए बच्चे पैसे लेते हैं।
हम्म।
आप जानते होंगे सर, इंडिया के बहुत से बच्चे वहाँ जब पढ़ने जाते हैं ना, वो क्या करते हैं, पॉकेट मनी के लिए जो बाहर के लोग आते हैं उनको घुमाने के लिए गाइड बन जाते हैं कि आओ आपको मैं यूनिवर्सिटी घुमाऊंगा, कैम्ब्रिज घुमाता हूँ।
कैम्ब्रिज घुमाता हूँ,
और सारे की देखो यहाँ पर ये साइंटिस्ट था, यहाँ पर ये व्यक्ति था, यहाँ पर ये नोबेल लॉरेट था, घुमा करके और पैसे लेके साइड में हो लेते हैं। मैंने कहा बीएचयू का कितना वाइब्रेंट इतिहास है,
बीएचयू है, काशी कम, हाँ यार,
काशी इटसेल्फ। और मैंने कहा आप पर एक ब्रांडिंग और लगी हुई है, क्या बीएचयू के स्टूडेंट हैं? लोग ट्रस्ट और करेंगे कि बीएचयू वालों ने समझाया हमें। मैंने कहा बनाओ ना कुछ ऐसा ऐसा सिस्टम बनाओ ना, केवल एक ही सिस्टम थोड़ी है।
वो माइंडसेट। अच्छा, जितने भी बड़े एंटरप्रेन्योर है वो माइंडसेट बचपन से ये था कि यार कुछ करें कुछ करें।
हाँ मैं यही बोल रहा हूँ।
यहाँ पे है कि बस पढ़ें।
हाँ सर, माइंडसेट से मैं एक चीज और आपको याद दिलाता हूँ।
अरे भाई।
अपन लोग बाहर बैठ के चर्चा कर रहे थे गुजरात वर्सेस राजस्थान की।
हम्म।
गुजरात में इलेवेंथ क्लास का बच्चा भी सिम बेचने में शर्म नहीं करता, और यहां पर आप सिम बेचने का नाम ले दो कि सिम बेचने का काम करता है, लोग ऐसे समझते हैं जज कर लिया यार इसने तो शादी नहीं होगी इसकी तो सिम बेचता है।
हम्म।
तो मतलब यह है कि समाज को यह बहुत अच्छे से डिराइव करना है कि वो किसका सम्मान कर रहा है। और एक बार, और समाज सर हमसे शुरू होता है, इसीलिए जो अंकित इंस्पायर्स इंडिया करके हमने यूट्यूब चैनल चलाया ना सर, इसमें हम लोग इंस्पायर्ड इंडियन करके एक अवार्ड लेके आए हैं।
ओके।
और उसमें हम क्या कर रहे हैं कि ऐसा कोई भी आदमी जो 10 से अधिक लोगों को अपने विवेक से नौकरी दे रहा है, जिसको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिला था, लेकिन वो अब अपने दम पर 10 लोगों का घर चलाता है, क्यों नहीं होना चाहिए सर सम्मान उसका?
होना चाहिए सर, हंड्रेड परसेंट।
क्यों नहीं उसको साफा पहनाया जाना चाहिए सर?
भाई मैं तो सर एक चीज़ और कहता हूँ, इनफैक्ट मेरी क्लासेस में मेरा बहुत फेमस है कि जय जवान जय किसान जय व्यापारी।
हाँ हाँ हाँ
जय व्यापारी मैं इसलिए कहता हूँ कि जय व्यापारी होगा तो देश बदल जाएगा। क्योंकि अगर आज की भाई आप समझो ना, आर्थिक ताकत, विश्व की आर्थिक ताकतें अमेरिका किसके पीछे?
सर, टैक्स देता है। हाँ
अर्थ के पीछे।
सर,
फिर चाइना ने राइज किया किसके पीछे? अर्थ के पीछे।
इंडिया अपने जीडीपी का 22% इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च कर रहा है।
हम्म।
इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च करने के लिए पैसा इंडियन गवर्नमेंट सेलिब्रेट करती है कि we have achieved milestone of one lakh crore in one month in GST. आप जो ये सेलिब्रेशन कर रहे हो ना, ये टैक्सेशन का सेलिब्रेशन है।
हम्म।
टैक्स तब डिराइव होता है जब आप कमाते हो।
कमाओगे तो तब ना जब भाई आप धंधा करोगे। बोले नहीं साहब सरकारी नौकरी से भी कमाएँगे। तो भाई 80% जनता 1% की तैयारी में लगी है।
नहीं सर, सरकारी नौकरी में मैं कोई अगेंस्ट नहीं हूँ सरकारी नौकरी के, लेकिन मैं व्यापार का प्रो तो हूँ, तो व्यापार में बताता हूँ।
अरे सर मैं भी प्रो हूँ और मैं सबके लिए कहना चाहता हूँ।
मैं बोलता हूँ कि भाई संत, मैं कहता हूँ कि व्यापारी तो संत है।
हम्म।
बोले सर ये संत क्यों है?
हम्म। हम्म।
मैं ऐसा कहता हूँ संत सबका भला करता है, फिर खुद का भला करता है।
हम्म।
तो व्यापारी ने अगर आज की डेट में कहा कि यार मैंने महीने का एक लाख का प्रॉफिट कमाया, उसके एक लाख के प्रॉफिट के लिए क्या क्या हुआ है बैकग्राउंड में देखो।
हम्म। हम्म।
उसने एक लाख का प्रॉफिट बाद में कमाया, सबसे पहले जिस जगह पे व्यापार किया उसको किराया दिया, पूंजी को उसने सबसे पहले उसने जगह को किराया दिया, फिर सेकंड उसकी जो पूंजी लगी थी किसी और की, बैंक से उधारी ली या किसी और से ली, उसको पूंजी को ब्याज दिया।
हम्म। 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 हम्म।
फिर उसके नीचे जो 20 लेबर 20 एम्प्लॉय काम कर रहे थे उनको भाई साहब तनख्वाह दी।
हम्म।
फिर जितने भी वेंडर लग रहे थे, चाय वाला था उसको पैसे दिए, फिर उसने सफाई वाले को पैसे दिए, फिर उसने वहाँ पे प्रिंटर वाले को पैसे दिए, फिर उसने जिससे माल खरीदा था उसको पैसे दिए, कस्टमर की सेवा की।
हम्म। हम्म।
इतना सबका भला करने के बाद वो जब कई कस्टमर का भला करता है, कई वेंडर का, कई एम्प्लॉय का, फिर सरकार को टैक्स देता है, इसके बाद उसके घर में एक लाख आए।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
और अगर बात करते हैं गवर्नमेंट जॉब में भी तो एक लाख आए, तो उसको एक लाख आ गए हैं।
हम्म। नहीं सर, गवर्नमेंट जॉब बुरा नहीं है।
पीछे क्या हुआ?
इसको एक लाइन में ऐसे क्लियर करते हैं हम, सब गवर्नमेंट जॉब में नहीं हो सकते, पॉइंट वन।
हाँ सही बात।
गवर्नमेंट जॉब के बिना देश चल नहीं सकता, पॉइंट टू। लेकिन क्या हम सभी उसके लिए अपनी जिंदगी खराब कर दें, बहस इस बात पे हो रही है।
भाई अगर तुम्हारा अंदर से मन है, जैसे वो जो आदमी जुझारू है ना,
मन की भी बात नहीं है सर। अगर आदमी है ना एक दो अटेम्प्ट में कहीं आसपास पहुंच जा रहा है, ठीक है, नहीं पहुंच पा रहा है ना, इज्जत से सम्मान के साथ छोड़े और उस नॉलेज से कोई ना कोई काम चला ले। मैं बच्चों से यही बोलता हूँ, फर्स्ट अटेम्प्ट दिया, आपको लगा कि मैं फर्स्ट अटेम्प्ट में कुछ कर पा रहा था, कर गए, ठीक है, नहीं कर पाया, अगले अटेम्प्ट में ये ट्राई कर ले कि पिछले वाले से मैंने स्कोर बढ़ाया है कि घटाया है। अगर पुराने के बराबर स्कोर रह गया ना, छोड़ देना तैयारी, क्योंकि एक साल में जो ग्रोथ नहीं मिली आगे भी नहीं मिलने वाली, दी और दी एंड।
सही बात है।
इस चीज को लेकर ईगो इतना हावी ना कर लें कि अब मुझे इसी चीज से पहचाना जाए। नहीं भाई, मेरे जीवन में 1000 प्रयास करूंगा, कुछ तो बनेगा।
और ये बीच बीच में जो सीरीज आ जाती है, ट्वेल्थ फेल आ जाता है, एस्पिरेंट आ जाता है, ये बच्चा कुछ भी कर देता है।
अब सर इसके पीछे की गणित तो आप व्यापारी हो जानते हो, मैं नाम ले लेता हूं।
हाँ हाँ हाँ। Sponsored by X Y Z है, स्पॉन्सर्ड बाय एक्स वाई जेड है।
स्पॉन्सर्ड होती हैं सर, वो कोचिंग का नाम लेके चलती हैं, कोचिंग का विज्ञापन लेके चलती हैं, कोचिंग वाले प्रमोट कराते हैं। अब जब उनको प्रमोशन कराना है, प्रमोशन के लिए पैसा लेना है, उनकी तो फसल है ना सर, वो व्यापारी हो आप।
सही बात। अरे हम तो, मैं तो पहले ही बोल दिया, मैं कहा सर या तो स्पॉन्सर्ड है तो बीच बीच में लगता नहीं थोड़ा हवा कम हुई, दे एक पिक्चर।
हाँ, मतलब कुछ।
वो पहले था जैसे आ, ये मार माल बोलो से स्टार्ट हुआ था कि सिगरेट को कैसे पॉपुलराइज करें, बोला हीरो को पीते हुए दिखा दो, हीरो जब निकलता है ऐसे करता है, ये लो भाई साहब हो गए लीगलाइज।
हम्म, हम्म। हम्म। हाँ। हम्म, हम्म, बिल्कुल हो गई।
तो जो भी चीज़ तुमको समाज में स्थापित करा देनी है ना, वो हीरो से करवा दो।
बिल्कुल साइलेंट मार्केटिंग है ये, मतलब इसके अंदर आप कभी भी डायरेक्ट नहीं बोल रहे होते, इनडायरेक्टली आप सब कुछ कह दे रहे होते हो।
हाँ डन।
तो सर अभी मुझे एक आप में पैरेलल दिखता है, जैसे अभी अनअकैडमी में थे आप और फिजिक्स वाला भी जो रिसेंटली यूनिकॉर्न बन गया, तो कुछ पैरेलल देखते हैं उसमें।
हम्म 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 हम्म
उनका पहले यूट्यूब चैनल था वो अच्छा, और वो उनका पॉपुलर थे वो अपने आप में।
हम्म हम्म हम्म
फिर उन्होंने यूट्यूब चैनल से पढ़ाना चालू किया, फिर पढ़ाते पढ़ाते उन्होंने खुद का काम चालू किया, स्टार्टअप में आए, यूनिकॉर्न बन गए दोनों के दोनों।
हम्म हम्म हम्म
अब सर उस पर आपसे सवाल कि अब आपका भी यूट्यूब चैनल है, आप भी पढ़ा रहे हैं, आप भी पॉपुलर हैं, तो क्या स्टार्टअप की तरफ मुड़ने का, यूनिकॉर्न बनने का विचार?
हम्म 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 हम्म। सर मैं इसके लिए एक लाइन बोलता हूँ कि मुझे यूनिकॉर्न नहीं पॉपकॉर्न रहने में मज़ा आता है।
बोलिए। हाँ हाँ।
और पॉपकॉर्न क्या है वो सबके लिए फिजिबल है। और फिजिबल है इसका अर्थ ये है कि सर वो अफोर्डेबल तरीके से लोगों तक पहुंच जाता है।
अच्छा। हम्म।
दिक्कत यूनिकॉर्न होने में भी नहीं है। सर मैं महात्मा गांधी जी की एक लाइन कोट करता हूँ। बहुत बार लोग पूछते हैं कि महात्मा गांधी जी क्या थे, कैपिटलिस्ट थे या कम्युनिस्ट थे?
हम्म।
और बहुत सारी रिसर्च हुई है इस बात को लेकर के कि महात्मा गांधी जी का थॉट प्रोसेस क्या था, मतलब वो देश को किस दिशा में देखना चाहते थे। क्योंकि देश ने लड़ाई लड़ी थी स्वतंत्रता की उनकी लीडरशिप में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट, उसके अगेंस्ट लड़ाई लड़ी थी जो कि कैपिटलिस्ट कंपनी थी, उसके खिलाफ आप लड़ाई लड़ रहे हो, आप लीडर हो, आप क्या चाहते हो पर्सनली, कंपनियां रहें कि ना रहें। महात्मा गांधी जी से जब ये सवाल पूछा गया तो उन्होंने आंसर दिया कि मैं चाहता हूं कि कंपनियां रहें लेकिन वो ट्रस्टीशिप विचारधारा की पालना करें। अब ये क्या होती है? ये फिलॉसफी है सर कि अगर कोई कंपनी अपनी आवश्यकता भर का पैसा अपने पास रखे, बाकी को समाज पर लगा दे, तो कंपनियां बुरी नहीं होती।
हम्म। टाटा, टाटा ग्रुप।
टाटा, इसीलिए टाटा उस जमाने के चल रहे हैं, बिड़ला उस जमाने से चले आ रहे हैं। ठीक है, अब एक पॉइंट और ऐड करते हैं, मुझसे जुड़ा हुआ सवाल है इसलिए मैं बात कर रहा हूं। यूनिकॉर्न वर्सेस पॉपकॉर्न, जिसमें मैं अपने आप को पॉपकॉर्न कहता हूं, उसके पीछे का रीजन क्या है? ये जितने भी लोग यूनिकॉर्न बने हैं ना, ये अपने पैसे से नहीं बने सर, ये फंडिंग से बने हैं।
सही बात है।
फंडिंग में पीछे मदारी बैठा होता है और आप बंदर होते हैं सर, और बंदर को मदारी नचाता है। उस मदारी को यह नहीं पता है कि इस सीजन में कौन से पे नाचता है। मोर बसंत देखकर नाचता है, बारिश देखकर नाचता है, कि बस ओले पड़ रहे हैं तो नाचना शुरू करता है।
हम्म।
मदारी को कोचिंग फील्ड के बारे में कुछ नहीं पता है। एडटेक का जो बुरा समय आया है ना, तो इन मदारियों के कारण आया है सर। इन मदारियों ने कहा इन कोचिंग वालों से, मैं नाम नहीं लूंगा किसी का भी, हर महीने लास्ट महीने इतने करोड़ की सेल थी, इस महीने इतने करोड़ की लाओ।
हाँ, हाँ।
बोले महाराज एग्जाम का समय गया, पेपर था इसलिए सेल थी, पेपर निकल गया, अब सेल नहीं है। मैं नहीं जानता, मास्टर से कहो सेल्समैन बन जाए।
हमें तो चाहिए।
अब बेचारे मास्टर पढ़ाने से ज्यादा रील बना रहे हैं।
सर वो मुझे इसमें एक याद आ रहा है मास्टर हमारे, इनको लगेगा तो फुट लगा दिए वो कि अरे बेटा मैं इतने से लाइक के लिए थोड़ी पढ़ा रहा हूँ, बेटा और लाइक चाहिए, और लाइक चाहिए, इतने से लाइक के लिए थोड़ी पढ़ा रहा हूँ।
हाँ। एक हमारे मित्र हैं धांसू सर, अगर नाम जानते हो तो, आग लगा देंगे, आग लगा देंगे, आग लगा देंगे, पांच हजार लाइव चाहिए, पांच हजार लाइव चाहिए।
दासू सर है वो। हाँ हाँ। वो, वो उन्हीं की बात कर रहा हूँ मैं।
तो फिर तो पॉइंट है सर, हाँ, तो टीचर को सेल्समैन बना दिया।
तो भाई वो टीचर हो गया सेल्समैन।
इस पूरी एडटेक ने टीचर को सेल्समैन बनाया। और जब सेल्समैन बनाया ना सर, तो आपका असली धर्म क्या था?
हम्म, पढ़ाना, भविष्य बनाना, बच्चे को सेटल कर देना।
पढ़ाना था। सर टीचर को कभी इस बात की चिंता ही नहीं होनी चाहिए कि मेरे अकाउंट में कितना पैसा है। पास्ट क्या रहा ना हमारे, मतलब अगर आप थोड़ा सा भी मतलब अपनी संस्कृति को पहचानते हैं, पास्ट ये रहा था कि टीचर को तो लोग प्रसन्न होकर पैसा देते थे, गुरु दक्षिणा मिलती थी उनको।
हम्म।
यहाँ क्या क्या होता है, एडवांस फीस नहीं थी, अपॉइंटमेंट फीस नहीं थी, दक्षिणा में लोग चाहे जो मांग लो।
एडवांस फीस नहीं थी।
राजा कहता था कि मुझे राज घराना चाहिए, ले ले भाई राज ले ले। गुरुओं को वो सम्मान था। अब ये गुरु का सम्मान सेल्समैनों ने खत्म किया। बेचारे सेल्समैन की गलती भी नहीं है। पीछे कौन बैठा है? मदारी।
मदरी
उसने रास्ता किनको बना लिया? इन एडटेक कंपनीज को। इससे क्या हुआ ना, उस टीचर ने बच्चे की नजर में अपना ट्रस्ट खो दिया। अगर कोई ये पूछे कि एडटेक का फ्यूचर क्यों बर्बाद हुआ, एडटेक क्यों इस समय में अपने सर्वाइवल की लड़ाई लड़ रहा है, मदारियों के कारण। क्यों?
उनको पैसे से पैसा बनाना है, एडटेक एक टूल है।
वो तो आए हैं कि भाई मैंने इतना पैसा लगाया, मुझे इतने परसेंट की ग्रोथ चाहिए, एफडी में मिल जाता सात आठ परसेंट, तो भाई ट्वेंटी परसेंट की ग्रोथ मिनिमम लेने के लिए आया हूं। ग्रोथ चाहिए, पैसा लगाया, मुझे धंधा बना के दो। धंधा फट गया सर। यहां पे कोई ग्रोसरी की दुकान नहीं है ना सर ये, कि आपने एक दुकान खोली तो इतने का मार्जिन, तो सौ दुकान खोली तो इतने का मार्जिन होगा।
प्रेशर दोगे तो फट ही जाएगा सर।
ये इमोशन का व्यापार है सर। अब इसको व्यापार कहकर के भी मैं लज्जित कर रहा हूं। ये रिलेशन है इमोशंस का, जिसके
और इसको भी देखो ना, मार्केट साइज थोड़ी बढ़ सकता है। अगर एक बार में दस लाख बच्चे पढ़ रहे हैं, दस लाख पढ़ रहे हैं, अगली बार ग्यारह लाख पढ़ेंगे, बस।
नहीं नहीं सर, ये मदारी लोग क्या करते हैं, प्रॉपर तरीके से स्टैट्स पे खेलते हैं। हमारे पिछले साल इतने सब्सक्राइबर थे, अब इतने हो गए, हमारे पास इतने डाउनलोड थे, इतने हो गए। क्या कारण है कि डाउनलोड वाले ने कोर्स नहीं खरीदा? अरे तुम्हारे मास्टर ने कोर्स नहीं कराया यार, उसने एक साल में कहा था कोर्स कराऊंगा, तुम उससे हर महीने हर हफ्ते कोर्स निकलवा दे रहे हो।
हम्म।
कितना पढ़ा लेगा एक आदमी? बहुत बेहतर तरीके से भी पढ़ाने बैठे तो मुश्किल से पांच से छह घंटे पर डे पढ़ा सकता है, जिसमें भी उसको फुल एग्जॉस्ट होना पड़ता है। पांच से छह घंटे पढ़ाने में उसका एग्जॉस्ट होना तय है। और आप क्या कर रहे हो? बैच पे बैच लॉन्च करता जा,
ये भी कर दे, ये भी कर दे, मतलब लेबर बना दिया टेक्निकली।
ये भी कर दे, ये भी कर दे।
जो टीचर को लेबर बनाओगे तो फिर फटेगा।
लेबर मतलब लेबर शब्द नहीं, मैं तो यही कहूंगा सर कि उसको सेल्समैन बनाया और उसने फिर इमोशन खत्म कर दिए, और मुर्गी का जो पेट काट करके बच्चे निकालने वाली चीज थी ना, वो कर दी सर, खत्म हो गया केस। अब हम जैसे लोग कुछ बचे हैं अभी भी एडटेक में हैं, बहुत से लोग जो काम कर रहे हैं, बस वो वही वापस से वो रिवाइटल कर रहे हैं हम कि भैया इमोशंस को ले आओ, <clears throat> जिंदा इमोशंस को रख लो, बच्चे को अगर अच्छा लगेगा ले लेगा, नहीं तो तुम तो फ्री में भी ज्ञान दे लो, पर्याप्त है।
तो सर अभी आपके टोटल कितने चैनल्स हैं और किस किस चैनल को किस किस पर्पस से स्टार्ट किया, क्या है उनके एक एक के पर्पस?
आ, सर जैसा मैंने ना एक दौर में ये नोटिस किया था कि इंडिया में आ, दो तरह के लोग निवास करने लग रहे थे और उसके पीछे की बड़ी स्टैटिक्स रही होगी, एक प्रो गवर्नमेंट और एक एंटी गवर्नमेंट।
हम्म।
प्रो गवर्नमेंट है वो इस तरह से है कि वो सरकार की गोदी में ही जाके बैठ गए, इस वजह से उन्हें गोदी मीडिया कहा गया। और जो एंटी गवर्नमेंट है वो इतने एंटी हैं कि सरकार कुछ भी अच्छा कर ले उनको उसमें कमी ही दिखेगी।
हिंदी में इसको परछिद्रान्वेषी कहते हैं, उनको दूसरे में कमी ही नजर आएगी। ये दो स्थितियां मुझे जब देश में दिखने लगी, मैंने कहा यार अंकित अवस्थी, एक मार्केट इस बीच में डिराइव होता है, गोदी में भी मत बैठ और इतना क्रिटिसाइज भी मत कर कि देश का होने पर शर्मिंदा होना पड़े।
हम्म। बुराई भी मत
सर मैं कल देख रहा था, मैंने कल एक सेशन किया था कुवैत के अंदर कुछ भारतीय लोगों की मौत का, कि दुर्भाग्यपूर्ण घटना हुई थी। उसमें एक बच्चा कमेंट कर रहा है सेशन के अंदर चलते हुए, मैं कमेंट कोट नहीं करूंगा, लेकिन उसकी बातों से ये लग रहा था कि विश्वगुरु बनने चले थे, चौथी फेल रह गए। ये किसको कह रहे हो यार तुम?
हम्म हम्म हम्म।
तुमको ये याद नहीं आ रहा कि तुम इंडिया में इंडियन होकर के इंडियन कंटेंट के ऊपर ये क्रिटिसिज्म कर रहे हो, that means ये थूक रहे हो लेकिन वो आकर आप पर पड़ रहा है। अरे बीइंग एन इंडियन इतना तो सेल्फ प्राउड ले आओ कि मैं कम से कम अपना क्रिटिसिज्म तो नहीं करूं इस बात को लेकर के।
देश का कर देश का क्यों कर रहा है भाई?
देश का क्यों कर रहा है भाई?
देश ने क्या कर लिया तेरा?
अगर बनना ही है तो बन जाना यार, अडा अंबानी बनना भाई, वो डीजल भरता था, वेंडर था, आज जाने कितनों के डीजल उसके उसकी वजह से भर रहे हैं।
हम्म।
मतलब यह है कि अगर क्रिटिसिज्म करना ही है ना, अपनी स्किल सेट का कर कि मेरे को ये नहीं आता, मुझे ये बनना है।
हम्म।
भारत ने सर कौन सा दौर देखा था, विचार कीजिए। एक समय था हमारे पास खाने के लिए पैसे नहीं थे सर, हमें कर्जे में अनाज मंगाना पड़ा था। अमेरिका की स्कीम थी पी एल फोर एटी, उसके तहत हमें गेहूं मिला था, अनाज नहीं था हमारे पास जीने के लिए। आज वहां से हम एक्सपोर्टर हैं 140 करोड़ आबादी को लेकर के, दुनिया के 18% आबादी लेकर के आज हम एक्सपोर्टर हैं। सेलिब्रेट तो करो ना भाई।
वो मैंने परसों एक video किया कि एक टाइम पे 47 टन गिरवी रखा था सोना, अभी हम लेके आ गए 100 टन सोना वापस।
हम्म। हाँ, हाँ, लेकर के वापस आ रहे हैं। तो ऐसा सर संभव ही नहीं है कि आपको कभी कमी ना दिखे। आपको मुझ में भी कमी दिख सकती है, मैं मैं बैठा हूं, मेरा अंदाज गलत हो सकता है, मेरी कोई बात गलत हो सकती है, नजरिया आपका कितना गलत है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात पता है क्या है सर, ये जो नेगेटिव थॉट प्रोसेस के साथ चलने वाले लोग हैं ना, इनकी मानसिकता भी नेगेटिव हो चुकी है।
हम्म।
ये अपनी बात को सही सिद्ध करने के लिए देश को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। और इसी प्रकार की राजनीति, इसी प्रकार की मीडिया, इससे बचने के लिए मैंने अपना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म डेवलप किया, अंकित इंस्पायर्स इंडिया। आप गंदी से गंदी घटना ले आओ, मैं उसमें भी पॉजिटिव साइड निकाल लाऊंगा। अगर कहीं पर आग लगी होगी ना, मैं उसमें भी चार लोगों की उनकी तारीफ जरूर करके लाऊंगा, देखो ये लोग थे जो जान बचा के लाए। कोई तो इन, नाम इंस्पायर करे ना सर, क्योंकि
इंस्पायर तो करे, सही बात है, सही बात है भाई। पॉजिटिविटी कोई तो फैलाए, क्योंकि नेगेटिविटी तो फैलती है अपने आप ही।
और एक इतना ज्यादा ढोल पीट रहे हैं कि वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, मजा आ गया। नहीं भाई, वो भी सही नहीं है। रेशनल बनो, तार्किक बनो, और बाकी सर दुनिया समझदार है।
तो मुख्य चैनल जो आपका अंकित इंस्पायर इंडिया, उसके लिए कर दे।
अंकित इंस्पायर इंडिया, जिसका पर्पस है लोगों को इंस्पायर करना, और इंस्पायर मैं सिटीजन्स को कर रहा हूँ जो अब्रॉड भी रहते हैं।
सेकंड चैनल
बहुत से लोग ऐसे हैं सर जो मतलब लगभग हमारी ट्वेंटी परसेंट ऑडियंस ऐसी है जो आउटसाइड इंडिया है, और वो बहुत इंस्पायर होती है और हमें बहुत अच्छे अच्छे से मैसेजेस और फीडबैक मिलते हैं। दूसरा एक प्लेटफॉर्म है हमारा अपनी पाठशाला, जिसका उद्देश्य है कि हम कंटेंट में एजुकेशन को इन्वॉल्व करें, यूपीएससी ओरिएंटेड कंटेंट डिराइव करें।
तीसरा है हमारा प्लेटफॉर्म बातें बाजार की, जहां पर हम फाइनेंशियल लिटरेसी के लिए बात करते हैं।
ओके।
हम फाइनेंशियल लिटरेसी में कि क्या है, ट्रेडिंग क्या है, कैसे करते हैं, क्या होता है, उस तरह की कुछ बेसिक बातें करते हैं। तीन बेसिक चैनल हैं। इसके अलावा फिर वो शॉर्ट्स, क्लिप्स और ये सब व्लॉग्स वगैरह, ये छोटे मोटे और चैनल्स भी हैं।
अब सर इसी में मेरा सबसे बड़ा सवाल है और ये जन पूरी जनता का सवाल है आपसे कि मैं कई यूट्यूबर्स को वगैरह को जानता हूँ, मैं खुद भी जानता हूँ कि मैं एज ए खुद ही यूट्यूबर बात करूँ, मैं महीने की तीस शॉर्ट बनाता हूँ, आठ video बनाता हूँ, उसकी रिसर्च की प्लानिंग में लगभग मैं टारगेट तीन दिन का रखता हूँ, पर मुझे कभी चार पाँच दिन लग जाता है। तो पाँच दिन लग के मैं एक चैनल पे आठ video और तीस शॉर्ट डाल पाता हूँ, जैसे काम चलता है।
हम्म।
और क्योंकि रिसर्च में मैं बहुत ज़्यादा टाइम देता हूँ, मतलब एक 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 पंद्रह मिनट के लिए मेरे को लग जाता है कि पंद्रह घंटे भी कभी रिसर्च करनी पड़ जाती है, क्योंकि मैं एकदम सटीक चाहता हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अब आपके केस में भाई साहब सटीकता भी है, रिसर्च भी है, क्वांटिटी भी है, उसके साथ आप इतनी क्वालिटी कहाँ से लाते हो?
हम्म। हम्म।
मैंने शुरुआत की थी आपसे कि आप पचास video महीने की बनाते हो, हम उसी में गदगद हो रहे थे कि अरे दो video रोज की कैसे बन रही है, फिर आप हमें करेक्ट करके लाए कि नहीं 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 वो तो मैं डेढ़ सौ video बनाता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये डेढ़ सौ video बन कैसे जाती है?
हाँ।
और अगर ऐसी बन रही हो, शॉर्ट बन रही हो, कुछ भी कह दिया, बात अलग है।
हम्म।
हर चीज़ फैक्ट वाली, हर चीज़ रिसर्च वाली, और ऐसे नहीं हर चीज़, जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल कि कुवैत वाला इंसिडेंस हुआ कल, तो भाई उसकी तो news निकालने में, मीडिया को ही निकालने में टाइम लगता है, हर दिन नई नई चीज़ें आती रहती है, तो उस घटना घटना को पूर्ण कवरेज करना है तो पाँच छः दिन लगेंगे, उसकी इन्फॉर्मेशन दोबारा आन दो।
हम्म। हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो कल आई, फिर उसके बाद इन्फॉर्मेशन आती है, आपके बाद मीडिया की इन्फॉर्मेशन आती है।
हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि मीडिया आपसे देख रहा है, हो क्या रहा है, और ये टाइम कहाँ से लाते हो इतना, मुझे तो ये बताओ।
ऐसा मैं हाँ, मैं इसमें 3-4 सवाल डाल दिए आपने। मैं सबसे अंतिम सवाल का पहले जवाब दे देता हूँ कि मीडिया क्या आपको देख रहा है क्या?
बहुत सारे डाले सर। हाँ।
This is true.
hundred percent हाँ।
बहुत सारे news एंकर्स ऐसे हैं जो मेरे फ़ैन हैं और बहुत सारे फ्रेंड हैं जो मेरा सेशन देखने के बाद खुद सेशन करने जाते हैं।
हम्म।
स्पेसिफिकली अगर इंटरनेशनल इशू हो तो बहुत सारे news एंकर्स, मतलब इसका दम भरने की आवश्यकता मुझे नहीं होनी चाहिए, उनके मैसेजेस हैं, टेस्टिमोनियल्स हैं कि सर आपका सेशन देखा, उसके बाद हम डिबेट में गए। आ, पहला पॉइंट तो ये कि हाँ, news में बहुत बार ऐसा हुआ है। हम ये नहीं कह रहे कि हम news ब्रेकर्स हैं, हम भी कहीं से news लाते होंगे। हमारे news लाने में जो बहुत ज़्यादा रिसर्च का मैटर है ना सर, वो ये है कि हम इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स बहुत पढ़ते हैं।
हम्म।
मतलब हमारी टीम में कुछ लोगों का काम केवल न्यूज़पेपर पढ़ना है।
तो आपकी रिसर्च टीम है अलग से और कितने जनों की टीम है लगभग?
Research team, proper research team. सर, स्पेसिफिकली अगर मैं ओरिएंटेड करूँ तो मेरे इटसेल्फ के लिए 5 लोग केवल रिसर्च में बैठे हुए हैं।
और उसे पढ़ते हैं।
वो केवल पढ़ना, उनको पढ़ने के पैसे मिल रहे हैं कि हम पढ़ो तुम कि देश में क्या चल रहा है, दुनिया में क्या चल रहा है। और करने के बाद में दिन भर में कम से कम 3-4 बार वो रिपोर्ट करते हैं कि आ, सर ये आ, घटना घटित हो चुकी है और इस घटना में इतना ज़्यादा मतलब माहौल बनता जा रहा है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
उस पर फिर हम ये देखते हैं कि कहाँ आवश्यकता है लोगों को ये बताने की, क्योंकि लोगों में ना घटना से ज़्यादा ये जानने की जिज्ञासा होती है कि ये क्यों हुई।
आपने कभी नोटिस किया हो सर कि एक्सीडेंट भी कभी होता है ना, तो भीड़ वहाँ इकट्ठी होती है ना, वो दुर्घटना देखने के लिए नहीं होती, जानने के लिए होती है कैसे हुई।
हम्म, क्या बात हो गई थी?
क्या बात हो? जाते क्या हुआ था भाई? क्या हुआ था?
हाँ, कैसे गिर गए, कैसे गिर गए?
कैसे किसे? फिर कोई कह रहा होता है उधर से एक गाड़ी आ रही थी, इधर से। वो इतना संतुष्ट होता है जैसे उसको सब पता चल गया। बेचारा एक आदमी की जान जा चुकी है, तुम्हें उसमें इंटरेस्ट नहीं है, तुम अपनी तलाश में आए हो। यही हमारी प्रेरणा है कि दुनिया में कुछ भी हो, आदमी कैसे ढूँढने आएगा।
मेरे पे क्या इफ़ेक्ट है, मेरी नॉलेज कैसे बढ़े?
बस, तो इस काम को सोचकर हम लोग काम करते हैं और इसका पूरा क्रेडिट जाता है सर अगेन मेरी प्रिपरेशन को, जो मैंने यूपीएससी और स्टेट पीसीएस के लिए की, जो उस दौर में इतनी रिगरस मेहनत की थी, वो आज मुझे किसी भी विषय वस्तु को समझने में पाँच से दस मिनट का ही समय लगाती है कि इसके डायमेंशंस क्या हैं।
हम्म। हम्म।
आज बहुत सारे लोग जो यूट्यूबर्स बने हुए हैं वो स्क्रिप्टेड यूट्यूबर्स हैं। अगर वो स्क्रिप्ट उनके आगे से हटा दी जाए तो वो उसके बिना बोल ही नहीं पाए।
सर मेरे को इसका बारे में मैं लाइव इवेंट्स में बताता हूँ कि हम लाइव इवेंट में जाते हैं।
हम्म।
अब क्योंकि मैं रिसर्च में करता हूँ, पीपीटी में बनाता हूँ, स्टेज में बोलता हूँ, मुझे टेंशन नहीं है।
हम्म।
कभी कभी क्या होता है कि जैसे मान लो सेटअप नहीं चल रहा, तुम जो कंप्यूटर लाए थे वो कनेक्ट नहीं हो रहा, पेन ड्राइव नहीं चल रही, मैं कह रहा हूँ ठीक है होए तो ठीक, नहीं तो ठीक, मैं मेरा सेशन डिलीवर कर रहा हूँ, तुम्हें दिख नहीं रहा, मेरे लिए नहीं था वो, तुम्हारे लिए था, मैं डिलीवर करता हूँ।
हम्म। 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 हम्म, हाँ, हाँ, ठीक है। हम्म।
मैंने कई बार देखा है मल्टी स्पीकर इवेंट में अगर वो पेन ड्राइव नहीं चल रही ना तो वो स्पीकर बोलता है सेशन कैंसिल क्योंकि पेन ड्राइव नहीं चल रही।
हम्म। हाँ, तो सेशन कैंसिल। कैंसिल, कैंसिल। हम्म।
और उनको ये कौन सी बात हो गई, बोल सर ये नहीं चाहिए तो इससे बिना तो कैसे पढ़ाएँगे।
एग्जैक्टली। सर आप ना ऑब्जर्व करें, और मैं ऑडियंस को बार-बार बोलता हूँ कि ऑब्जर्व करते समय वो नोटिस करें कि जो एंकर है ना उसकी आँखें कैसे चल रही हैं। वो कैमरे को लेकर के यहाँ यहाँ चल रहा होता है, यहाँ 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 यहाँ, समझ जाओ कि उसका टेलीप्रॉम्प्टर लगा हुआ है।
हम्म।
और वो टेलीप्रॉम्प्टर में कुछ लोगों ने तरीके बना लिए हैं, कुछ लोग हाथ फेंकते हैं ताकि लोगों को लगे कि मैं नेचुरल हूँ, कुछ लोग हाथ छुपा करके फिर बाहर निकाल लाते हैं।
हाँ। हम्म।
वो जो टेलीप्रॉम्प्टर है वो गलत चीज़ नहीं है, वो सही चीज़ इसलिए क्योंकि आपको फैक्चुअली करेक्ट रखती है।
नहीं सही चीज़ है, लेकिन
बट अगर वो ना हो तो क्या आप ऑर्गेनिक बातें कर पाओगे? क्या आपके पास वो कंटेंट होगा कि आपकी टीम आपसे छीन ली जाए तो आप काम कर पाओगे? जो वो ताकत है ना, वो मुझे लगता है कि मुझे एक टीचर होने की वजह से मुझमें आई। मुझे इसका गर्व होता है कि भगवान ने मुझे सही समय पर सही सब्जेक्ट पढ़ा दिया जो आज की ज़रूरत बना हुआ है।
हम्म। नहीं, वो एक और चीज़ ना, वो अगर पाँच मिनट आपको कोई बता दे तो उसको बीस मिनट कैसे बोलना उस पर आपको पता है, क्योंकि एक तो बोलने की कला है, दूसरा वो उससे रिलेटेड बहुत सारे फैक्ट पुराने कहीं दिमाग में सबकॉन्शियस माइंड में कहीं तो पड़े हुए हैं।
हम्म। हाँ। हाँ। वो कंटेंट कनेक्ट हो जाता है। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन फिर भी सर इतना समय कैसे निकालते हो? एक आपकी दिनचर्या बताओ मुझे तो, मॉर्निंग उठने से लेकर रात तक की, कि भाई ऐसा क्या करते हो? क्योंकि मुझे अभी कोई रिसर्च के दौरान कह रहा था सर रात को video आते हैं, रात को लाइव होते हैं, मैं कहा, रात को लाइव है फिर सुबह भी लाइव है, चाह क्या रहे हैं?
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, एक इस इंटरेस्टिंग फैक्ट जो इन्होंने आपके पॉइंट ने पकड़ा ना, ये सबसे बड़ी चीज़ है सर। मार्केट में जितने भी इस समय यूट्यूबर्स हैं, अगर आप उन्हें देखेंगे तो शायद ही कोई होगा जो लाइव करता होगा।
हम्म।
हमारा 80% कंटेंट लाइव होता है सर, और जो है वो सामने है।
हम्म।
हम उसके लिए ना एडिटिंग, ना पोस्ट प्रोडक्शन कुछ नहीं, डायरेक्ट चलेगा, जो जाएगा सामने जाएगा। और ये हमें लगता है कि भगवान ने अगेन हमें कुछ क्षमताएँ दी हैं। अब इसमें टाइम प्रबंधन एक बहुत बड़ा सवाल है और टाइम प्रबंधन ऐसा है सर कि मेरी रात साढ़े ग्यारह बारह बजे के आसपास होती है और सुबह साढ़े चार पाँच बजे के आसपास मैं जग जाता हूँ और पाँच बजे के बाद थोड़ा समय खुद को देता हूँ, योगा प्राणायाम के लिए जाता हूँ और उसके बाद से सर साढ़े छः सात बजे के आसपास गद्दी संभालता हूँ और बाकी चीज़ें बीच में चलती रहती हैं।
चलते रहते।
हम्म।
मतलब ये मतलब आपके रात के मतलब दिन में आपका कितना घंटा शूटिंग और प्रिपरेशन पे जा रहा है? मतलब प्रिपरेशन पे कितना जा रहा है, शूटिंग नहीं?
एवरेज छः से सात छः से सात घंटा अ, मैं स्टूडियो में रहता हूँ, काम करता हूँ, मतलब एटलीस्ट तीन से चार घंटे की क्लासेस तो होती ही हैं।
ओके।
जिस समय मतलब ऑफिशियल आवर्स आपके बीच में नहीं आ रहे होते उस समय मेरी क्लासेस होती हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और पढ़ना एक ऐसी चीज़ है ना कि सर मैं आपके साथ बैठ के भी पढ़ सकता हूँ, क्योंकि आजकल इतना ईजी है इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को साथ में रखना कि हाँ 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 तो वो
ठीक बात। पढ़ना भी, आपसे अपनी बात हो रही है तो भी कुछ सीख ही रहे हैं, वो इक्वलेंट टू पढ़ना ही है। तो मतलब दिन में पाँच से छः घंटे आप स्टूडियो में हैं, जिसमें तीन चार घंटे लगभग शूटिंग में निकल जाते हैं और एक दो घंटे रिसर्च प्रिपरेशन एंड ऑन।
हम्म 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 हम्म।
जबरदस्त सर, जबरदस्त।
रिसर्च सर पैरेलली छः सात घंटे की चलती ही है। मतलब मैं किसी भी समय ऐसा नहीं होगा कि मैं रिसर्च में ना रहूं। अगर मेरी टीम भी है तो हमारी टीम से जो कॉन्फ्रेंस कॉल है ना मेरी, वो पर डे ढाई से तीन घंटे चलती है, पर डे कॉन्फ्रेंस कॉल।
हम्म। तो देखा जाए तो मतलब आपके पांच आदमी हैं, वो अगर दस घंटा पढ़ रहे हैं तो पचास घंटे वो पढ़ रहे हैं, पाँच छः घंटे आप पढ़ रहे हैं तो
Sir हम एक सेशन के अंदर लगभग साढ़े तीन सौ पीपीटीज लेके आते हैं और मैन आवर्स की बात करूं तो कम से कम साठ मैन आवर्स लगते हैं एक तीन सौ तीन सौ पेज की पीपीटी बनने में।
हम्म।
है सर, मतलब थोड़ा सा एफर्ट है।
हम्म, जबर जबरदस्त एफर्ट है सर, थोड़ा सा एफर्ट नहीं, जबरदस्त।
हाँ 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 हाँ।
अच्छा चलो ये तो एफर्ट दिख गया मुझे।
हम्म हम्म
एक चीज़ जो है जिससे मैं जेलस भी हो रहा हूँ, भाई मेहनत मैं भी कर लेता हूँ थोड़ी बहुत, जेलस ये है कि एनर्जी कहाँ से लाते हो?
हम्म
क्योंकि जैसे सुबह की क्लास है, बोले सब अंकित सब धूम में है, तो कोई बात नहीं, सुबह सुबह उठे होंगे, योगा प्राणायाम किया है, है।
हम्म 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 हम्म
फिर रात को बैठे हैं कि भाई साहब दिन में भी आपने अपने काम किए हैं, रात को बैठे हैं बोले सब रात को भी उसमें, चलो ठीक है सुबह कर लिया शाम कर लिया, सो जाएंगे थक के, बोले कल सुबह सर फिर आ गए वो, तो कहाँ से लाते हो इतनी एनर्जी?
हम्म हम्म हम्म। इसके ऊपर ना मैं एक लाइन बोलता हूँ, मैं अपने आंसर को थोड़ा सा मतलब रेफरेंस के साथ देता हूँ।
हाँ।
अ, मैं अभी कुछ दिन पहले शाहरुख खान का एक video देख रहा था और उनके साथ में किसी अ, न्यूज़ एंकर ने पूरा दिन गुजारा था। और जब मैं उस video को देख रहा था तो मुझे लगा कि शायद ऐसा होता होगा, जो मैंने उनको देखा और उसके साथ मैंने रिलेट अपने आप को भी किया। वो सुबह छः बजे अपने घर से निकले थे, रात बारह बजे भी वो डबिंग में थे और एंकर उनके साथ पूरे टाइम साथ था, उनकी एनर्जी पूरे टाइम बरकरार थी। पूरा डेढ़ घंटे का मैंने जब वो उनका सेशन देखा, उसके बाद एक लाइन निकल के आई थी और वो क्या थी कि I love my work.
तो हो सकता है ये लाइन मेरे ऊपर भी जाती है सर, कि I love my work.
हम्म, हम्म, हम्म।
और मुझे मेरा काम इतना पसंद है कि मुझे ये पता ही नहीं चलता। मैं कैमरे के सामने हूँ तो मेरा स्माइल कभी बंद नहीं होता। पता नहीं ये गॉड ग्रेस है क्या है, मतलब मुझे लगता है कि हाँ मैं ऑन हूँ, बस चालू।
अच्छा चलो ये आप मैं भी रिलेट कर रहा हूँ इससे, लेकिन ये बताओ कैमरा बंद होता है फिर क्या होता है?
हाँ, मैं बहुत फिर इंट्रोवर्ट आदमी हूँ सर। मतलब मैं लोगों से बिल्कुल मिलना पसंद नहीं करता। मेरी ये बहुत बड़ी शिकायत है मेरी वाइफ की तरफ से भी, मेरे परिवार की तरफ से भी, मेरे दोस्तों की तरफ से भी, कि आप मुझसे मिलने का प्रयास करते रहेंगे, मैं एब्सेंट रहूँगा। मुझे इसलिए नहीं कि मेरे अंदर ईगो आ गया है, नहीं, मुझे मेरे साथ मेरी अपनी कंपनी पसंद है।
हम्म, हम्म, हम्म।
मैं अपने आप को मतलब लोग देख करके कंफ्यूजन में रहते हैं कि ये आदमी इतना पकड़ पकड़ कैमरे के सामने बोल के गया है, पर्सनली ये कैसे होगा। मैं पर्सनली मेरे बच्चों के साथ, छोटे-छोटे बच्चों के साथ खेलना, उनके साथ में वो प्लास्टिक का बल्ला है उसको लेकर के इंडोर क्रिकेट खेलना, उनके साथ गुत्थम गुत्थी करना, वो मुझे ज़्यादा पसंद है रादर देन किसी समझदार के सामने बैठ के सिर हिलाना कि भाई अब तुम मुझे ना मतलब ड्रेन करने आए हो, देने नहीं आए हो।
हम्म। अब बोले लेने वाला जो सिस्टम है वो मेरा चल रहा है, सेल्फ स्टडी चल रही है, पढ़ रहा हूँ, रिसर्च कर रहा हूँ।
हाँ, मेरा चल रहा है। हाँ, हाँ, मेरी सेल्फ स्टडी चल रही है। अब मुझे मैं मैं सोशल आदमी नहीं हूँ सर, बिल्कुल सोशल नहीं हूँ।
मैं अ, क्योंकि इसमें सर एनर्जी के रिगार्डिंग है ना, मेरी एक सेशन चलता है 3 दिन का।
हम्म। हम्म।
मैं सुबह 10 बजे से लेकर रात को 10 बजे तक मैं क्लास लेता हूँ।
हम्म।
तो पहला दिन तो निकलता है, दूसरे दिन के बाद जैसे 10 बजे का सेशन है, मैं एकदम नाचता कूदता चढ़ा, लोगों से हाथ मिलाए, सेल्फियाँ ली, फिर स्टेज पे जाके 3 घंटे दहाड़े।
हम्म।
फिर उसके बाद सेशन खत्म हुआ, मैं कर मैं भी अगला सेशन 1 घंटे बाद है, मैं रेस्ट कर रहा हूँ। तो जब मैं कमरे में जाता हूँ और अगर आप मुझे देख लो <clears throat> है ना, जैकेट खोल दिया, शर्ट खोल दिया, ऐसे लेटे हैं, भाई सर दुख रहा है यार, तू सर दबा दे, तू चाय पिला दे, अरे मेरे से कुछ नहीं हो रहा, मेरे से बोला नहीं जा रहा।
हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो एक तो मेरी टीम जो आती है बैक एंड टीम, वो ऐसे पास आ जाती है, ये जिंदा लाश अब क्लास ले पाएगी, ये दोबारा खड़ा होगा क्या आदमी, लगता तो नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म। एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
फिर वो एकदम से मैसेज आता है, सर वो एंकर आ गया स्टेज पे, फिर ऐसे खड़ा हुआ है, शर्ट बांधी, बटन में मुंह धोया, हाँ जी बता क्या करना है अब।
हम्म।
तो वो जो कैमरे के सामने तो फिर आ जाता जोश, कैमरे के पीछे बोले यार भाई अभी कोई बात मत करो, कोई फोन नहीं उठाना।
ट्रू है, ट्रू है, ट्रू है। ट्रू ट्रू है। <laughs>
बस। एक सर, क्योंकि जैसे अब शाहरुख खान के केस में तो मुझे पता नहीं, पर जितने भी मैंने सक्सेसफुल लोगों का इंटरव्यू लिया है, पॉडकास्ट लिया है, उनसे जब बातचीत होती है उनका कहीं ना कहीं एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये मैंने सुना है कि भैया देखो, अगर आप छोटा मोटी सक्सेस नहीं, 2-5 लाख की बात या 2-5 करोड़ की बात हो तो जैसे तैसे कर लो, अगर आप एक बड़ा गेम खेल रहे हो, लंबे विजन के साथ हो, तो आपका एक पैर मेटेरियलिज्म में है, एक पैर स्पिरिचुअलिटी तरफ होता है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
कहीं ना कहीं योग, कोई योग से है, कोई मेडिटेशन से है, कोई भगवान से है, कोई गुरु जी से है, कोई मंत्र से है, है तो सही।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो आपका क्या स्पिरिचुअल कनेक्शन है, क्या इंक्लिनेशन है, और कितनी इंपॉर्टेंस देते हो स्पिरिचुअलिटी को?
हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म।
क्योंकि एक्चुअली जैसे आप जो काम कर रहे हो नॉलेज का, और एक मिसकंसेप्शन है, मैं कुछ कहूँगा, कि ये जो पूजा पाठ, समाज, स्पिरिचुअलिटी, तो ये तो कम पढ़े लिखे का है, जो आदमी इंटेलिजेंट होता जाता है वो इनसे दूर होता जाता है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
एक जनरल परसेप्शन ऐसा है, लेकिन मैंने महसूस किया जितने भी सफल लोगों से मिला वो स्पिरिचुअलिटी को साथ लेके चलते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। देखो, एक आखिरी सवाल का जवाब पहले देता हूँ, फिर मैं पूरे का जवाब दूंगा कि कम पढ़े लिखों का होता है कि वो पूजा पाठ करते हैं, तो इसका आंसर तो एक लाइन में ये है कि अभी इसरो के चीफ को भी आपने मंदिर में जाते हुए पूजा पाठ करते हुए देखा होगा।
आपका क्या इसमें एंगल है? ठीक है। रफेल की पूजा हुई थी।
हाँ, है ना। तो मतलब इस बात को तो हम हटाते हैं कि इसरो से चीफ के चीफ से ज़्यादा बड़ा साइंटिस्ट तो इंडिया में कौन ही होगा फिलहाल। खैर, अब दूसरा सवाल कि पढ़े लिखे लोग दिखते नहीं हैं, कम पढ़े लिखे लोग दिख जाते हैं। रीज़न क्या है कि ये इतना पर्सनल अफेयर है ना कि जिन लोगों का पब्लिक अपीयरेंस बहुत ज़्यादा है वो स्पिरिचुअलिटी को बहुत अंदर छुपा के रखते हैं। वो इसको इस तरह से लेते हैं कि लोग मुझे जज करेंगे। जजमेंटल होना है ना, उन्हें पसंद नहीं होता।
हम्म।
जैसे मेरी शायद ही आप कोई वो तस्वीर देखें जब मैं भगवान के सामने बैठ के पूजा कर रहा हूँ। मेरी टीम पूरे कैमरे वैमरे लेके बैठी होती है कि बस ये मास्टर एक बार बैठ जाए कैमरे के सामने और भगवान के आगे बैठे और इसकी फोटो ले लें। मेरी या तो यूं मिलेगी या नज़र झुकाते हुए मिलेगी। मैंने कहा नहीं, ये नहीं चाहिए। मेरी कईयों बार झगड़े हुए हैं कि नहीं, मेरी ये तस्वीर मत लो। हाँ, फिर भी मैं कहीं घूमने गया हूँ तो फिर मैं एक मैसेज के रूप में ज़रूर वहाँ से सेशन डालता हूँ कि मैं यहाँ हूँ। फॉर एन एग्जाम्पल, मैं हर महीने गिरिराज जी की परिक्रमा लगाने जाता हूँ। तो परिक्रमा के दौरान प्रयास करता हूँ कि मैं अपने साथ, मतलब अगर ज़्यादा नहीं तो सर पाँच सौ से ज़्यादा ऐसे लोग होंगे मेरी लाइफ में अभी तक जिनको मैं गिरिराज जी पहली बार लेके गया परिक्रमा दिलवाने, 21 किलोमीटर की परिक्रमा, और उन्हें मैंने वहाँ का नियमित भक्त बना दिया, क्योंकि उनके चमत्कार की ही चर्चा पूरे रास्ते चलती है जब मैं साथ में जाता हूँ।
हम्म। हम्म।
अब आप कहेंगे चमत्कार शब्द थोड़ा अनसाइंटिफिक लगता है, एक तरफ तो ये आदमी आईआईटीएन बताता है और एक तरफ चमत्कार की बात कर रहा है। सर, जिस देश में मैंने जन्म लिया ना, इस देश में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो है ना वो बहुत ज़्यादा है सर। बहुत ज़्यादा कॉस्ट कैसे है कि जो मैं चाहता हूँ ना, ऐसा बनने के लिए करोड़ों लोग लाइन लाइन में लगे हुए हैं।
हम्म।
तो मुझे ना केवल एक ही जगह वो व्यक्ति याद आता है जिसका नाम भगवान है, कि भगवान क्या पता आपने मुझ में क्या देखा था कि मुझे आपने ये चीज़ दे दी, और यही मेरे आस्था का बहुत बड़ा पॉइंट बन जाता है। सर, आज आप और मेरे पास जिस तरह का प्यार ऑडियंस का है, न जाने कितने लोग रोजाना जब हमें स्क्रॉल करते हैं और हर बार यही सोचते हैं कि इनसे अच्छा तो हम कर सकते हैं, रियली हमारे लिसनर्स हमसे अच्छा कर सकते हैं, पर पता नहीं क्यों हमें लोगों ने प्यार दे दिया।
हम्म।
यही प्यार ना हमें भगवान के प्रति और ज़्यादा समर्पित कर देता है कि भगवान कुछ तो आपने देखा था। तो ये
क्योंकि 10 करोड़ लोग तैयारी, मतलब 10 करोड़ यूट्यूबर्स हैं इंडिया में, घोषित अघोषित, जो कैमरा लेके रोज बैठे हैं और जाने क्या क्या कर रहे हैं।
हाँ, हाँ, सर। हाँ।
वो मतलब अपन तो फिर भी जैसे हमने रूम में निकले, पढ़ा जो पढ़ा वो बोल दिया।
क्या-क्या कर रहे हैं? हम्म। हम्म, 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 हम्म।
लोग तो कोई स्टंट कर रहा है, कोई गाड़ी के कर रहा है, जाने क्या कर रहा है, वो वायरल नहीं हो रहा, वो वायरल नहीं हो रहा।
अरे सर, लोग जान तक दे दे रहे हैं। बिल्कुल ठीक बात है।
वो एक अपना तो चलो नॉलेज का काम है, पढ़ा बताया, वो एक छोटा एक्ट शूट करने के लिए कैमरा, लोकेशन, एक्टिंग, मेकअप कर रहा है और उसका 100 व्यू नहीं आ रहे।
हम्म, हम्म। सर, इस समय कम से कम दस हजार से ज़्यादा तो टीचर्स हैं जो यूट्यूब के सामने रोज़ इस रिसर्च में लगे हुए हैं कि वो कैसे अपने व्यूज़ को बढ़ाएँ।
अपन आके, हाँ, सॉरी,
रियल में वो मुझसे अच्छे टीचर्स हैं, वो मुझसे अच्छा कंटेंट जानते हैं। मेरी टीम में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट मतलब टीचर्स हैं जो मुझसे ज़्यादा कंटेंट वाले हैं, पर भगवान ने पता नहीं क्या मेहर बरपाई सर कि लोगों को हम ही पसंद आए। और वो जो प्यार है ना सर, इसके लिए मैं, मैं मतलब जैसे जैसे ये प्यार बढ़ता है ना, मैं और सरेंडर हो जाता हूँ कि भगवान क्या है ये, महाराज क्यों है ये?
फिर वो तुमने बड़ा
तो
फिर अपन कुछ लोगों से मिलते लगता है यार ये तो अपने से खतरनाक टैलेंटेड है, और यार अपन ये अपने पास आया, भाई इतना बड़ा आदमी अपने पास आया तो भाई वो झुकना आ जाता है अपने आप।
हाँ हाँ। बिल्कुल सर, बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो मेरा तो स्पिरिचुअलिटी को लेकर यही है कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। देश में जो काम आप कर रहे हो वैसा करना बहुत से लोग चाहते हैं, और जब आपको देखकर लगता है कि यार ये और तरीके से तो संभव नहीं है, शायद ही कोई चमत्कार होगा, इसी को मैं चमत्कार कहता हूँ।
हम्म।
और हमारे देश में चमत्कार को नमस्कार है। और मैं मतलब बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ अपने हम हर काम को करने से पहले ईश्वर को याद ज़रूर करता हूँ और हर काम को समर्पित करता हूँ कि मैं तो नहीं हूँ ये, और जो भी मेरे पास है वो मेरा तो नहीं है।
हम्म।
ये भाव अ, पता नहीं सर कब डिराइव हो गया ये मुझे भी नहीं पता चला, लेकिन ये इतना अच्छे से डीप इनसाइड मेरे जा चुका है कि मैं हर चीज़ के बीच भी होकर के बहुत ज़्यादा डिटैच्ड हूँ। भगवान की दया से सर पद है, इज्जत है, गाड़ियाँ हैं, घर हैं, फार्म हाउसेज हैं, सब कुछ है, लेकिन एक वही जॉकी का चड्डा और एक दो सौ ढाई सौ रुपये की टी शर्ट और किसी कमरे में साइड में बैठा हुआ अंकित अवस्थी, मुझे बस वही पसंद है।
हम्म। असली मजा उसमें ही है सर, वो जिसके पास कम है ना सर वही सिंघम है।
बस कि बस हाँ। <laughs> ये
तो सर अभी अपन लास्ट पे आते हैं, एकदम लास्ट सवाल, अंतिम सवाल की तरफ। चमत्कार तो है भगवान का, अभी मानते हैं।
हम्म
चमत्कार के अलावा आप क्या मानते हैं कि जो व्यक्ति मान लो किसी भी कैटेगरी में, चाहे कोई टीचर अभी अगला Ankit Avasthi बनने का प्रयास कर रहा हो, या कोई और यूट्यूबर प्रयास कर रहा हो, या कोई व्यक्ति गवर्नमेंट एग्जाम में तैयारी, जो जो आपने जीवन में अभी पाया है, जैसे आपने इधर गवर्नमेंट की जॉब पाई, यूट्यूबर बने, अच्छे टीचर बने, एक नब्बे जनों की टीम संभाल रहे हो, एंटरप्रेन्योर बने, इन सभी एरियाज में आपने जो सीखा, अगर मैं आपको बोलूँ सिखाने को कि कोई व्यक्ति बोले यार नब्बे जनों की टीम है साहब आपकी, तो ये कैसे करते हैं, इसके कुछ मुझे एक राज बताओ या मुझे गाइड करो, या आपका चैनल है तो मैं चैनल कैसे बनाऊं, ये मुझे गाइडेंस के साथ अपन आज के पॉडकास्ट को ख़त्म करते हैं।
हम्म हम्म। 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 हम्म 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 हम्म। सबसे एंड वाला जो पॉइंट है ना, मैं उसको पहले हमेशा की तरह पहले उसको आंसर करता हूँ, क्योंकि आपने जो लाइन बोली ना सर कि आप नब्बे लोगों की टीम को कैसे हैंडल करते हो, लिटरली यही मेरा सबसे बड़ा चैलेंज है आज के टाइम पे। मैं हमेशा क्रिएटर रहा, एजुकेटर रहा, एंटरप्रेन्योर बनने की सोच रहा हूँ। I am not an entrepreneur right now, क्योंकि मैं अभी भी इसी तलाश में हूँ कि इसको और अच्छे से कैसे कर सकता हूँ। तो मैंने अभी वो तोड़ नहीं निकाला है, लेकिन हाँ, आप जैसे कुछ और बुद्धिजीवियों से बैठ के मुझे ये समझ में आया कि सक्सेसफुल लोग हर आदमी से डील नहीं करते।
वो अपनी टीम में तीन या चार लोग ही रखते हैं जिनसे वो चर्चा करते हैं और वही लोग आगे अपनी टीम से चर्चा करते हैं। The right way to control a team.
Exactly.
मैं अभी उस फेज में हूं, अपने अंदर अपनी टीम में कुछ ऐसे चेहरे अब मैं बनाने निकल पड़ा हूं जो कि मेरे साथ रहेंगे और अभी भी हैं उनमें से, और कुछ लोगों को मैं डेवलप करता जा रहा हूं। तो पहला पॉइंट का आंसर तो हो गया।
इसमें एक चीज़ मैं आपने सीटें तो जीत ली भी मंत्रिमंडल अब बनाओगे।
हम्म। हाँ, मंत्रिमंडल बनाऊंगा, हाँ। और सीटें जीत गया, और सीटें इसलिए जीत गया क्योंकि मोदी के फेस के ऊपर सरकार बन गई।
सीटें तो जीत चुके हो आप। हाँ।
अब सरकार चलेगी कैसे ये मैं सीखना चाह रहा हूँ।
वो अब अब मंत्रिमंडल बना रहे हैं।
हाँ, तो अब वो वो वाली बात हो गई। दूसरा सवाल क्या था आपका?
मैं ये था कि जैसे अभी एंटरप्रेन्योर का अब एक सक्सेसफुल यूट्यूबर आप बन गए।
हम्म। हम्म।
इसमें आप जो व्यक्ति आज चालू कर रहा है यूट्यूब चैनल उसको क्या सजेस्ट करेंगे?
हम्म, हम्म। केवल एक लाइन। अ, मेरा अगर कोई राज जानना चाहता है तो पहला आंसर तो ये है कि मैंने कभी भी यूट्यूब इसलिए नहीं किया था कि मुझे यूट्यूब से ही जीना था।
हम्म।
नहीं, अगर यूट्यूब नहीं होता तो भी मैं एक टीचर होता। मतलब यूट्यूब मेरे लिए एक सेकेंडरी सोर्स ऑफ फेम था, सेकेंडरी सोर्स ऑफ एंगेजमेंट था, प्राइमरी नहीं था। प्राइमरी बन जाएगा ये मैंने कभी सोचा भी नहीं था और आज भी नहीं सोचता हूँ। मुझसे कई बार लोग पूछते हैं कि कल को सरकार नाराज होकर यूट्यूब बंद कर देगी तो क्या करोगे? मैंने कहा भाई साहब, हम टीचर हैं, पढ़ाना जानते हैं, हम पढ़ाएंगे और अच्छे से पढ़ाएंगे, कहीं और प्लेटफॉर्म पे पढ़ाएंगे। नंबर एक, अगर आप भी कुछ ऐसा कर रहे हैं ना तो अपने अंदर कोई स्किल सेट ऐसा ले लें जो किसी एक चीज पर डिपेंडेंट ना हो, वो आपके साथ रहे। कोई भी काम करें आप, अगर किसी भी बड़े बड़े सक्सेसफुल यूट्यूबर को देखते हैं, उन्होंने कुछ ना कुछ अपनी लाइफ में ऐसा जरूर कर रखा है जो उनका असली कोर है। उसके बाद में ये एडिशनल चीजें हैं जो चल रही हैं। आप ही को देख लीजिए, आप एक सक्सेसफुल सीए हैं, अब आप सीए के साथ साथ यूट्यूब कर रहे हैं।
हम्म।
मैं सक्सेसफुल एक, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें जो भी आप एक्स वाई जेड बोलते हैं, एडिशनली मैं यूट्यूब कर रहा हूँ, है ना।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब यूट्यूब हमें इतना पहचान दे देगा, ये हमने भी नहीं सोचा था, इसने पहचान दी।
सही बात।
इस पहचान में अगर मैं एक लाइन ऐड करता हूँ तो वो है कंसिस्टेंसी। मैं लगातार कंसिस्टेंट रहा हूँ कंटेंट को लेकर, हमेशा इस भूख के साथ रहा हूँ कि अगले दिन इससे अच्छा करना है। बस ये मेरा तजुर्बा है।
ग्रेट ग्रेट तो सर आज हमारी बातें बहुत हुई। हमारा प्लान था कि शुरुआत के 40 मिनट में कर लेंगे, बट शायद ये 40 मिनट एक घंटा 40 मिनट या दो घंटा 40 मिनट में बदल गए। और आपने इतने अच्छे तरीके से समझाया कि हमारा और ये पूरी जो ऑडियंस है, ये हमारे पॉडकास्ट में इतनी ऑडियंस कभी नहीं बैठी। हमारे दो कैमरामैन बैठते हैं, ये सारे लोग अभी आपके फैंस आए हैं।
क्या बात।
कई लोग, हाँ हाँ नहीं नहीं नहीं, सब इंटरेस्टेड है।
अभी कितने बोर हो गए होंगे मुझे नहीं पता है, लेकिन अगर आप झेल गए हैं तो थैंक यू सो मच.
नहीं नहीं सर, अभी बहुत सारे ऐसे टॉपिक और हैं।
हम्म।
देश में बहुत सारी ऐसी घटनाएं हुई है, बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट हैं, विदेश के बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं, इकोनॉमी की बातें हैं, स्टॉक मार्केट की बातें हैं, स्टूडेंट की बात है, यूपीएससी की बात है, नीट की बात है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
इन सभी चीज़ों के लिए हम आपको दोबारा बुलाएंगे। और हंड्रेड परसेंट हमारा सौभाग्य कि हमारे आप घर के पास में रहते हैं, ऑफिस के पास में रहते हैं, जयपुर के ही हैं, तो कभी भी आपको पकड़ लेंगे।
बिल्कुल सर। मैं तो मैं तो उल्टा ये चाहूंगा सर कि पहले उसके लिए शूट करने के लिए बुलाइए, फिर इसको रिलीज करिए, क्योंकि वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ओके।
ये तो मेरा परिचय है, इसमें किसी को क्या इंटरेस्ट होगा, लेकिन इन, जो इंटरेस्टिंग हम्म।
अरे सर, सर ये मैं आपको बता रहा हूँ, दोनों चीज़ें बढ़िया है, ना तो ये कम है ना वो कम है।
मेरे अंदर की बात कहती है ये ज़्यादा वायरल जाएगा। ठीक है। दूसरी बात, वायरलिटी को साइड में हटा दीजिए, वायरलिटी को साइड में वायरलिटी को साइड में हटा दीजिए।
सर हुँ।
व्यक्तिगत वहां पे वो बातें हैं जो आप चैनल पे कर चुके हैं, अपन उसको एक अलग एंगल से बात करेंगे।
हाँ। हाँ, ये भी एक बात है। हाँ, ये भी एक बात है।
ये पहली बात है कि अंकित Ankit Awasthi raw, Ankit Awasthi unfiltered, तो ये पहली बार लोगों ने देखा है।
हाँ। हाँ, हाँ, ये अनफ़िल्टर्ड है।
तो बहुत सारे लोग जो आपको जानना चाहते हैं ना कि अच्छा कौन है, कब है, क्या किया था, कैसा सोचते हैं, तो ये चीज़ है।
हाँ, हाँ। हाँ। हुँ। हाँ, हाँ, उसका जवाब है इसमें।
तो इसको पहले रिलीज किया जाएगा, फिर उस पर तो डेफिनेटली आएंगे।
देखो sir, all the very best to you.
Thank you sir, thank you, बहुत मज़ा आया।
<laughs>
तो वैसे मिलते हैं फिर आपसे पार्ट टू में।
Thank you so much sir.